जल, वायु, अग्नि। प्राचीन काल से हमारे बीच कुछ ऐसी शक्तियाँ हैं जो अस्त्रों में भरी हुई हैं। ये कहानी है इन सारे अस्त्रों के देवता की, bhramastra. और एक ऐसे नौजवान की जो इस बात से अनजान है कि वो bhramastra की किस्मत का सिकंदर है, शिवा।
चलो अब बताओ, तुम सब खमेरन और मैं कौन?
कुछ रिश्ता है मेरा आग से। आग मुझे जलाती नहीं। कुछ चल रहा है इस दुनिया में ईशा। कुछ पुरानी शक्तियाँ हैं और उनके कुछ रक्षक हैं।
सहस्रनन्दिं समर्थ्यम। हे नंदी अस्त्रम खंड खंड कुरु।
लेकिन एक अंधेरा भी है जो सब कुछ भस्म कर देगा।
हमारा सिर्फ एक मकसद, bhramastra.
तुम जुड़े हुए हो शिवा हमारी इस अस्त्रों की दुनिया से, क्योंकि तुम खुद एक अस्त्र हो, अग्नि अस्त्र।
स्वयं ही तू अग्नि है।
खेल।
जब किसी फ़िल्म की रिलीज़ से पहले उसके वीएफएक्स के ही ज़्यादा चर्चे हो तो आपकी उम्मीदें बढ़ जाती हैं। bhramastra के साथ ऐसा ही हुआ। हर जगह फ़िल्म से जुड़े लोगों ने बोला कि इसे बनाने में बहुत साल लगे, ग्राफिक्स पर बहुत काम हुआ। ऐसे ग्राफिक्स देखे नहीं होंगे, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? इस फ़िल्म के ग्राफिक्स फ़िल्म की जान है। आपको कुछ ऐसा दिखता है जो पर्दे पर पहले कभी नहीं दिखा, लेकिन ऐसा बीच बीच में होता है। कई बार तो इतनी आग दिखती है कि लगता है भाई फ़िल्म ही फूंक दोगे क्या, लेकिन फिर कुछ ऐसा नजर आता है कि आप चौंक जाते हैं। फ़िल्म को बनाने में जितनी मेहनत की गई है वो कहीं ना कहीं नज़र आती है। ये कहानी है रणबीर कपूर यानी शिवा की, जिसे आग जलाती नहीं है। उसे सपने में कुछ अजीब सी चीज़ें दिखती हैं और फिर पता चलता है कि bhramastra है जो तीन हिस्से में बटा है और उसे उनको जोड़ना है और ना जाने क्या करना है और वो क्या करता है। सच में यही कहानी है जो समझ नहीं आती। आपको कई बार पता नहीं चलता कि ये कौन सा अस्त्र कहाँ से आया और कहाँ चला गया, और कई बार आपको बोरियत अस्त्र भी आकर लगता है, कन्फ्यूजन अस्त्र भी मिलता है। एक सीन में आलिया रणबीर से कहती है कि कौन हो तुम, फिर रणबीर कहते हैं क्या हो तुम। आपको भी इस फिल्म के दौरान कई बार ऐसा लगता है कि फिल्म की कहानी और स्क्रीन प्ले पर और मेहनत करने की ज़रूरत थी। रणबीर कपूर ठीक लगे हैं, इससे बेहतर वो पहले भी काम कर चुके हैं। आलिया भट्ट अच्छी लगी हैं, उनकी एक्टिंग भी कमाल की है। अमिताभ बच्चन सबसे ज़्यादा इम्प्रेस करते हैं। अमिताभ बच्चन का हेयर स्टाइल बहुत कूल लगता है। नागार्जुन अच्छे लगे हैं। मौनी राय ने विलन का काम अच्छे से किया है। अमिताभ बच्चन और रणबीर कपूर के आगे भी वह मजबूती से टिकी हैं। फ़िल्म का फर्स्ट हाफ ठीक है, लेकिन सेकंड हाफ खिंचा हुआ लगता है। फ़िल्म को छोटा किया जा सकता था और अगर ऐसा होता तो फ़िल्म बेहतर लगती। फ़िल्म ग्रैंड है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन फ़िल्म आपको पूरी तरह से बांध नहीं पाती। फ़िल्म में कुछ नया करने की कोशिश की गई है और इसके लिए अयान मुखर्जी की तारीफ होनी चाहिए, क्योंकि हम अक्सर कहते हैं कि बॉलीवुड वाले कुछ नया क्यों नहीं करते। यहाँ कुछ नया तो किया है, लेकिन इसे और बेहतर तरीके से करने की ज़रूरत थी। यह फिल्म अपने ग्राफिक्स की वजह से बच्चों को काफ़ी पसंद आ सकती है और वीएफएक्स के शौकीन को भा सकती है। कुल मिलाकर अगर कुछ शानदार विजुअल्स और वीएफएक्स देखना चाहते हैं और रणबीर, आलिया और अमिताभ बच्चन के फ़ैन हैं तो आप ये फिल्म देख सकते हैं। मार्वल स्टूडियोज का या सिनेमा कहे या हैरी पॉटर सीरीज व Lord of the Rings series की फिल्में, इन सब के असर से बीते दो ढाई दशकों में जवान हुई दर्शकों की ऐसी पूरी एक पीढ़ी तैयार हो चुकी है जिसने दादी नानी से सुनी अपनी देसी कहानियों को ऐसे ही भव्य तरीके से पर्दे पर दिखाए जाने की हिंदी फिल्म निर्माताओं से आस लगा रखी है। ताज्जुब की बात यह है कि फिल्में बनाने की तकनीक से इतना उन्नत होने के बाद भी किसी हिंदी फिल्मकार का ध्यान अब इस तरफ गया ही नहीं है। भारतीय दंतकथाओं में पौराणिक कथाओं की तमाम कहानियाँ मुख्य कहानियों की क्षेपक कथाओं के रूप में आती हैं। ऐसी एक क्षेपक कथा सरीखी अयान मुखर्जी की 11 साल पहले सोची गई थी। फ़िल्म bhramastra तीन हिस्सों में बनना प्रस्तावित है। इस कहानी का पहला हिस्सा आयान ने film bhramastra part one Shiva के रूप में बनाया है। इसकी अगली कड़ी film bhramastra part two Deva की घोषणा भी फ़िल्म के क्लाइमैक्स में की है और जिस मोड़ पर आकर ये कहानी रुकती है, वह इसके दूसरे भाग को देखने की दिलचस्पी दर्शकों में बनती रहती है। हिंदू धर्म की पौराणिक कथाओं में bhramastra एक अस्त्र है, जो चलाए जाने के बाद कभी चूकता नहीं है। यहाँ त्रेता युग की महागाथा कहती रामचरित मानस पढ़ने वालों को याद आएगा दोहा, ब्रह्म अस्त्र तेहि सांधा कपिमन कीन विचार, जो ना ब्रह्म सर मानव महिमा मिटे अपार। फिर द्वापर में हुए महाभारत के युद्ध में भी इसका प्रयोग हुआ है। ये एक ऐसा अस्त्र है जो अचूक है, इसका प्रयोग बार बार हो सकता है और जब भी इसका प्रयोग होता है तो यह खाली नहीं लौटता। कुछ खुद इसके सामने नामस्तक होकर पास में बन जाते हैं और कुछ को निशाने से हटाकर bhramastra की दिशा भी बदल दी जाती है। अयान मुखर्जी का bhramastra फिल्मी है। इसकी कथा वर्तमान, अतीत और भविष्य में चलती है। कहानी का सिरा आयान सनातन काल से पकड़ते हैं और bhramastra की उत्पत्ति से लेकर इसके रखवालों का गुप्त समुदाय बनाते हुए वर्तमान में वहां आते हैं, जहां धर्म और विज्ञान का मोल होता है। वैज्ञानिक मोहन के रूप में अंधेरे की रानी मोहन से कुछ रहस्य पता करती है और इसकी खोज के बीच से निकालती है शिवा और ईशा की प्रेम कहानी। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट हिंदी सिनेमा के हाल के दिनों में सबसे चर्चित प्रेमी युगलों में से एक रहे हैं। दोनों के बीच प्रेम की जो लोग इस फिल्म की शूटिंग के दौरान जगी, इसकी झलक इस फिल्म में मिलती है। अगर आपने अमिताभ बच्चन, रेखा, धर्मेंद्र, हेमा मालिनी की फिल्में देखी हैं तो आपको कैमरे के सामने दोनों के चेहरे पर एक अलग नूर दिखता है। ये तेज प्रेम का है। रणबीर कपूर और आलिया के चेहरे पर भी ये नूर इस फिल्म में नजर आता है। और संयोग एक ये भी है कि फिल्म के क्लाइमैक्स में प्रेम की शक्ति को किसी भी लौकिक या अलौकिक शक्ति से बड़ा बताने की व्याख्या भी है। प्रेम की इसी शक्ति को bhramastra पार्ट टू देवा आगे बढ़ाने वाली है। bhramastra part one Shiva Hindi cinema का वह मौका है जिसको अगर बहिष्कारों और घोर निंदकों से बचाया जा सका तो यह वर्तमान मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स सरीखा एक अस्त्र वस्त्र हिंदी सिनेमा में रह सकती है। फिल्म पूरी तरह से खरी नहीं है, लेकिन अगर मनोरंजन के हिसाब से देखें तो पृथ्वीराज या शमशेरा की तरह खोटी भी नहीं है। bhramastra पार्ट वन शिवा एक तरह से देखा जाए तो सनातन संस्कृतियों और परंपराओं से भागती युवा पीढ़ी को वापस उनकी धुरी की तरफ लाने की अच्छी कोशिश है। आमतौर पर जब फिल्मों में पैर छूने की प्रक्रिया घुटनों से नीचे खिसकने में हाफ जाती है, यहाँ कहानी का नायक कम से कम दो बार अपने वरिष्ठों के चरण बाकायदा पैर के अंगूठों तक जाकर छूता है। फिल्म की उत्सव धर्मिता का एक अलग रंग है। दशहरा से दिवाली के बीच के रंगों, प्रकाशों और उत्साहों की झलक फिल्म में दिखती है। फिल्म अपना एक अलग संसार भी मौजूद संसार के बीच से धीरे धीरे रचने की कोशिश करती है। कहानी दिल्ली से वाराणसी होते हुए हिमाचल प्रदेश जाती है और इस दौरान कार पर हुए एक हमले की पूरी सीक्वेंस काफ़ी रोमांचकारी है।
फ़िल्म में अमिताभ बच्चन का इस्तेमाल उनके आभा मंडल के लिए किया गया है, जबकि मौनी राय अपने षड्यंत्रों और हिंसक इरादों में असर छोड़ने में सफल रही हैं। एक फ़िल्म करते समय प्यार कर बैठे रणबीर कपूर और आलिया भट्ट को पहली बार पर्दे पर देखना असल ज़िंदगी के प्रेमियों को खूब भाने ही वाला है। फ़िल्म शाहरुख खान के प्रशंसकों के भी दिल को छू जाती है। अपनी दूरबीन से तारे निहारते वैज्ञानिक मोहन के घर में bhramastra के पहले हिस्से की खोज में हुए हमले का पूरा सीक्वेंस दर्शक को बाँध कर रखता है। वन राष्ट्र से नंदी अस्त्र तक सामने की यात्रा में गद भी आती है। वन राष्ट्र से नंदी अस्त्र तक आने की यात्रा में गत भी आती है और रोमांच भी। bhramastra पार्ट वन सिवा धीमी पड़नी वहाँ से शुरू होती है, जहाँ कहानी में एक ऐसा आश्रम आता है जिसके बाहर भी आश्रम लिखा होता है। ऐसी गलतियाँ फ़िल्म में ढेर सारी हैं, जिसमें दर्शकों को कुछ स्पष्ट सी बातें या तो नेपथ्य में चलती आवाज़ या फिर पर्दे पर कुछ ना कुछ दिखाकर बताने की कोशिश की जाती है, जिसकी फ़िल्म में ज़रूरत है नहीं। सिनेमा में बहुत बताना भी बहुत अच्छा नहीं होता। निर्देशक के तौर पर आयन मुखर्जी ने एक ऐसी फ़िल्म बनाने की कोशिश की है, जिसे हिंदी सिनेमा के दिग्गज भी इस दौर में बनाने की हिम्मत नहीं कर पाए। मूल पौराणिक कथाओं पर फ़िल्में खूब बनी हैं, लेकिन पौराणिक परिदृश्यों में काल्पनिक कथाएँ गढ़ने के एक अलग ही प्रयोग है। आयन मुखर्जी हिंदी में अपना नाम आयन मुखर्जी लिखते हैं। अंग्रेजी में लिखे अपने नाम की वर्तनी के हिसाब से फ़िल्म देखकर यह भी पता चलता है कि पौराणिक कथाओं, कॉमिक्स की दुनिया भी उनकी अंग्रेजी की तरह रही है। फतांसी सिनेमा के संदर्भ बिंदु भी वह अंग्रेजी फ़िल्मों से ही लेते रहे हैं। फ़िल्म में उनकी कोशिश, कहानी में उनका विश्वास और एक सुदास्य कार्य को पूरा करके फ़िल्म को पर्दे पर पहुँचाने का उनका हौसला काबिल तारीफ़ है। लेकिन अगर उन्हें इस फ़िल्म की दूसरी कड़ी बनानी है तो उन्हें अपनी टीम के कील कांटे दुरुस्त करने होंगे। अपनी शक्ति का भान होने पर शिवा का गाना तांडव स्तोत्र से कम नहीं होना चाहिए था और ऐसा हिंदी गीत लिखने की कम से कम अमिताभ भट्टाचार्य से सामर्थ्य नहीं है। वह भी धीरे धीरे जावेद अख्तर हो चले हैं। उर्दू के कुल जमाए 120 शब्दों में उनके सारे गाने हैं। फ़िल्म के संवाद भी कहानी के वज़न को बढ़ाने में मदद नहीं करते हैं। bhramastra पार्ट वन शिवा की कमज़ोर कड़ियाँ इसके संवाद के अलावा इसका संपादन भी है। फ़िल्म के शुरुआती हिस्से में रणबीर कपूर और उनके दोस्तों के बीच होने वाली बातचीत बहुत मुंबईया है। ऐसी हिंदी अब हिंदी भाषी दर्शकों को भी अच्छी नहीं लगती। फ़िल्म में शिवा की पृष्ठभूमि से फ़िल्म का भविष्य तय किया गया है, लेकिन ईशा कौन है, उसका पृष्ठभूमि क्या है, इसके बारे में बस इतना पता चलता है कि वह अमीर है और उसका अमीर होना बनावटी नहीं है। फ़िल्म का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है, लेकिन फ़िल्म का गीत संगीत फ़िल्म के कथ्य के हिसाब से काफ़ी कमज़ोर है। Film bhramastra part one Shiva उन दर्शकों को खास पसंद आ सकती है जो मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स जैसा कुछ हिंदी में देखने की ख्वाहिश अरसे लिए बैठे हैं।
2014 में अनाउंस हुआ कि आयन मुखर्जी अपना शाहकार बनाने की तैयारी में लग रहे हैं। आयन मुखर्जी एक ऐसा नाम है जो काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स के साथ जुड़ रहा है। मसलन और स्वदेश के असिस्टेंट डायरेक्टर और बेकअप सिड के डायरेक्टर थे। ये दो नाम अपने आप में बहुत मज़बूत हैं और आयान के सीबी की रीढ़ बनते हैं। ऐसे में जब आपको इतने बड़े लेवल की एक फ़िल्म का सपना दिखाया जाए तो हर बीतते दिन के साथ इंतज़ार की तीव्रता बढ़ती जाती है। ये इंतज़ार एक बुखार सा बढ़ता है, जो शरीर को लगातार तपाता ही रहता है। लेकिन फिर आप उसे बड़े से अंधेरे से भरे हाल में गद्दीदार कुर्सी पर बैठते हैं और तीन घंटे बाद अपने नए पाए उस ताप से बस कुछ भस्म कर देना चाहते हैं। bhramastra भी ऐसी ही गत की है। कहानी क्या है? एक लड़का है शिव, उसे पता नहीं है कि वो हीरो है, लेकिन वो है दशहरा और दीपावली के बीच हुई कुछ घटनाओं के चलते उसे खुद पर शक होता है। उसे लगता है कि उसके साथ कुछ लोचा है। आगे आगे कहानी क्लियर होती है और मालूम चलता है कि भाई के पास कुछ शक्तियाँ हैं जो उसे योद्धा बना सकती हैं। युद्ध किसके खिलाफ होगा? युद्ध होगा एक बलशाली नेगेटिव कैरेक्टर के खिलाफ, जिसके नौकर दुनिया में घूम घूम bhramastra को हासिल करने की जुगत भिड़ा रहे हैं। bhramastra तीन हिस्सों में बटा हुआ है और उन नौकरों को उसे एक जगह लाकर जोड़ना है। इसी हिस्सों में बटे bhramastra को हासिल करने और उसकी रक्षा करने की कहानी है bhramastra की यह पहली किस्त। bhramastra के पहले चैप्टर में शिव मुख्य कैरेक्टर है। शिव का रोल रणवीर ने किया है। उनके साथ आलिया भट्ट हैं जो ईशा का रोल कर रही हैं। गुरु रघु के रूप में अमिताभ बच्चन हैं। शाहरुख खान और नागार्जुन के छोटे छोटे रोल हैं, लेकिन अहम रोल हैं। शाहरुख खान का नाम और काम का स्वदेश से बड़ा कनेक्शन भी है। इसके अलावा मौनी राय और सौरभ गुर्जर पूरी फ़िल्म में दिखते हैं। दोनों एंटी हीरो कैरेक्टर हैं और आप पूरी फ़िल्म में किसी भी समय पर इनका पक्ष नहीं लेते देखेंगे। इसके अलावा तीन जगहों पर डिम्पल कपाड़िया भी दिखाई गई हैं। मामला ठीक नहीं है। पहले दस मिनट में समा बंधा, उसके बाद फ़िल्म की कहानी वो टेढ़ी डंडी वाला रॉकेट बन गई, जो जिसके छप्पर में जा घुसे। भगवान भी ना बता पाए पहले दस मिनट में क्या हुआ। ये इसलिए नहीं बताया जा रहा क्योंकि स्पॉइलर की श्रेणी में आ आ जाएगा। सोचिए कि आप एक थाली लेकर बैठे हैं, जिसमें बढ़िया मुलायम पकौड़ी वाली कड़ी और चावल रखा है और उस पर तबीयत से देसी घी छोड़ा गया है। आप दनादन उसे समेटने में लगे हैं, लेकिन हर दो या तीन कौर के बाद कोई बार बार आकर आपके सामने से थाली हटा रहा है और कोल्ड काफ़ी रखे दे रहा है। आपको आगे कड़ी चावल खाने के लिए कोल्ड काफ़ी पीना ज़रूरी है। bhramastra की असल सुपर हीरो वाली कहानी वही कड़ी चावल है, जिसकी थाली बार बार खींची जा रही है और आपको मजबूरन शिवा ईश की लव स्टोरी रूपी कोल्ड काफ़ी सिकुड़नी पड़ रही है। फ़िल्म की शुरुआत थ्रिलिंग है और आप एक अच्छी फास्ट पेस वाली सुपर हीरो कहानी की अपेक्षा करने लग जाते हैं, लेकिन फिर प्रेम कथा शुरू होती है और डांस होने लगता है। ऐसा डांस जिसमें भूटान की जनसंख्या जितनी जनता हीरो के पीछे नाचती दिखती है।
हीरो को हीरो के रूप में स्थापित करने के क्रम में इतनी ज़्यादा मेहनत कर दी गई है कि दशहरा के पंडाल की साज सज्जा, भीड़, म्यूजिक और एम्बियंस देखकर कोल्ड प्ले, एड शीरन वगैरह शर्मिंदा हो जाएं। और ये समस्या पूरी फिल्म में रही है। कहानी ऐसे हाईवे पर चलते दिखती है जिस पर 10 किलोमीटर बाद टोल नाका आ जाता है और आपके पास दाम चुकाने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं होता। ये दाम आप भयानक क्रिज, डायलॉग्स, अटपटी बातें, गैर जरूरी सिचुएशन और गाने झेलकर चुकाते हैं। कहना गलत ना होगा कि फिल्म में असल काम की चीज़ महज 30 से 35 प्रतिशत है, बाकी सब आप भूल जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिल्म अंत में समझाती है कि प्रेम से बड़ी ताकत इस दुनिया में और कोई है ही नहीं, लेकिन वहाँ तक पहुँचने के क्रम में जिस टॉर्चर से गुजरना पड़ता है वो अमानवीय है। शिवा और ईश की प्रेम कथा सहज नहीं है, बल्कि हम पर थोपी गई है और इसके लिए आयन मुखर्जी के सबसे ज़्यादा नंबर काटे जाने चाहिए। फिल्म के संवाद हुसैन दलाल ने लिखे हैं। बेहद दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि डायलॉग ओझल हैं। फिर वह चाहे शिवा का लाइट एक ऐसी रोशनी है जो कहना हो या ईशा का अलग अलग मौके पर कौन हो तुम पूछना हो, आप पाएंगे कि बगैर कोई एक्स्ट्रा कोशिश किए कई मौक़ों पर आपका हाथ खुद ब खुद माथा पीट लेता है। अव्वल तो रणबीर और आलिया को जिस तरह से मिलते हुए उनकी दोस्ती बढ़ते हुए दिखाया गया है, अपचनीय है। दूसरा, उस सिचुएशन के साथ तुम अमीर हो, मैं गरीब और भरोसा करना आता है और मेरे बिना तुम ठीक से रह लोगे, टाइप डायलॉग कतई नहीं जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे कोई खिलाड़ी खड़ाऊँ पहनकर फुटबॉल खेलने उतर गया हो और कई जगहों पर विलन और हीरो के बीच की बातचीत बेहद बचकानी लगने लगती है। जैसा कि बताया गया है कि फिल्म के गाने कहानी पर ब्रेक लगाते हैं। कुछ फिल्मकार हैं जो उस बीमारी से निकल रहे हैं जहां हीरो हीरोइन को गाने में अनिवार्य रूप से नाचना होता ही है। उन्होंने गाने रखे हैं, लेकिन कहानी उन्हें सीढ़ी बनाकर आगे बढ़ाती है। लेकिन धर्मा और यशराज बैनर जैसे अभी भी पुरातन पद्धति को छाती से चिपकाए हुए हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि जब आयरन मैन की गोद में लेटा स्पाइडर मैन मर रहा हो तो पीछे उदित नारायण की आवाज़ में मुसाफिर जाने वाले नहीं फिर आने वाले बजने लगे? नहीं ना। लेकिन bhramastra में जब दुनिया नष्ट हो रही थी, अरिजीत सिंह की आवाज़ में केसरिया का एक वर्जन चल रहा होता है। लेकिन हाँ, गाने में इतर बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा है, जिसके पीछे अंग्रेजी कंपोजर साइमन फ्रैंकलैंड का हाथ है। जहाँ जहाँ मौका बन पाया, रोमांच पैदा करने में बैकग्राउंड म्यूजिक ने अच्छा काम किया है। इन सब के सिवा विजुअल इफेक्ट का काम अच्छा है। हिंदी फिल्मों में इक्का दुक्का फिल्मों को छोड़ दे तो जिनमें ग्राफिक्स की गुंजाइश ना के बराबर रही, अब तक का सबसे अच्छा ग्राफिक्स देखने को मिलता है। इसके विजुअल इफेक्ट पर डी एन ई जी नाम की कंपनी ने काम किया है, जिसने फिल्म ड्यून को ऑस्कर भी दिलाया था। bhramastra अस्त्र वस्त्र की पहली किस्त है, लेकिन इसने निराश किया। फिल्म में कुछ भी ऐसा नहीं है जो जनता ने पहले देखा ना हो। ऐसे कैरेक्टर्स, ऐसी कहानियाँ, ऐसी परिस्थितियाँ, ऐसे एक्शन सीक्वेंस आदि ओटीटी पर खपने वाली जनता सालों से देखते आ रही है। bhramastra में जो देखने को मिलता है वो आप पहले ही हैरी पॉटर, मार्वल और डीसी सीरीज में देख चुके हैं। इस पर बात करने पर जाएं तो लंबी लिस्ट बन सकती है। नए के नाम पर बस हिंदी पौराणिक नाम आ गए हैं, यानी नए पैकेज में वही पुरानी चीज़ पैक कर दी गई है।
ट्रीट वाला हिस्सा बेहद कमज़ोर है। ट्रीटमेंट वाला हिस्सा बेहद कमज़ोर है, लेकिन शोरूम को जगमग बनाए रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की मोस्ट वांटेड फ़िल्म bhramastra बड़े पर्दे पर रिलीज़ हो चुकी है। इस मल्टी स्टारर मूवी का दर्शकों को बेसब्री से इंतज़ार था। माना जा रहा है कि साल 2022 में बॉलीवुड में जिस तरह से एक के बाद एक फ़िल्में पिट रही हैं, bhramastra इस सूखे को ख़त्म कर सकता है। इस मूवी को बनाने में जहाँ 10 साल के करीब वक्त लगा है, वहीं इस पर 410 करोड़ रुपए खर्चा हुए हैं। फ़िल्म का क्रेज ऐसा है कि पहले ही दिन करीब 3.5 लाख टिकटों की एडवांस बुकिंग हो गई है। यह ट्रेंड अभी बना हुआ है। फ़िलहाल वही अब bhramastra को लेकर रिव्यू भी सामने आने लगे हैं। फ़िल्म समीक्षकों की इस पर मिली जुली प्रतिक्रिया है। बॉलीवुड से जुड़ी वेबसाइट पिंक विला ने इस मूवी को पाँच में से चार स्टार दिए हैं। रिव्यू में कहा गया कि bhramastra महत्वाकांक्षा का एक क्लासिकल उदाहरण है। अयान मुखर्जी निर्देशित यह फ़िल्म आकांक्षा और कल्पना को इस संयोजन को बड़े पर्दे पर जीवंत करती है। कुल मिलाकर फ़िल्म देखना एक सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है। ज़्यादातर समय दर्शक फ़िल्म के एक एलिमेंट को दूसरे पर पसंद करते हैं। बॉलीवुड बेस्ड ही अन्य वेबसाइट कोई मोई ने भी इसे पाँच में से चार स्टार दिए हैं। रिव्यू में कहा गया कि अयान मुखर्जी ने कहानी की तुलना में पटकथा पर अधिक ध्यान केंद्रित किया है, क्योंकि हर फ्रेम पर एक पेंटिंग है। फ़िल्म निर्माताओं ने हर सीन में भव्यता को बनाए रखना सुनिश्चित किया है। फ़िल्म में बहुत कुछ है, जिसका अंदाज़ा दर्शक लगा सकते हैं, फिर भी इसे देखने में मज़ा आएगा। इसकी वजह यह है कि आप यह नहीं जान सकते कि इसे आपके सामने किस तरह से पेश किया जाने वाला है। इस फ़िल्म की कहानी है शिवा यानी रणबीर कपूर नाम के लड़के की, जिसके सपने में कुछ बेहद अजीब चीज़ें दिखती हैं। सोशल मीडिया पर अलग अलग चल रहे रिव्यू और अलग अलग समीक्षकों के रिव्यू हालाँकि कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। इनमें से फ़िल्म को एक स्टार से ढाई स्टार दिए गए हैं। मीडिया रिव्यू देखें तो फ़िल्म अपनी लागत निकाल सकती है। वैसे कुछ रिव्यू इस फ़िल्म को बकवास भी बता रहे हैं। फ़िल्म के लिए पहले दिन की एडवांस बुकिंग को लेकर तगड़ी रिपोर्ट आ रही है। बॉलीवुड से जुड़ी कुछ वेबसाइट के अनुसार पहले दिन के लिए अब तक 3.5 लाख के करीब टिकट बिक चुके हैं। पहले दिन यह बॉक्स ऑफ़िस पर 25 से 28 करोड़ की कमाई कर सकती है। एडवांस बुकिंग का ट्रेंड मज़बूत है। वैसे भी करीब 400 करोड़ के बजट में बनी इस फ़िल्म को लेकर ट्रेंड पंडितों में हलचल मची हुई है। इस साल अब तक बॉलीवुड में बनी करीब 25 फ़िल्में पर्दे पर रिलीज़ हुई हैं। इनमें से 21 तो फ्लॉप की कैटेगरी में हैं। लाल सिंह चड्ढा, पृथ्वीराज, रक्षाबंधन और शमशेरा जैसी हाइप वाली फ़िल्में भी इस साल बुरी तरह से फ्लॉप हुई। यहाँ तक कि संजय लीला भंसाली की फ़िल्म गंगूबाई भी एवरेज फ़िल्मों में ही शामिल हो पाई। हिट फ़िल्मों में कश्मीर फाइल्स और भूल भुलैया जैसी फ़िल्में रही हैं। वहीं दक्षिण भारत की हिंदी में डब की गई फ़िल्में सभी हिट हुई हैं।
तमाम बाधाओं से गुजरते हुए आन मुखर्जी द्वारा लिखित और निर्देशित film Brahmastra part one Shiva सिनेमाघरों में रिलीज़ हो गई है। करीब दस साल से इस फ़िल्म पर काम कर रहे आयान ने इसे तीन हिस्सों में बनाने की बात कही है। इसका पहला पार्ट नाम के अनुरूप शिवा की कहानी है। आयान ने अपने इंटरव्यू में कहा था कि यह फ़िल्म भारतीय पौराणिक कहानियों से प्रेरित है, जिसे आधुनिक दुनिया में आधुनिक किरदारों के साथ सेट किया गया है। यह प्राचीन शास्त्रों में वर्णित अस्त्रों की काल्पनिक कहानी पर आधारित है। कहानी यूँ है कि हिमालय में घोर तपस्या करने वाले ऋषि मुनियों को वरदान स्वरूप ब्रह्मा शक्ति अर्जित होती है। जब यह धरती से टकराई तो बाकी अस्त्रों का जन्म हुआ। यह अस्त्र हैं अग्नि अस्त्र, जल अस्त्र, वानर अस्त्र। इसमें महाअस्त्र bhramastra होता है। उसकी रक्षा करने वाले bhramastra कहलाए। कहानी का आरंभ में मुंबई में असुर सरीखी जुनून यानी मैनी राय और उसके दो साथी प्रतिष्ठित वैज्ञानिक मोहन भार्गव यानी शाहरुख खान को प्रताड़ित कर रहे हैं। दरअसल वो मोहन से तीन हिस्सों में टूट चुके bhramastra का एक हिस्सा लेने आए हैं। असल में मोहन वानर अस्त्र है, यानी वानर की तरह कूद फांद कर सकता है। उधर दिल्ली में अस्त्रों की दुनिया से अनजान अनाथ शिवा यानी रणबीर कपूर सपने में इस घटना को घटित होते देख रहा है। उसे एहसास नहीं है कि वह खुद में अग्नि अस्त्र है। दशहरे आयोजन के दौरान वह पहली नज़र में ही लंदन से आई ईशा यानी आलिया भट्ट को अपना दिल दे बैठता है। घटनाक्रम मोड़ लेते हैं। वह ईशा को बताता है कि मोहन ने आत्महत्या नहीं की, उनकी हत्या हुई है। यह सब उसने देखा है। अब जुनून और उसके साथियों की नज़र वाराणसी के आर्टिस्ट अनीश शेट्टी यानी नागार्जुन अक्किनेनी पर है। शिवा उन्हें बचाने के लिए वाराणसी जाता है। ईशा भी उसके साथ आती है। वहाँ जाकर उन्हें पता चलता है कि शेट्टी नंदी अस्त्र है। क्या जुनून bhramastra के तीनों हिस्सों को हासिल कर पाएगी? उन अस्त्रों को हासिल करने के पीछे असल वजह क्या है? इन पहलुओं के इर्द गिर्द कहानी आगे बढ़ती है। बेक अप सिड और ये जवानी है दीवानी फ़िल्म के बाद से आयान अपने महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट bhramastra पर काम कर रहे हैं। उन्होंने पौराणिक कथाओं के साथ आधुनिकता को जोड़कर bhramastra की दुनिया गढ़ी है। हालाँकि उन पर हॉलीवुड की सुपर पावर आधारित फ़िल्मों का प्रभाव फ़िल्म में साफ़ झलकता है। यही वजह है कि फ़िल्म का एक्शन कहीं कहीं बॉलीवुड फ़िल्म एवेंजर्स की याद दिलाता है। इसमें किरदारों के पास सुपर पावर होती है और एक दूसरे की रक्षा के लिए उन शक्तियों का इस्तेमाल करते हैं। अस्त्रों की ताकतों को दर्शाने के लिए फ़िल्म में विजुअल इफ़ेक्ट का नाम काफ़ी उपयोग किया जाता है। हालाँकि वह बहुत प्रभावी नहीं बन पाए हैं। फ़िल्म का अहम पहलू शिवा और ईशा की प्रेम कहानी है। प्रेम कहानी में रूठना, मनाना, हँसी ठिठोली, छेड़खानी, एक दूसरे को पाने की तड़प होती है। पिछले कुछ समय से हिंदी फ़िल्मों में प्रेम कहानी होती है, लेकिन प्रेम आगन नहीं होती। यहाँ भी ईशा और शिवा की प्रेम कहानी है, लेकिन स्क्रीन पर देखते हुए रोमांस और प्रेम की अनुभूति नहीं होती।
इसकी वजह कमज़ोर स्क्रीन प्ले है। संवाद भी बहुत प्रभावी नहीं बन पाए हैं। शुरुआत में कहानी धीमी गति से आगे बढ़ती है, फिर शेट्टी का प्रसंग आने के बाद उसमें गति आती है। हालाँकि शेट्टी के किरदार को विस्तार देने की ज़रूरत थी। फ़िल्म की चेजिंग सीन रोमांचक हैं। फ़िल्म में जुनून के साथ रिवॉल्वर लेकर चलते हैं, यह बात भी हजम नहीं होती। आयान ने भारतीय सिनेमा में पहली बार अस्त्र वस्त्र यानी अस्त्रों की दुनिया बनाने की बात कही है, लेकिन फ़िल्म में कोई सिग्नेचर ट्यून नहीं बनाया है जो bhramastra की पहचान बने। फ़िल्म का क्लाइमैक्स भी बहुत प्रभावी नहीं बन पाया है। यह फ़िल्म बाहुबली के क्लाइमैक्स की तरह कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा की तरह दूसरे पार्ट के लिए कोई जिज्ञासा छोड़ने में कामयाब नहीं रहती है। असल ज़िंदगी में पति पत्नी रणबीर कपूर और आलिया भट्ट ने इस फ़िल्म के साथ अपनी असल प्रेम कहानी की शुरुआत होने की बात कही थी। हालाँकि स्क्रीन पर उनकी केमिस्ट्री रंग नहीं जमा पाई। फ़िल्म में शिवा का अपनी शक्तियों को जागृत करने वाला सीन लंबा हो गया है। मेहमान भूमिका में शाहरुख खान जचते हैं। गुरु जी के किरदार में अमिताभ बच्चन को समुचित स्क्रीन टाइम मिलता है, लेकिन उनके किरदार में अधूरापन है। मेहमान भूमिका में आई डिम्पल कपाड़िया का किरदार भी अविकसित है। ऐसा शायद इसलिए भी है कि तीन हिस्सों में बनने के कारण इसके किरदारों को अगले पार्ट में विस्तार मिले। मौनी राय का किरदार मार्वल फ़िल्म के किरदार स्कारलेट विच जैसा लगता है, बस यहाँ पर उसे काले कपड़े पहनाकर लाल रंग की आँखें दे दी गई हैं। खलनायिका के इस किरदार के लिए सशक्त कलाकार की ज़रूरत थी। मैनू चढ़ गया, डांस का भूत और केसरिया गाना पहले ही काफ़ी पसंद किया जा रहा है। ऋषियों ने अस्त्र प्राप्त किए, उन अस्त्रों की पीढ़ी दर पीढ़ी रक्षा होती आई। वनरास्त्र, नंदी अस्त्र, अग्नि अस्त्र समेत सभी अस्त्रों का महाअस्त्र bhramastra, इसके तीन टुकड़े हो चुके हैं, जिसके अलग अलग रक्षक हैं। पर अब कोई भी उन टुकड़ों को पाकर शक्तिशाली bhramastra को फिर से जोड़ना चाहता है, पर वो टुकड़े जुड़ गए तो इस दुनिया के टुकड़े टुकड़े हो जाएँगे। दुनिया कैसे बचेगी, कौन बचाएगा, यही है bhramastra का पहला पार्ट शिवा। अमिताभ बच्चन की भारी आवाज़ से फ़िल्म खुलती है, उसके साथ चल रहे एनिमेशन के ज़रिए अपना मयार सेट कर देती है। फिर आता है शाहरुख खान का जाबड़ कैमियो, आपकी उम्मीद फ़िल्म से बढ़ जाती है, गजब माहौल बनता है। फ़िल्म हमारे अरमानों को चने से झाड़ पर चढ़ाती है, फिर एकदम से वक्त बदल देती है, जज्बात बदल देती है, गाना बजने लगता है, लव स्टोरी चलने लगती है, अरमान धाराशायी हो जाते हैं। इसके बाद बीच बीच में एक आध ग्रिपिंग सीक्वेंस आते हैं। इंटरवल के पहले फ़िल्म बहुत बोझिल हो जाती है, ज़बरदस्ती खींची हुई फ़िल्म लगने लगती है। हिंदी मसाला फ़िल्मों के वही पुराने क्लीशेस हैं। हिंदी मसाला फ़िल्मों के वही पुराने क्लीशेज हैं, वही लव स्टोरियाँ, बिना मतलब के गाने, पूरा स्वाद खराब हो जाता है। इंटरवल के बाद ऐसा लगता है कि कोई दूसरी ही फ़िल्म शुरू हो गई है। एक बार जो धुआंधार एक्शन शुरू होता है, फ़िल्म के क्लाइमैक्स तक रुकने का नाम ही नहीं लेता। सेकंड हाफ़ पहले से बहुत बेहतर है। हालाँकि एक फ़िल्म के दो हिस्सों में बांटकर नहीं देखना चाहिए, पर फ़िल्म बनी ही ऐसी है। मेकर्स ने फ़र्स्ट हाफ़ बिल्डअप में निकाल दिया है। फ़िल्म को कम से कम आधे घंटे छोटी किया जा सकता था।
Bhramastra की रिलीज से पहले इसके वीएफएक्स पर खूब चर्चा हुई थी। फ़िल्म इस पर खरी भी उतरती है। वीएफएक्स को पूरे नंबर मिलते हैं। क्या बवाल वीएफएक्स है। हर अस्त्र का अलग रंग, हर अस्त्र का अलग रूप, एनिमेशन भी शानदार हैं। इवन एंड क्रेडिट्स का एनिमेशन भी बढ़िया है। ज़्यादातर फ़िल्मों में हम देखते हैं कि ब्लैक स्क्रीन पर टेक्स्ट डालकर क्रेडिट बना दिए जाते हैं, पर यहाँ उन पर भी अलग से मेहनत की गई है। यानी विजुअल इफ़ेक्ट के हर एक हिस्से पर खास ध्यान दिया गया है। छोटी छोटी डिटेलिंग पर काम किया गया है। डायरेक्टर आयन मुखर्जी ने जो प्रॉमिस किया था, वह पूरा किया है। स्टोरी के लिहाज से फ़िल्म कमज़ोर है। एक सपाट कहानी है, उसमें बॉलीवुडिया टच डालने के लिए स्क्रीन प्ले के कई सारे पेज ढीले छूट गए हैं। चूँकि स्क्रीन प्ले खुद आयान ने लिखा है, उन्हें चाहिए था कि इसे और ज़्यादा रिफाइन करते। उन्होंने शायद फ़िल्म के टेक्निकल आस्पेक्ट पर ज़्यादा ध्यान दिया है, कहानी को उतना समय नहीं दिया। यह समय दिया है तो स्क्रीन प्ले को उतना बढ़िया ढंग से ढाल नहीं पाए। हुसैन दलाल ने डायलॉग लिखे हैं। वो इससे पहले ये जवानी है दीवानी, टू स्टूडेंट और कारवा सरीखी फ़िल्मों के डायलॉग लिख चुके हैं। उनके लिखे संवाद ही bhramastra का सबसे वीक पॉइंट है। बहुत प्रीची लगते हैं। जब आपने इंडियन माइथोलॉजी का मॉडर्नाइजेशन किया है तो डायलॉग इतने संस्कृतिनिष्ठ और उर्दूदा रखने की क्या ज़रूरत थी। बेमतलब के कठिन शब्दों की कोई खास ज़रूरत नहीं थी। नॉर्मल भाषा होती तो ज़्यादा अच्छा होता। ऐसा लगता है किसी अवेंजर मूवी का हिंदी डब्ड वर्जन देख रहे हों। साथ ही कई संवादों का तो कोई मतलब ही नहीं है। एक जगह ईशा शिवा से कहती है, मुझे तुमसे प्यार है, तो शिवा कहता है, बोल दो फिर। तब ईशा कहती है, I love you. मतलब जब हिंदी में बोल दिया तो अंग्रेजी में बोलना दोबारा ज़रूरी था क्या? ऐसे ही एक डायलॉग है जिसमें शिवा कहता है, मैं अंधेरे की ताकत में नहीं, रोशनी की शक्ति में यकीन करता हूँ। ये तो वही हो गया ना, मुझे इश्क नहीं प्यार चाहिए। ताकत और शक्ति में क्या अंतर है जी। प्रीतम का म्यूजिक सही है। बैकग्राउंड म्यूजिक एक्शन सीक्वेंस में बढ़िया समा बांधता है। सिनेमेटोग्राफी मस्त है। एडिटिंग भी बढ़िया है। एक जगह पर जितनी बार गोली चलती है उतनी बार स्क्रीन पर हल्की सी आग के साथ स्क्रीन बैकआउट हो जाती है। बढ़िया एक्सपेरिमेंट है। शिवा के रूप में रणबीर कपूर ने ठीक से काम किया है। उन्होंने कोशिश की है कि ओवर एक्टिंग ना करे, उसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब भी रहे हैं। ईशा के रोल में आलिया कहीं कहीं पर ओवर एक्टिंग का शिकार हो गई हैं। गुरु जी के रोल में अमिताभ बच्चन ने बढ़िया काम किया है। उनकी आवाज़ इस फिल्म की जान है। शाहरुख खान भी जितनी देर स्क्रीन पर रहते हैं बांधे रखते हैं। नागार्जुन ने भी ठीक काम किया है। मौनी राय ने बेहतरीन काम किया है। उनको जुनून के रोल के बाद और फिल्में मिलेंगी। कुल मिलाकर फिल्म लिखाई के मामले में कमज़ोर है, टेक्निकल पार्ट मजबूत है। हाँ, इतना ज़रूर कहेंगे थिएटर एक्सपीरियंस वाली फिल्म है। बॉलीवुड को वेक अप सिड और ये जवानी है दीवानी जैसी कामयाब फिल्में देने वाले निर्देशक आयन मुखर्जी का 10 साल का सपना bhramastra आखिरकार साकार होकर अपनी मंजिल यानी सिनेमा स्क्रीन तक पहुँच गया है। आयन अपनी इस महत्वाकांक्षी माइथोलॉजिकल फैंटेसी एडवेंचर को आठ साल से गढ़ रहे थे। फ़िल्म की रिलीज़ से ठीक पहले उन्होंने बताया कि करीब दो दिन पहले तक वह इसे परफेक्ट बनाने यानी फाइनल टच देने में जुटे हुए थे। अब इतने साल की मेहनत के बाद अपने इस bhramastra पार्ट वन शिवा को आयान कितना धरातल बना पाए हैं, इस पर चर्चा तो बनती है। लेकिन उससे पहले उनकी इस मायने में तारीफ़ होनी चाहिए कि उन्होंने हिंदुस्तानी पौराणिक कथाओं को आधार बनाकर वीएफएक्स का शानदार विजुअल ट्रीट देने की कोशिश की है। bhramastra से फैंस, सिने प्रेमियों को, यहाँ तक कि बॉक्स ऑफ़िस को भी बहुत सी उम्मीदें हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि यह दर्शकों के लिए एक विजुअल ट्रीट की तरह है। यह आमतौर पर फैंटेसी फ़िल्मों से अब तक दूर ही रहे बॉलीवुड में निश्चित तौर पर एक नई पहल है। हालाँकि कहीं ना कहीं विजुअल इफ़ेक्ट पर ज़्यादा ज़ोर देने के चक्कर में आयान फ़िल्म की कहानी को थोड़ा इग्नोर ज़रूर कर गए हैं। फ़िल्म की कहानी ऋषि मुनियों को वरदान के रूप में मिले अस्त्रों के देवता bhramastra की है, जिसकी रक्षा उसके रक्षकों यानी bhramastra की ज़िम्मेदारी है। इस bhramastra के तीन टुकड़े हैं, जो bhramastra के अलग अलग सदस्यों के पास सुरक्षित हैं। bhramastra के इन सदस्यों में वैज्ञानिक मोहन भार्गव यानी शाहरुख खान, कलाकार अनीस यानी नागार्जुन से लेकर मस्त मौला डीजे शिवा यानी रणबीर कपूर तक शामिल हैं। bhramastra का यह पहला भाग शिवा के सफ़र पर आधारित है, जिसे इस जर्नी में प्यार ईशा यानी आलिया भट्ट और गुरुजी यानी अमिताभ बच्चन के ज़रिए अपनी ताकत का अंदाज़ा होता है। दूसरी ओर अंधेरे के देवता को मानने वाली जुनून यानी मैनी राय bhramastra के तीनों टुकड़ों को किसी भी कीमत पर हासिल करना चाहती हैं। अब जुनून अपने मकसद में कामयाब हो पाती है या शिवा अपनी ताकत से उसे रोक लेता है, यही इस फ़िल्म का सार है। bhramastra फ़िल्म की कहानी आयन मुखर्जी ने ही लिखी है। कहानी में कहने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन स्क्रीन प्ले में जिस तरह से इसे पुराया गया है वह कई बार कॉम्प्लिकेटेड यानी जटिल लगती है। फ़िल्म में bhramastra को पाने की लड़ाई तो दिखाई गई है, लेकिन bhramastra का उदय कैसे हुआ, इसके पीछे क्या उद्देश्य है, यह और ऐसे ही यह और ऐसे ही कई सवालों की गहराई से पड़ताल किए बिना ही फ़िल्म आगे बढ़ती है। फ़िल्म में bhramastra के अंशों की रक्षा करने वाले bhramastra अपने सुपर पावर से सिर्फ़ bhramastra को बचाने में जुटे रहते हैं। दुनिया, समाज, लोगों के प्रति उनका क्या योगदान है, उस पर कोई ज़ोर नहीं दिया गया। कहानी में मुख्य किरदारों के अलावा आम जनता नज़र ही नहीं आती। फ़िल्म में शिवा और ईशा की प्रेम कहानी भी एक अहम हिस्सा है, लेकिन ये प्रेम कहानी उतनी आकर्षक नहीं बन पाई। रणबीर और आलिया के बीच की केमिस्ट्री भी ज़्यादा प्रभावित नहीं करती। फ़िल्म की सबसे बड़ी कमज़ोर कड़ी साबित होती है हुसैन दलाल। फ़िल्म की सबसे बड़ी कमज़ोर कड़ी साबित होते हैं हुसैन दलाल। इन्होंने फ़िल्म के लिए डायलॉग्स लिखे हैं। फ़िल्म जितनी बड़ी भव्य और आकर्षक है, इसके डायलॉग उतने ही साधारण हैं। पर फ़िल्म की तेज रफ्तार, शानदार वीएफएक्स, बढ़िया एक्शन सीन, प्रीतम के पहले हिट गाने हो चुके केसरिया, देवा देवा और इश्क का भूत जैसे गाने, बैकग्राउंड स्कोर, ये सब मिलाकर बहुत हद तक स्क्रीन प्ले की कमियों को दूर कर देते हैं।
फ़िल्म बड़े पर्दे पर एक सिनेमाई अनुभव तो जगाती है। फ़िल्म में एक्टिंग की बात करें तो रणबीर कपूर ने अपने किरदार पूरी ईमानदारी से जिया है। यही बात नेगेटिव भूमिका निभाने वाले मैनी राय पर लागू होती है। हालाँकि आलिया भट्ट अपनी प्रतिभा और कस से न्याय नहीं कर पाई। वह डायलॉग को सिर्फ़ बोलती हुई लगती हैं, ना कि महसूस करती हुई। अमिताभ बच्चन ने गुरु जी के अपने किरदार में परफेक्शन के साथ काम किया है। शाहरुख खान का कैमियो सरप्राइज़ पैकेज है, जबकि नंदी अस्त्र के रूम में नागार्जुन का राइटर डायरेक्शन आयन मुखर्जी पूरा इस्तेमाल नहीं कर पाए हैं। कुल मिलाकर bhramastra पार्ट वन शिवा एक विजुअल ट्रीट की तरह है। सिनेमाई पर्दे पर एक शानदार विजुअल का अनुभव महसूस करना चाहते हैं। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की रियल लाइफ जोड़ी को रियल लाइफ में साथ देखना चाहते हैं तो यह फ़िल्म आप ज़रूर देख सकते हैं। निर्देशक आयान मुखर्जी नौ सालों की मेहनत के बाद रणबीर कपूर और आलिया भट्ट स्टारर अपनी फ़िल्म bhramastra का निर्माण किया है। एक ऐसी फ़िल्म जिस पर भारी भरकम बजट लगा है, जो भारतीय दर्शकों को अस्त्र वस्त्र की दुनिया में ले जाती है। इस फ़िल्म की रिलीज़ से पहले ही बाइकआउट bhramastra का काफ़ी शोरगुल हुआ है। वहीं दूसरी तरफ़ कई लोग ऐसे भी हैं जो इस फ़िल्म को सफल होने की दुआई कर रहे हैं, क्योंकि bhramastra की सफलता बेजान पड़े बॉलीवुड में जान फूंकने का काम करने वाली है। लेकिन क्या यह फ़िल्म ऐसा कर पाई? क्या bhramastra हिंदी सिनेमा के इस साल के बेहद बुरे अनुभव को पलट पाएगी? तो इसका जवाब है नहीं। आइए बताता हूँ ऐसा क्यों। किसी भी फ़िल्म की पहली और सबसे अहम ज़रूरत है कहानी, और सबसे पहले उसी पर बात भी होनी चाहिए। इस फ़िल्म की कहानी शिवा यानी रणबीर कपूर नाम के लड़के की है, जिसे सपने में कुछ बेहद अजीब चीज़ें दिखती हैं और वो इससे हैरान है। शिवा एक डीजे है और दशहरे पर हुए एक कंसर्ट में उसे एक लड़की दिखती है, जिसे देखकर वह दीवाना हो जाता है। शिवा को आग जला नहीं सकती और ये बात वो बचपन से जानता है। दरअसल ये शिवा bhramastra का एक सदस्य है और वह bhramastra को सुरक्षित रखना शिवा की ज़िम्मेदारी है। इस काम में उसकी गर्लफ्रेंड ईशा यानी आलिया भट्ट उसका पूरा साथ देती है। ऊपर जो कहानी मैंने आपको बताई वो bhramastra ट्रायोलॉजी यानी तीनों फ़िल्मों की सीरीज़ की पहली फ़िल्म की कहानी है। आपने कभी चिप्स का पैकेट खरीदा है? सोचिए उसका पैकेट दुनिया के सबसे खूबसूरत और शाइनिंग पेपर से बनाया गया हो, उसके साथ एक कोल्ड ड्रिंक भी फ्री में दी जाए। साथ ही दुकानदार इस चिप्स के पैकेट का टीवी पर ऐड देकर खूब प्रमोशन भी कर चुका हो और इतने हंगामे के बाद पूरी उम्मीद से जब आप वो पैकेट खरीद लाएँ और घर आकर खोले तो उसमें बस हवा ही निकले, तो आपको कैसा लगेगा? बस bhramastra देखने के बाद वैसे ही फीलिंग आती है। एक फिल्म जिसके विजुअल्स कमाल के हैं, जिसमें शानदार एक्शन है, बीजीएम यानी बैकग्राउंड म्यूजिक खूब एक्साइटमेंट पैदा करता है, लेकिन किसी फिल्म की जो बैकग्राउंड म्यूजिक खूब एक्साइटमेंट पैदा करता है, लेकिन किसी भी फिल्म की जो सबसे अहम चीज़ है यानी कहानी, बस उसी में सारा कंप्रोमाइज़ किया गया है। अनाथ लड़का, उसका अनाथ बच्चों से प्यार, लंदन से आई खूबसूरत हसीना, ये सब कहानी के वो प्लाट हैं जिन्हें आपने हजारों बार अलग-अलग तरीके से देखा है। कोरोना काल में ओटीटी की वजह से दर्शक दुनिया भर के सिनेमा से रूबरू हुए, ऐसे में हम लाखों का बजट लगाकर दर्शकों को सालों पुरानी इतनी बोरिंग कहानी दिखाकर कैसे अच्छे रिजल्ट की उम्मीद कर सकते हैं। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट पहली बार पर्दे पर नजर आ रहे हैं। ऐसे में इन दोनों की स्क्रीन पर केमिस्ट्री देखने को दर्शक काफ़ी एक्साइटेड होंगे। पर दिक्कत यह है कि फिल्म के सबसे हल्के सीन ही इन दोनों के बीच के सीन हैं। अमिताभ बच्चन की एंट्री इंटरवल के बाद है और वह उतने ही असरदार हैं जितने होनी चाहिए। मौनी राय की यह डेब्यू फिल्म है और वह अपने किरदार में असरदार रही हैं। मौनी एक खौफनाक विलन बनी हैं और आप उनसे इस खौफ की उम्मीद कर सकते हैं। हालांकि उन्हें देखकर आपको बॉलीवुड की एक विलन जरूर याद आएगी, कौन सी वो खुद तय करिएगा। फिल्म शुरू होने के 15-20 मिनट तक आप कनेक्ट कहानी से जुड़ने की कोशिश करते रहते हैं। फिल्म की शुरुआत सालों बाद पर्दे पर नजर आ रहे शाहरुख खान से होती है, लेकिन ये पूरा सीक्वेंस ही कंफ्यूजिंग है। शाहरुख का एक भी डायलॉग आपको सीटी मारने या ताली बजाने वाला नहीं लगता है। यह फिल्म नौ साल से बन रही है और निर्देशक आयन मुखर्जी ने कई बार इस बात का जिक्र भी किया है कि उन्होंने इस फिल्म पर काफ़ी मेहनत भी की है, पर लगता है कि उनकी सारी मेहनत तकनीक पर निकली और कहानी को वह नौ साल में अपडेट करना भूल ही गए। फिल्म का हर सीन प्रिडिक्टेबल है, कहीं भी आपको एडवेंचर या थ्रिलर महसूस नहीं होता। बस चारों तरफ आग ही आग, रंग बिरंगी रोशनी, बस गाने जो फिल्म के बिना सुनने में अच्छे लगते हैं, वह कहानी में हर बार रिकॉर्ड्स बनते नजर आते हैं। bhramastra एक बड़े पर्दे के एक्सपीरियंस वाली हाई बजट फिल्म है जिसमें खूब तामझाम है, बस आत्मा नहीं है। इस फिल्म को अगर आप देखना चाहते हैं तो पर्दे पर ही देखिएगा, लेकिन अब ये आपको तय करना है कि आप कैसे पर्दे पर देखना चाहते हैं। मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स का जवाब अब आयन मुखर्जी ने अस्त्रवर्ष रचकर bhramastra के जरिए देने की कोशिश की है। आयन के पास हॉलीवुड फिल्मों जितना बजट तो नहीं है, लेकिन बॉलीवुड में 410 करोड़ रुपए में फिल्म तीन भाग बनाने का मौका सभी को नहीं मिलता। आयान के प्रयास की सराहना की जा सकती है कि उन्होंने बॉलीवुड की तर्ज पर फिल्म बनाई है कि उन्होंने बॉलीवुड की तर्ज पर फिल्म बनाई है। bhramastra अस्त्रों का अस्त्र है, इससे बड़ा कोई अस्त्र नहीं है और इसका वार कभी खाली नहीं जाता है। इस अस्त्र के इर्द गिर्द कहानी बुनी गई है। शिवा यानी रणबीर कपूर अनाथ है, पिता का उसे पता नहीं है और माँ तब चल बसी जब वह एक साल का था। आग उसे जलाती नहीं है क्यों, ये बात उसे भी नहीं पता है। उसे अजीब सपने भी दिखाई देते हैं। ईशा ने आलिया भट्ट को वह पहली बार देखते ही दिल दे बैठता है। एक वैज्ञानिक यानी शाहरुख खान की हत्या हो जाती है और यह घटना शिवा अपने सपने में देख लेता है। जुनून यानी मौनी राय और उसके साथी एक आर्टिस्ट यानी नागार्जुन की हत्या करना चाहते हैं और शिवा उसे बचाने के लिए वाराणसी जाता है। शिवा को ब्रह्मांश और bhramastra संबंधी कुछ बातें पता चलती हैं। अपने पिता और माँ के बारे में गुरुजी यानी अमिताभ बच्चन से कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती हैं। जुनून क्यों हत्या करना चाहती है, bhramastra से शिवा का क्या संबंध है, इसके जवाब फिल्म खत्म होने पर मिलते हैं। चूँकि यह फिल्म तीन भाग में है, इसलिए कई बातों को दूसरे और तीसरे भाग के लिए छोड़ा गया है। फिल्म की कहानी आयन मुखर्जी ने लिखी है। साफ नजर आता है कि उन्होंने एमसीयू फिल्मों से प्रेरणा ली है। कुछ किरदार और कुछ दृश्य भी आपको एमसीयू की याद दिलाएंगे। आयान ने किरदारों को पौराणिक और धार्मिक टच देते हुए कहानी को भारतीय बनाने की कोशिश की है।
और देसी सुपर हीरो का किरदार रचा है। कहानी बहुत अनोखी नहीं है। bhramastra के तीन टुकड़े हैं और इन तीन टुकड़ों को जुनून ढूंढ रही है। इस तरह की कहानियां कई हॉलीवुड मूवी में दिखाई जा चुकी हैं। फिल्म का स्क्रीन प्ले बहता हुआ नहीं है। फिल्म में जब वीएफएक्स इफेक्ट आते हैं तो यह हाईवे पर दौड़ती है, लेकिन जब रियल लाइफ सीन आते हैं तो कच्चे रास्ते पर उतर जाती है। शिवा और ईशा की मुलाकात और ईशा का शिवा को दिल दे बैठने वाली सीक्वेंस औसत दर्जे के हैं और समझ ही नहीं आता कि आखिर ईशा क्यों अचानक शिवा को चाहने लगती है। ईशा के बारे में ज़्यादा जानकारी भी नहीं दी गई है और इनके रोमांटिक सीन कुछ ज़्यादा ही लंबे खींचे गए हैं। दूसरी ओर मौनी राय वाले सीन उम्दा बन पड़े हैं और शाहरुख खान मौनी की टक्कर भी देखने लायक है। शिवा को जब पता चलता है कि उसके पास अग्नि की ताकत है, वो सीक्वेंस भी अच्छे बन पड़े हैं। पहला हाफ बेहतर है। निर्देशक ने कहानी को दुर्गा पूजा, दशहरा और दीपावली वाले समय में सेट किया है। बैकड्रॉप में मनते त्यौहार के कारण हर फ्रेम बहुत खूबसूरत लगती है। इंटरवल भी इस खास जगह लाकर किया गया है। इंटरवल के बाद फिल्म में बोरिंग लम्हे हावी हो जाते हैं। शिवा का गुरुजी के आश्रम में जाना वाला सीक्वेंस बहुत ही लंबा खींचा गया है। यहाँ पर अमिताभ और रणबीर कपूर के सीन उबाऊ और लंबे हैं। क्लाइमैक्स में आयन मुखर्जी ने फिल्म वीएफएक्स के तकनीशियों के हवाले कर दी है और खुद दर्शक बन गए हैं। स्क्रीन प्ले की कमियां रह रहकर सतह पर आती रहती हैं। फिल्म की शुरुआत में शिवा के संवादों में टपोरीपन रहता है, जो बाद में एकदम गायब हो जाता है। ईशा के बारे में बहुत ही कम जानकारी दी गई है। सुपर शक्तियों से लैस कैरेक्टर्स बंदूक क्यों निकाल लेते हैं? bhramastra के टुकड़े बहुत ही साधारण लगते हैं। इनमें कुछ तो इफेक्ट दिए जाने थे। निर्देशक के रूप में आयन ने फिल्म की गति को तेज रखा है और ड्रामे को विजुअल्स इफेक्ट से सजा कर पेश किया है। कहानी को इस तरह से पेश किया है कि दर्शकों को समझने में ज़्यादा परेशानी ना हो। बेहतर होता कि वे लेखक के रूप में कुछ अलग सोचते, क्योंकि कुछ किरदार और दृश्य हॉलीवुड मूवीज से उठा लिए गए हैं। फिल्म में एंटरटेनिंग दृश्यों की भी कमी है। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की जोड़ी बेहतरीन लगी है। दोनों ही कलाकारों ने उम्दा अभिनय किया है। अमिताभ बच्चन के सीन दमदार नहीं हैं। उनका लुक कुछ इस तरह का है कि वे बेहद थके लगे हैं। मौनी राय की अदाकारी ज़बरदस्त है। जब भी वे स्क्रीन पर आती हैं, छा जाती हैं। शाहरुख खान कैमियो में प्रभाव छोड़ते हैं। नागार्जुन फीके रहे हैं। डिम्पल कपाड़िया ने इस रोल के लिए हाँ क्यों कहा, समझ से परे है। फिल्म के दो हिट गीत केसरिया और देवा देवा बिग स्क्रीन पर देखने लायक हैं। इन्हें बहुत अच्छे से शूट किया गया है और निर्देशक ने फिल्म में बार बार इनका अच्छा उपयोग किया है। बैकग्राउंड म्यूजिक शानदार है। टेक्निकल टीम का काम वर्ल्ड क्लास का है। कंप्यूटर ग्राफिक्स, वीएफएक्स और थ्री डी इफेक्ट्स कमाल के हैं। यदि आप फिल्म देखने के इच्छुक हैं तो इसे थ्री डी इफेक्ट्स में ही देखें। सिनेमेटोग्राफी कमाल की है। bhramastra का पहला पार्ट शिवा रिलीज हुआ है और दूसरा पार्ट देवा नाम से आएगा। पहला पार्ट बहुत ही प्रभावित नहीं करता है। उम्मीद की जानी चाहिए कि राइटिंग डिपार्टमेंट दूसरे भाग में कमियों को दूर करेगा।
जब भी कोई प्रयोग करते हैं तो ऐसा ही होता है, या तो मूवी बहुत पसंद आएगी या फिर झटके से खारिज कर दी जाएगी। बहिष्कार ब्रिगेड और कोरोना व ओटीटी के शौक के चलते थिएटर से दर्शकों का मोह भंग, ये दोनों ही बड़ी वजह हैं कि bhramastra के लिए ये रिस्क और भी बढ़ गया है। मूवी देखकर बस एक ही बात शर्तिया कही जा सकती है कि ये उन बच्चों और किशोरों को तो पक्का पसंद आने वाली है जो एवेंजर्स या हैरी पॉटर जैसी मूवी के शौकीन हैं। अगर आपने 2006 में आई विवेक ओबेरॉय और सनी देओल की मूवी नक्शा देखी हो तो आपको कहानी कुछ कुछ उसी लाइन पर लगेगी। नक्शा में दोनों हीरो महाभारत कालीन योद्धा कर्ण के कवच और कुंडल ढूंढते निकलते हैं। वही bhramastra में शिवा यानी रणबीर कपूर का पिता देव bhramastra के पीछे पड़ा है। हालाँकि वह खुद किसी मूर्ति में कैद है, लेकिन उसकी शिष्या अंधेरे की रानी जुनून यानी मौनी राय तीन टुकड़ों में बटे bhramastra के टुकड़े ढूंढ रही है। bhramastra में है कई बड़े सितारे। bhramastra को बचाने में काम में जुटी है साइंटिस्ट की सीक्रेट सोसाइटी bhramastra, जिसके मुखिया हैं रघु गिरदेव यानी अमिताभ बच्चन, जिनमें से दो टुकड़े हैं। साइंटिस्ट मोहना भार्गव यानी शाहरुख खान, आर्टिस्ट अनीस यानी नागार्जुन के पास, और तीसरा है उसके पास जिसको पता ही नहीं है। एक आम डीजे शिवा यानी रणबीर कपूर अनाथ शिवा को यह पता है कि अग्नि उससे जलाती नहीं, उसे जुनून का मोहन भार्गव पर अत्याचार भी दिखता है। तो वो अपनी प्रेमिका ईशा ने आलिया भट्ट के साथ अनीस को बचाने वाराणसी निकलता है। फिर उसे बचाकर तीनों उनके गुरुजी के bhramastra आश्रम से निकलते हैं। फिर कैसे शाहरुख खान और नागार्जुन दोनों को मौनी राय मौत की नींद सुलाती है, कैसे शिवा के अग्नि अस्त्र की ताकत वापस आती है, कैसे शिवा के माँ बाप का रिश्ता bhramastra से निकलता है और कैसे तीनों टुकड़े आपस में मिलने के बावजूद bhramastra धरती का विनाश नहीं करता, ये मूवी में दिखाया गया है। चूँकि मूवी तीन हिस्सों में है, सो एक ही हिस्से के आधार पर मूवी की कहानी को एकदम से खारिज नहीं किया जा सकता, लेकिन बाहुबली के मुकाबले कमज़ोर है। इतना तय है म्यूजिक और गानों पर लाख मेहनत के बावजूद तो बाहुबली के स्तर पर नहीं पहुँचे हैं। इसकी खासियत भी स्पेशल इफेक्ट है, लेकिन वो एवेंजर फिल्मों की तरह के ज़्यादा लगते हैं, ना कि बाहुबली जैसे। इमोशन के स्तर पर भी मूवी बाहुबली के मुकाबले कमतर है। हालाँकि कोशिश पूरी हुई है कि रणबीर आलिया की मोहब्बत को काफ़ी इमोशनल रखा जाए, लेकिन दर्शकों को यह पचता नहीं है कि एक मुलाकात में कोई इतना इमोशनल कैसे हो जाए। दर्शकों को यह भी शायद ही हजम हो कि मौनी राय जैसी विलन के आगे अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, नागार्जुन, रणबीर कपूर सब फेल हो जाएँ। हालाँकि डायरेक्टर अपनी एक मंशा में तो कामयाब होता दिख रहा है। विदेशी एवेंजर्स वाली मूवी को आगे हिंदी की मूवीज़ के स्पेशल इफेक्ट का मजाक उड़ाने वाले बच्चे इसको पसंद करेंगे। शायद तभी आयन ने विलन्स के नाम जुनून, जोश आदि रखे हैं, जबकि ऐसे नाम आपको कम से कम हिंदू माइथोलॉजी या हिंदू इतिहास में ही मिलेंगे। बावजूद इसके मूवी 10 साल से बन रही है। इतने सारे सितारे जोड़े गए हैं, एक अनुमान है कि 400 करोड़ की लागत आई है, सो हर फ्रेम में आपको मेहनत तो दिखेगी। सभी बड़े सितारों ने जमकर मेहनत की है। मौनी राय और सौरभ गुर्जर जैसे लाखों लोगों के बीच अपना हुनर दिखाने का मौका मिला है। भले ही मूवी ने एडवांस बुकिंग में 14 करोड़ कमा लिए हों, लेकिन उसके लिए लागत निकालना आसान काम, वो भी थिएटर से दूरी के दौर में।
लेकिन ये भी सही है कि इस मूवी पर बहुतों का दांव या उम्मीदें लगी हैं। शादी के फ़ौरन बाद आलिया रणबीर की जोड़ी का आना किसी दौर में बड़ा फ़ायदेमंद होता, लेकिन दोनों को फ़ूड शो में बीफ को लेकर दिया गया बयान कतई रास नहीं आया है। ऐसे में लगता है कि इस मूवी को बस बच्चे ही बचा सकते हैं। जब किसी फ़िल्म की रिलीज़ से पहले उसके वीएफएक्स के ही ज़्यादा चर्चे हो तो आपकी उम्मीदें बढ़ जाती हैं। bhramastra के साथ ऐसा ही हुआ। हर जगह फ़िल्म से जुड़े लोगों ने बोला कि इसे बनाने में बहुत साल लगे, ग्राफिक्स पर बहुत काम हुआ। ऐसे ग्राफिक्स देखे नहीं होंगे, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? इस फ़िल्म के ग्राफिक्स फ़िल्म की जान है। आपको कुछ ऐसा दिखता है जो पर्दे पर पहले कभी नहीं दिखा, लेकिन ऐसा बीच बीच में होता है। कई बार तो इतनी आग दिखती है कि लगता है भाई फ़िल्म ही फूंक दोगे क्या, लेकिन फिर कुछ ऐसा नज़र आता है कि आप चौंक जाते हैं। फ़िल्म को बनाने में जितनी मेहनत की गई है वो कहीं ना कहीं नज़र आती है। ये कहानी है रणबीर कपूर यानी शिवा की, जिसे आग जलाती नहीं है। उसे सपने में कुछ अजीब सी चीज़ें दिखती हैं और फिर पता चलता है कि bhramastra है जो तीन हिस्से में बटा है और उसे उनको जोड़ना है और ना जाने क्या करना है और वो क्या करता है। सच में यही कहानी है जो समझ नहीं आती। आपको कई बार पता नहीं चलता कि ये कौन सा अस्त्र कहाँ से आया और कहाँ चला गया, और कई बार आपको बोरियत अस्त्र भी आकर लगता है, कन्फ्यूजन अस्त्र भी मिलता है। एक सीन में आलिया रणबीर से कहती है कि कौन हो तुम, फिर रणबीर कहते हैं क्या हो तुम। आपको भी इस फ़िल्म के दौरान कई बार ऐसा लगता है कि फ़िल्म की कहानी और स्क्रीन प्ले पर और मेहनत करने की ज़रूरत थी। रणबीर कपूर ठीक लगे हैं, इससे बेहतर वो पहले भी काम कर चुके हैं। आलिया भट्ट अच्छी लगी हैं, उनकी एक्टिंग भी कमाल की है। अमिताभ बच्चन सबसे ज़्यादा इम्प्रेस करते हैं। अमिताभ बच्चन का हेयर स्टाइल बहुत कूल लगता है। नागार्जुन अच्छे लगे हैं। मौनी राय ने विलन का काम अच्छे से किया है। अमिताभ बच्चन और रणबीर कपूर के आगे भी वह मजबूती से टिकी हैं। फ़िल्म का फ़र्स्ट हाफ़ ठीक है, लेकिन सेकंड हाफ़ खिंचा हुआ लगता है। फ़िल्म को छोटा किया जा सकता था और अगर ऐसा होता तो फ़िल्म बेहतर लगती। फ़िल्म ग्रैंड है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन फ़िल्म आपको पूरी तरह से बाँध नहीं पाती। फ़िल्म में कुछ नया करने की कोशिश की गई है और इसके लिए आयन मुखर्जी की तारीफ़ होनी चाहिए, क्योंकि हम अक्सर कहते हैं कि बॉलीवुड वाले कुछ नया क्यों नहीं करते। यहाँ कुछ नया तो किया है, लेकिन इसे और बेहतर तरीके से करने की ज़रूरत थी। यह फ़िल्म अपने ग्राफिक्स की वजह से बच्चों को काफ़ी पसंद आ सकती है और वीएफएक्स के शौकीन को भा सकती है। कुल मिलाकर अगर कुछ शानदार विजुअल्स और वीएफएक्स देखना चाहते हैं और रणबीर, आलिया और अमिताभ बच्चन के फ़ैन हैं तो आप ये फ़िल्म देख सकते हैं। मार्वल स्टूडियोज का या सिनेमा कहे या हैरी पॉटर सीरीज व Lord of the Rings series की फ़िल्में, इन सब के असर से बीते दो ढाई दशकों में जवान हुई दर्शकों की ऐसी पूरी एक पीढ़ी तैयार हो चुकी है जिसने दादी नानी से सुनी अपनी देसी कहानियों को ऐसे ही भव्य तरीके से पर्दे पर दिखाए जाने की हिंदी फ़िल्म निर्माताओं से आस लगा रखी है। ताज्जुब की बात यह है कि फ़िल्में बनाने की तकनीक से इतना उन्नत होने के बाद भी किसी हिंदी फिल्मकार का ध्यान अब इस तरफ़ गया ही नहीं है। भारतीय दंतकथाओं में पौराणिक कथाओं की तमाम कहानियाँ मुख्य कहानियों की क्षेपक कथाओं के रूप में आती हैं। ऐसी एक क्षेपक कथा सरीखी अयान मुखर्जी की 11 साल पहले सोची गई थी। फ़िल्म bhramastra तीन हिस्सों में बनना प्रस्तावित है। इस कहानी का पहला हिस्सा आयान ने film bhramastra part one Shiva के रूप में बनाया है। इसकी अगली कड़ी film bhramastra part two Deva की घोषणा भी फ़िल्म के क्लाइमैक्स में की है और जिस मोड़ पर आकर ये कहानी रुकती है, वहाँ इसके दूसरे भाग को देखने की दिलचस्पी दर्शकों में बनती रहती है। हिंदू धर्म की पौराणिक कथाओं में bhramastra एक अस्त्र है, जो चलाए जाने के बाद कभी चूकता नहीं है। यहाँ त्रेता युग की महागाथा कहती रामचरित मानस पढ़ने वालों को याद आएगा दोहा, ब्रह्म अस्त्र तेहि सांधा कपिमन कीन विचार, जो ना ब्रह्म सर मानव महिमा मिटे अपार। फिर द्वापर में हुए महाभारत के युद्ध में भी इसका प्रयोग हुआ है। ये एक ऐसा अस्त्र है जो अचूक है। इसका प्रयोग बार बार हो सकता है और जब भी इसका प्रयोग होता है तो यह खाली नहीं लौटता। कुछ खुद इसके सामने नामस्तक होकर पास में बन जाते हैं और कुछ को निशाने से हटाकर bhramastra की दिशा भी बदल दी जाती है। अयान मुखर्जी का bhramastra फिल्मी है। इसकी कथा वर्तमान, अतीत और भविष्य में चलती है। कहानी का सिरा आयान सनातन काल से पकड़ते हैं और bhramastra की उत्पत्ति से लेकर इसके रखवालों का गुप्त समुदाय बनाते हुए वर्तमान में वहां आते हैं, जहां धर्म और विज्ञान का मोल होता है। वैज्ञानिक मोहन के रूप में अंधेरे की रानी मोहन से कुछ रहस्य पता करती है और इसकी खोज के बीच से निकालती है शिवा और ईशा की प्रेम कहानी। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट हिंदी सिनेमा के हाल के दिनों में सबसे चर्चित प्रेमी युगलों में से एक रहे हैं। दोनों के बीच प्रेम की जो लो इस फ़िल्म की शूटिंग के दौरान जगी, इसकी झलक इस फ़िल्म में मिलती है। अगर आपने अमिताभ बच्चन, रेखा, धर्मेंद्र, हेमा मालिनी की फ़िल्में देखी हैं तो आपको कैमरे के सामने दोनों के चेहरे पर एक अलग नूर दिखता है। ये तेज प्रेम का है। रणबीर कपूर और आलिया के चेहरे पर भी ये नूर इस फ़िल्म में नजर आता है। और संयोग एक ये भी है कि फ़िल्म के क्लाइमैक्स में प्रेम की शक्ति को किसी भी लौकिक या अलौकिक शक्ति से बड़ा बताने की व्याख्या भी है। प्रेम की इसी शक्ति को bhramastra पार्ट टू देवा आगे बढ़ाने वाली है। bhramastra part one Shiva Hindi cinema का वह मौका है जिसको अगर बहिष्कारों और घोर निंदकों से बचाया जा सका तो यह वर्तमान मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स सरीखा एक अस्त्र वस्त्र हिंदी सिनेमा में रह सकती है। फ़िल्म पूरी तरह से खरी नहीं है, लेकिन अगर मनोरंजन के हिसाब से देखें तो पृथ्वीराज या शमशेरा की तरह खोटी भी नहीं है। bhramastra पार्ट वन शिवा एक तरह से देखा जाए तो सनातन संस्कृतियों और परंपराओं से भागती युवा पीढ़ी को वापस उनकी धुरी की तरफ़ लाने की अच्छी कोशिश है। आमतौर पर जब फ़िल्मों में पैर छूने की प्रक्रिया घुटनों से नीचे खिसकने में हाफ जाती है, यहाँ कहानी का नायक कम से कम दो बार अपने वरिष्ठों के चरण बाकायदा पैर के अंगूठों तक जाकर छूता है। फ़िल्म की उत्सव धर्मिता का एक अलग रंग है। दशहरा से दिवाली के बीच के रंगों, प्रकाशों और उत्साहों की झलक फ़िल्म में दिखती है। फ़िल्म अपना एक अलग संसार भी मौजूद संसार के बीच से धीरे धीरे रचने की कोशिश करती है। कहानी दिल्ली से वाराणसी होते हुए हिमाचल प्रदेश जाती है और इस दौरान कार पर हुए एक हमले की पूरी सीक्वेंस काफ़ी रोमांचकारी है।
फ़िल्म में अमिताभ बच्चन का इस्तेमाल उनके आभा मंडल के लिए किया गया है, जबकि मौनी राय अपने षड्यंत्रों और हिंसक इरादों में असर छोड़ने में सफल रही हैं। एक फ़िल्म करते समय प्यार कर बैठे रणबीर कपूर और आलिया भट्ट को पहली बार पर्दे पर देखना असल ज़िंदगी के प्रेमियों को खूब भाने ही वाला है। फ़िल्म शाहरुख खान के प्रशंसकों के भी दिल को छू जाती है। अपनी दूरबीन से तारे निहारते वैज्ञानिक मोहन के घर में bhramastra के पहले हिस्से की खोज में हुए हमले का पूरा सीक्वेंस दर्शक को बाँध कर रखता है। वन राष्ट्र से नंदी अस्त्र तक सामने की यात्रा में गद भी आती है। वन राष्ट्र से नंदी अस्त्र तक आने की यात्रा में गत भी आती है और रोमांच भी। bhramastra पार्ट वन शिवा धीमी पड़नी वहाँ से शुरू होती है, जहाँ कहानी में एक ऐसा आश्रम आता है जिसके बाहर भी आश्रम लिखा होता है। ऐसी गलतियाँ फ़िल्म में ढेर सारी हैं, जिसमें दर्शकों को कुछ स्पष्ट सी बातें या तो नेपथ्य में चलती आवाज़ या फिर पर्दे पर कुछ ना कुछ दिखाकर बताने की कोशिश की जाती है, जिसकी फ़िल्म में ज़रूरत है नहीं। सिनेमा में बहुत बताना भी बहुत अच्छा नहीं होता। निर्देशक के तौर पर आयन मुखर्जी ने एक ऐसी फ़िल्म बनाने की कोशिश की है, जिसे हिंदी सिनेमा के दिग्गज भी इस दौर में बनाने की हिम्मत नहीं कर पाए। मूल पौराणिक कथाओं पर फ़िल्में खूब बनी हैं, लेकिन पौराणिक परिदृश्यों में काल्पनिक कथाएँ गढ़ने के एक अलग ही प्रयोग है। आयन मुखर्जी हिंदी में अपना नाम आयन मुखर्जी लिखते हैं। अंग्रेजी में लिखे अपने नाम की वर्तनी के हिसाब से फ़िल्म देखकर यह भी पता चलता है कि पौराणिक कथाओं, कॉमिक्स की दुनिया भी उनकी अंग्रेजी की तरह रही है। फतांसी सिनेमा के संदर्भ बिंदु भी वह अंग्रेजी फ़िल्मों से ही लेते रहे हैं। फ़िल्म में उनकी कोशिशें, कहानी में उनका विश्वास और एक सुदास्य कार्य को पूरा करके फ़िल्म को पर्दे पर पहुँचाने का उनका हौसला काबिल तारीफ़ है। लेकिन अगर उन्हें इस फ़िल्म की दूसरी कड़ी बनानी है तो उन्हें अपनी टीम के कील कांटे दुरुस्त करने होंगे। अपनी शक्ति का भान होने पर शिवा का गाना तांडव स्तोत्र से कम नहीं होना चाहिए था और ऐसा हिंदी गीत लिखने की कम से कम अमिताभ भट्टाचार्य से सामर्थ्य नहीं है। वह भी धीरे धीरे जावेद अख्तर हो चले हैं। उर्दू के कुल जमा 120 शब्दों में उनके सारे गाने हैं। फ़िल्म के संवाद भी कहानी के वज़न को बढ़ाने में मदद नहीं करते हैं। bhramastra पार्ट वन शिवा की कमज़ोर कड़ियाँ इसके संवाद के अलावा इसका संपादन भी है। फ़िल्म के शुरुआती हिस्से में रणबीर कपूर और उनके दोस्तों के बीच होने वाली बातचीत बहुत मुंबईया है। ऐसी हिंदी अब हिंदी भाषी दर्शकों को भी अच्छी नहीं लगती। फ़िल्म में शिवा की पृष्ठभूमि से फ़िल्म का भविष्य तय किया गया है, लेकिन ईशा कौन है, उसका पृष्ठभूमि क्या है, इसके बारे में बस इतना पता चलता है कि वह अमीर है और उसका अमीर होना बनावटी नहीं है। फ़िल्म का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है, लेकिन फ़िल्म का गीत संगीत फ़िल्म के कथ्य के हिसाब से काफ़ी कमज़ोर है। Film bhramastra part one Shiva उन दर्शकों को खास पसंद आ सकती है जो मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स जैसा कुछ हिंदी में देखने की ख्वाहिश अरसे लिए बैठे हैं।
2014 में अनाउंस हुआ कि आयन मुखर्जी अपना शाहकार बनाने की तैयारी में लग रहे हैं। आयन मुखर्जी एक ऐसा नाम है जो काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स के साथ जुड़ रहा है। मसलन और स्वदेश के असिस्टेंट डायरेक्टर और बेकअप सिड के डायरेक्टर थे। ये दो नाम अपने आप में बहुत मज़बूत हैं और आयान के सीबी की रीढ़ बनते हैं। ऐसे में जब आपको इतने बड़े लेवल की एक फ़िल्म का सपना दिखाया जाए तो हर बीतते दिन के साथ इंतज़ार की तीव्रता बढ़ती जाती है। ये इंतज़ार एक बुखार सा बढ़ता है, जो शरीर को लगातार तपाता ही रहता है। लेकिन फिर आप उसे बड़े से अंधेरे से भरे हाल में गद्दीदार कुर्सी पर बैठते हैं और तीन घंटे बाद अपने नए पाए उस ताप से बस कुछ भस्म कर देना चाहते हैं। bhramastra भी ऐसी ही गत की है। कहानी क्या है? एक लड़का है शिव, उसे पता नहीं है कि वो हीरो है, लेकिन वो है दशहरा और दीपावली के बीच हुई कुछ घटनाओं के चलते उसे खुद पर शक होता है। उसे लगता है कि उसके साथ कुछ लोचा है। आगे आगे कहानी क्लियर होती है और मालूम चलता है कि भाई के पास कुछ शक्तियाँ हैं जो उसे योद्धा बना सकती हैं। युद्ध किसके खिलाफ होगा? युद्ध होगा एक बलशाली नेगेटिव कैरेक्टर के खिलाफ, जिसके नौकर दुनिया में घूम घूम bhramastra को हासिल करने की जुगत भिड़ा रहे हैं। bhramastra तीन हिस्सों में बटा हुआ है और उन नौकरों को उसे एक जगह लाकर जोड़ना है। इसी हिस्सों में बटे bhramastra को हासिल करने और उसकी रक्षा करने की कहानी है bhramastra की यह पहली किस्त। bhramastra के पहले चैप्टर में शिव मुख्य कैरेक्टर है। शिव का रोल रणवीर ने किया है। उनके साथ आलिया भट्ट हैं जो ईशा का रोल कर रही हैं। गुरु रघु के रूप में अमिताभ बच्चन हैं। शाहरुख खान और नागार्जुन के छोटे छोटे रोल हैं, लेकिन अहम रोल हैं। शाहरुख खान का नाम और काम का स्वदेश से बड़ा कनेक्शन भी है। इसके अलावा मौनी राय और सौरभ गुर्जर पूरी फ़िल्म में दिखते हैं। दोनों एंटी हीरो कैरेक्टर हैं और आप पूरी फ़िल्म में किसी भी समय पर इनका पक्ष नहीं लेते देखेंगे। इसके अलावा तीन जगहों पर डिम्पल कपाड़िया भी दिखाई गई हैं। मामला ठीक नहीं है। पहले दस मिनट में समा बंधा, उसके बाद फ़िल्म की कहानी वो टेढ़ी डंडी वाला रॉकेट बन गई, जो जिसके छप्पर में जा घुसे। भगवान भी ना बता पाए पहले दस मिनट में क्या हुआ। ये इसलिए नहीं बताया जा रहा क्योंकि स्पॉइलर की श्रेणी में आ आ जाएगा। सोचिए कि आप एक थाली लेकर बैठे हैं, जिसमें बढ़िया मुलायम पकौड़ी वाली कड़ी और चावल रखा है और उस पर तबीयत से देसी घी छोड़ा गया है। आप दनादन उसे समेटने में लगे हैं, लेकिन हर दो या तीन कौर के बाद कोई बार बार आकर आपके सामने से थाली हटा रहा है और कोल्ड काफ़ी रखे दे रहा है। आपको आगे कड़ी चावल खाने के लिए कोल्ड काफ़ी पीना ज़रूरी है। bhramastra की असल सुपर हीरो वाली कहानी वही कड़ी चावल है, जिसकी थाली बार बार खींची जा रही है और आपको मजबूरन शिवा ईश की लव स्टोरी रूपी कोल्ड काफ़ी सिकुड़नी पड़ रही है। फ़िल्म की शुरुआत थ्रिलिंग है और आप एक अच्छी फास्ट पेस वाली सुपर हीरो कहानी की अपेक्षा करने लग जाते हैं, लेकिन फिर प्रेम कथा शुरू होती है और डांस होने लगता है। ऐसा डांस जिसमें भूटान की जनसंख्या जितनी जनता हीरो के पीछे नाचती दिखती है।
हीरो को हीरो के रूप में स्थापित करने के क्रम में इतनी ज़्यादा मेहनत कर दी गई है कि दशहरा के पंडाल की साज सज्जा, भीड़, म्यूजिक और एम्बियंस देखकर कोल्ड प्ले, एड शीरन वगैरह शर्मिंदा हो जाएं। और ये समस्या पूरी फिल्म में रही है। कहानी ऐसे हाईवे पर चलते दिखती है जिस पर 10 किलोमीटर बाद टोल नाका आ जाता है और आपके पास दाम चुकाने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं होता। ये दाम आप भयानक क्रिज, डायलॉग्स, अटपटी बातें, गैर जरूरी सिचुएशन और गाने झेलकर चुकाते हैं। कहना गलत ना होगा कि फिल्म में असल काम की चीज़ महज 30 से 35 प्रतिशत है, बाकी सब आप भूल जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिल्म अंत में समझाती है कि प्रेम से बड़ी ताकत इस दुनिया में और कोई है ही नहीं, लेकिन वहाँ तक पहुँचने के क्रम में जिस टॉर्चर से गुजरना पड़ता है वो अमानवीय है। शिवा और ईश की प्रेम कथा सहज नहीं है, बल्कि हम पर थोपी गई है और इसके लिए आयन मुखर्जी के सबसे ज़्यादा नंबर काटे जाने चाहिए। फिल्म के संवाद हुसैन दलाल ने लिखे हैं। बेहद दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि डायलॉग ओझल हैं। फिर वह चाहे शिवा का लाइट एक ऐसी रोशनी है जो कहना हो या ईशा का अलग अलग मौके पर कौन हो तुम पूछना हो, आप पाएंगे कि बगैर कोई एक्स्ट्रा कोशिश किए कई मौक़ों पर आपका हाथ खुद ब खुद माथा पीट लेता है। अव्वल तो रणबीर और आलिया को जिस तरह से मिलते हुए उनकी दोस्ती बढ़ते हुए दिखाया गया है, अपचनीय है। दूसरा, उस सिचुएशन के साथ तुम अमीर हो, मैं गरीब और भरोसा करना आता है और मेरे बिना तुम ठीक से रह लोगे, टाइप डायलॉग कतई नहीं जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे कोई खिलाड़ी खड़ाऊँ पहनकर फुटबॉल खेलने उतर गया हो और कई जगहों पर विलन और हीरो के बीच की बातचीत बेहद बचकानी लगने लगती है। जैसा कि बताया गया है कि फिल्म के गाने कहानी पर ब्रेक लगाते हैं। कुछ फिल्मकार हैं जो उस बीमारी से निकल रहे हैं जहां हीरो हीरोइन को गाने में अनिवार्य रूप से नाचना होता ही है। उन्होंने गाने रखे हैं, लेकिन कहानी उन्हें सीढ़ी बनाकर आगे बढ़ाती है। लेकिन धर्मा और यशराज बैनर जैसे अभी भी पुरातन पद्धति को छाती से चिपकाए हुए हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि जब आयरन मैन की गोद में लेटा स्पाइडर मैन मर रहा हो तो पीछे उदित नारायण की आवाज़ में मुसाफिर जाने वाले नहीं फिर आने वाले बजने लगे? नहीं ना। लेकिन bhramastra में जब दुनिया नष्ट हो रही थी, अरिजीत सिंह की आवाज़ में केसरिया का एक वर्जन चल रहा होता है। लेकिन हाँ, गाने में इतर बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा है, जिसके पीछे अंग्रेजी कंपोजर साइमन फ्रैंकलिन का हाथ है। जहाँ जहाँ मौका बन पाया, रोमांच पैदा करने में बैकग्राउंड म्यूजिक ने अच्छा काम किया है। इन सब के सिवा विजुअल इफेक्ट का काम अच्छा है। हिंदी फिल्मों में इक्का दुक्का फिल्मों को छोड़ दे तो जिनमें ग्राफिक्स की गुंजाइश ना के बराबर रही, अब तक का सबसे अच्छा ग्राफिक्स देखने को मिलता है। इसके विजुअल इफेक्ट पर डी एन ई जी नाम की कंपनी ने काम किया है, जिसने फिल्म ड्यून को ऑस्कर भी दिलाया था। bhramastra अस्त्र वस्त्र की पहली किस्त है, लेकिन इसने निराश किया। फिल्म में कुछ भी ऐसा नहीं है जो जनता ने पहले देखा ना हो। ऐसे कैरेक्टर्स, ऐसी कहानियाँ, ऐसी परिस्थितियाँ, ऐसे एक्शन सीक्वेंस आदि ओटीटी पर खपने वाली जनता सालों से देखते आ रही है। bhramastra में जो देखने को मिलता है वो आप पहले ही हैरी पॉटर, मार्वल और डीसी सीरीज में देख चुके हैं। इस पर बात करने पर जाएं तो लंबी लिस्ट बन सकती है। नए के नाम पर बस हिंदी पौराणिक नाम आ गए हैं, यानी नए पैकेज में वही पुरानी चीज़ पैक कर दी गई है।
ट्रीट वाला हिस्सा बेहद कमज़ोर है। ट्रीटमेंट वाला हिस्सा बेहद कमज़ोर है, लेकिन शोरूम को जगमग बनाए रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की मोस्ट वांटेड फ़िल्म bhramastra बड़े पर्दे पर रिलीज़ हो चुकी है। इस मल्टी स्टारर मूवी का दर्शकों को बेसब्री से इंतज़ार था। माना जा रहा है कि साल 2022 में बॉलीवुड में जिस तरह से एक के बाद एक फ़िल्में पिट रही हैं, bhramastra इस सूखे को ख़त्म कर सकता है। इस मूवी को बनाने में जहाँ 10 साल के करीब वक्त लगा है, वहीं इस पर 410 करोड़ रुपए खर्चा हुए हैं। फ़िल्म का क्रेज ऐसा है कि पहले ही दिन करीब 3.5 लाख टिकटों की एडवांस बुकिंग हो गई है। यह ट्रेंड अभी बना हुआ है। फ़िलहाल वही अब bhramastra को लेकर रिव्यू भी सामने आने लगे हैं। फ़िल्म समीक्षकों की इस पर मिली जुली प्रतिक्रिया है। बॉलीवुड से जुड़ी वेबसाइट पिंक विला ने इस मूवी को पाँच में से चार स्टार दिए हैं। रिव्यू में कहा गया कि bhramastra महत्वाकांक्षा का एक क्लासिकल उदाहरण है। अयान मुखर्जी निर्देशित यह फ़िल्म आकांक्षा और कल्पना को इस संयोजन को बड़े पर्दे पर जीवंत करती है। कुल मिलाकर फ़िल्म देखना एक सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है। ज़्यादातर समय दर्शक फ़िल्म के एक एलिमेंट को दूसरे पर पसंद करते हैं। बॉलीवुड बेस्ड ही अन्य वेबसाइट कोई मोई ने भी इसे पाँच में से चार स्टार दिए हैं। रिव्यू में कहा गया कि अयान मुखर्जी ने कहानी की तुलना में पटकथा पर अधिक ध्यान केंद्रित किया है, क्योंकि हर फ्रेम पर एक पेंटिंग है। फ़िल्म निर्माताओं ने हर सीन में भव्यता को बनाए रखना सुनिश्चित किया है। फ़िल्म में बहुत कुछ है, जिसका अंदाज़ा दर्शक लगा सकते हैं, फिर भी इसे देखने में मज़ा आएगा। इसकी वजह यह है कि आप यह नहीं जान सकते कि इसे आपके सामने किस तरह से पेश किया जाने वाला है। इस फ़िल्म की कहानी है शिवा यानी रणबीर कपूर नाम के लड़के की, जिसके सपने में कुछ बेहद अजीब चीज़ें दिखती हैं। सोशल मीडिया पर अलग अलग चल रहे रिव्यू और अलग अलग समीक्षकों के रिव्यू हालाँकि कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। इनमें से फ़िल्म को एक स्टार से ढाई स्टार दिए गए हैं। मीडिया रिव्यू देखें तो फ़िल्म अपनी लागत निकाल सकती है। वैसे कुछ रिव्यू इस फ़िल्म को बकवास भी बता रहे हैं। फ़िल्म के लिए पहले दिन की एडवांस बुकिंग को लेकर तगड़ी रिपोर्ट आ रही है। बॉलीवुड से जुड़ी कुछ वेबसाइट के अनुसार पहले दिन के लिए अब तक 3.5 लाख के करीब टिकट बिक चुके हैं। पहले दिन यह बॉक्स ऑफ़िस पर 25 से 28 करोड़ की कमाई कर सकती है। एडवांस बुकिंग का ट्रेंड मज़बूत है। वैसे भी करीब 400 करोड़ के बजट में बनी इस फ़िल्म को लेकर ट्रेंड पंडितों में हलचल मची हुई है। इस साल अब तक बॉलीवुड में बनी करीब 25 फ़िल्में पर्दे पर रिलीज़ हुई हैं। इनमें से 21 तो फ्लॉप की कैटेगरी में हैं। लाल सिंह चड्ढा, पृथ्वीराज, रक्षाबंधन और शमशेरा जैसी हाइप वाली फ़िल्में भी इस साल बुरी तरह से फ्लॉप हुई। यहाँ तक कि संजय लीला भंसाली की फ़िल्म गंगूबाई भी एवरेज फ़िल्मों में ही शामिल हो पाई। हिट फ़िल्मों में कश्मीर फाइल्स और भूल भुलैया जैसी फ़िल्में रही हैं। वहीं दक्षिण भारत की हिंदी में डब की गई फ़िल्में सभी हिट हुई हैं।
तमाम बाधाओं से गुजरते हुए आन मुखर्जी द्वारा लिखित और निर्देशित film Brahmastra part one Shiva सिनेमाघरों में रिलीज़ हो गई है। करीब दस साल से इस फ़िल्म पर काम कर रहे आयान ने इसे तीन हिस्सों में बनाने की बात कही है। इसका पहला पार्ट नाम के अनुरूप शिवा की कहानी है। आयान ने अपने इंटरव्यू में कहा था कि यह फ़िल्म भारतीय पौराणिक कहानियों से प्रेरित है, जिसे आधुनिक दुनिया में आधुनिक किरदारों के साथ सेट किया गया है। यह प्राचीन शास्त्रों में वर्णित अस्त्रों की काल्पनिक कहानी पर आधारित है। कहानी यूँ है कि हिमालय में घोर तपस्या करने वाले ऋषि मुनियों को वरदान स्वरूप ब्रह्मा शक्ति अर्जित होती है। जब यह धरती से टकराई तो बाकी अस्त्रों का जन्म हुआ। यह अस्त्र हैं अग्नि अस्त्र, जल अस्त्र, वानर अस्त्र। इसमें महाअस्त्र ब्रह्मास्त्र होता है। उसकी रक्षा करने वाले ब्रह्मास्त्र कहलाए। कहानी का आरंभ में मुंबई में असुर सरीखी जुनून यानी मैनी राय और उसके दो साथी प्रतिष्ठित वैज्ञानिक मोहन भार्गव यानी शाहरुख खान को प्रताड़ित कर रहे हैं। दरअसल वो मोहन से तीन हिस्सों में टूट चुके ब्रह्मास्त्र का एक हिस्सा लेने आए हैं। असल में मोहन वानर अस्त्र है, यानी वानर की तरह कूद फांद कर सकता है। उधर दिल्ली में अस्त्रों की दुनिया से अनजान अनाथ शिवा यानी रणबीर कपूर सपने में इस घटना को घटित होते देख रहा है। उसे एहसास नहीं है कि वह खुद में अग्नि अस्त्र है। दशहरे आयोजन के दौरान वह पहली नज़र में ही लंदन से आई ईशा यानी आलिया भट्ट को अपना दिल दे बैठता है। घटनाक्रम मोड़ लेते हैं। वह ईशा को बताता है कि मोहन ने आत्महत्या नहीं की, उनकी हत्या हुई है। यह सब उसने देखा है। अब जुनून और उसके साथियों की नज़र वाराणसी के आर्टिस्ट अनीश शेट्टी यानी नागार्जुन अक्किनेनी पर है। शिवा उन्हें बचाने के लिए वाराणसी जाता है। ईशा भी उसके साथ आती है। वहाँ जाकर उन्हें पता चलता है कि शेट्टी नंदी अस्त्र है। क्या जुनून ब्रह्मास्त्र के तीनों हिस्सों को हासिल कर पाएगी? उन अस्त्रों को हासिल करने के पीछे असल वजह क्या है? इन पहलुओं के इर्द गिर्द कहानी आगे बढ़ती है। बेक अप सिड और ये जवानी है दीवानी फ़िल्म के बाद से आयान अपने महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट ब्रह्मास्त्र पर काम कर रहे हैं। उन्होंने पौराणिक कथाओं के साथ आधुनिकता को जोड़कर ब्रह्मास्त्र की दुनिया गढ़ी है। हालाँकि उन पर हॉलीवुड की सुपर पावर आधारित फ़िल्मों का प्रभाव फ़िल्म में साफ़ झलकता है। यही वजह है कि फ़िल्म का एक्शन कहीं कहीं बॉलीवुड फ़िल्म एवेंजर्स की याद दिलाता है। इसमें किरदारों के पास सुपर पावर होती है और एक दूसरे की रक्षा के लिए उन शक्तियों का इस्तेमाल करते हैं। अस्त्रों की ताकतों को दर्शाने के लिए फ़िल्म में विजुअल इफ़ेक्ट का नाम काफ़ी उपयोग किया जाता है। हालाँकि वह बहुत प्रभावी नहीं बन पाए हैं। फ़िल्म का अहम पहलू शिवा और ईशा की प्रेम कहानी है। प्रेम कहानी में रूठना, मनाना, हँसी ठिठोली, छेड़खानी, एक दूसरे को पाने की तड़प होती है। पिछले कुछ समय से हिंदी फ़िल्मों में प्रेम कहानी होती है, लेकिन प्रेम आगन नहीं होती। यहाँ भी ईशा और शिवा की प्रेम कहानी है, लेकिन स्क्रीन पर देखते हुए रोमांस और प्रेम की अनुभूति नहीं होती। इसकी वजह कमज़ोर स्क्रीन प्ले है।
संवाद भी बहुत प्रभावी नहीं बन पाए हैं। शुरुआत में कहानी धीमी गति से आगे बढ़ती है, फिर शेट्टी का प्रसंग आने के बाद उसमें गति आती है। हालाँकि शेट्टी के किरदार को विस्तार देने की ज़रूरत थी। फ़िल्म की चेजिंग सीन रोमांचक हैं। फ़िल्म में जुनून के साथ रिवॉल्वर लेकर चलते हैं, यह बात भी हजम नहीं होती। आयान ने भारतीय सिनेमा में पहली बार अस्त्र वस्त्र यानी अस्त्रों की दुनिया बनाने की बात कही है, लेकिन फ़िल्म में कोई सिग्नेचर ट्यून नहीं बनाया है, जो bhramastra की पहचान बने। फ़िल्म का क्लाइमैक्स भी बहुत प्रभावी नहीं बन पाया है। यह फ़िल्म बाहुबली के क्लाइमैक्स की तरह कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा की तरह दूसरे पार्ट के लिए कोई जिज्ञासा छोड़ने में कामयाब नहीं रहती है। असल ज़िंदगी में पति पत्नी रणबीर कपूर और आलिया भट्ट ने इस फ़िल्म के साथ अपनी असल प्रेम कहानी की शुरुआत होने की बात कही थी। हालाँकि स्क्रीन पर उनकी केमिस्ट्री रंग नहीं जमा पाई। फ़िल्म में शिवा का अपनी शक्तियों को जागृत करने वाला सीन लंबा हो गया है। मेहमान भूमिका में शाहरुख खान जचते हैं। गुरु जी के किरदार में अमिताभ बच्चन को समुचित स्क्रीन टाइम मिलता है, लेकिन उनके किरदार में अधूरापन है। मेहमान भूमिका में आई डिम्पल कपाड़िया का किरदार भी अविकसित है। ऐसा शायद इसलिए भी है कि तीन हिस्सों में बनने के कारण इसके किरदारों को अगले पार्ट में विस्तार मिले। मौनी राय का किरदार मार्वल फ़िल्म के किरदार स्कारलेट विच जैसा लगता है, बस यहाँ पर उसे काले कपड़े पहनाकर लाल रंग की आँखें दे दी गई हैं। खलनायिका के इस किरदार के लिए सशक्त कलाकार की ज़रूरत थी। मैनू चढ़ गया, डांस का भूत और केसरिया गाना पहले ही काफ़ी पसंद किया जा रहा है। ऋषियों ने अस्त्र प्राप्त किए, उन अस्त्रों की पीढ़ी दर पीढ़ी रक्षा होती आई। वनरास्त्र, नंदी अस्त्र, अग्नि अस्त्र समेत सभी अस्त्रों का महाअस्त्र bhramastra, इसके तीन टुकड़े हो चुके हैं, जिसके अलग अलग रक्षक हैं। पर अब कोई भी उन टुकड़ों को पाकर शक्तिशाली bhramastra को फिर से जोड़ना चाहता है, पर वो टुकड़े जुड़ गए तो इस दुनिया के टुकड़े टुकड़े हो जाएँगे। दुनिया कैसे बचेगी, कौन बचाएगा, यही है bhramastra का पहला पार्ट शिवा। अमिताभ बच्चन की भारी आवाज़ से फ़िल्म खुलती है, उसके साथ चल रहे एनिमेशन के ज़रिए अपना मयार सेट कर देती है। फिर आता है शाहरुख खान का जाबड़ कैमियो। आपकी उम्मीद फ़िल्म से बढ़ जाती है, गजब माहौल बनता है। फ़िल्म हमारे अरमानों को चने से झाड़ पर चढ़ाती है, फिर एकदम से वक्त बदल देती है, जज्बात बदल देती है, गाना बजने लगता है, लव स्टोरी चलने लगती है, अरमान धाराशायी हो जाते हैं। इसके बाद बीच बीच में एक आध ग्रिपिंग सीक्वेंस आते हैं। इंटरवल के पहले फ़िल्म बहुत बोझिल हो जाती है, ज़बरदस्ती खींची हुई फ़िल्म लगने लगती है। हिंदी मसाला फ़िल्मों के वही पुराने क्लीशेस हैं। हिंदी मसाला फ़िल्मों के वही पुराने क्लीशेज हैं, वही लव स्टोरियाँ, बिना मतलब के गाने, पूरा स्वाद खराब हो जाता है। इंटरवल के बाद ऐसा लगता है कि कोई दूसरी ही फ़िल्म शुरू हो गई है। एक बार जो धुआंधार एक्शन शुरू होता है, फ़िल्म के क्लाइमैक्स तक रुकने का नाम ही नहीं लेता। सेकंड हाफ़ पहले से बहुत बेहतर है। हालाँकि एक फ़िल्म के दो हिस्सों में बांटकर नहीं देखना चाहिए, पर फ़िल्म बनी ही ऐसी है। मेकर्स ने फ़र्स्ट हाफ़ बिल्डअप में निकाल दिया है। फ़िल्म को कम से कम आधे घंटे छोटी किया जा सकता था। Bhramastra की रिलीज से पहले इसके वीएफएक्स पर खूब चर्चा हुई थी। फ़िल्म इस पर खरी भी उतरती है। वीएफएक्स को पूरे नंबर मिलते हैं। क्या बवाल वीएफएक्स है।
हर अस्त्र का अलग रंग, हर अस्त्र का अलग रूप, एनिमेशन भी शानदार हैं। इवन एंड क्रेडिट्स का एनिमेशन भी बढ़िया है। ज़्यादातर फिल्मों में हम देखते हैं कि ब्लैक स्क्रीन पर टेक्स्ट डालकर क्रेडिट बना दिए जाते हैं, पर यहाँ उन पर भी अलग से मेहनत की गई है। यानी विजुअल इफेक्ट के हर एक हिस्से पर खास ध्यान दिया गया है। छोटी छोटी डिटेलिंग पर काम किया गया है। डायरेक्टर आयन मुखर्जी ने जो प्रॉमिस किया था वह पूरा किया है। स्टोरी के लिहाज से फिल्म कमज़ोर है। एक सपाट कहानी है, उसमें बॉलीवुडिया टच डालने के लिए स्क्रीन प्ले के कई सारे पेज ढीले छूट गए हैं। चूँकि स्क्रीन प्ले खुद आयान ने लिखा है, उन्हें चाहिए था कि इसे और ज़्यादा रिफाइन करते। उन्होंने शायद फिल्म के टेक्निकल आस्पेक्ट पर ज़्यादा ध्यान दिया है, कहानी को उतना समय नहीं दिया। यह समय दिया है तो स्क्रीन प्ले को उतना बढ़िया ढंग से ढाल नहीं पाए। हुसैन दलाल ने डायलॉग लिखे हैं। वो इससे पहले ये जवानी है दीवानी, टू स्टूडेंट और कारवा सरीखी फिल्मों के डायलॉग लिख चुके हैं। उनके लिखे संवाद ही bhramastra का सबसे वीक पॉइंट है। बहुत प्रीची लगते हैं। जब आपने इंडियन माइथोलॉजी का मॉडर्नाइजेशन किया है तो डायलॉग इतने संस्कृतनिष्ठ और उर्दूदा रखने की क्या ज़रूरत थी। बेमतलब के कठिन शब्दों की कोई खास ज़रूरत नहीं थी। नॉर्मल भाषा होती तो ज़्यादा अच्छा होता। ऐसा लगता है किसी अवेंजर मूवी का हिंदी डब्ड वर्जन देख रहे हों। साथ ही कई संवादों का तो कोई मतलब ही नहीं है। एक जगह ईशा शिवा से कहती है, मुझे तुमसे प्यार है, तो शिवा कहता है, बोल दो फिर। तब ईशा कहती है, I love you. मतलब जब हिंदी में बोल दिया तो अंग्रेजी में बोलना दोबारा ज़रूरी था क्या? ऐसे ही एक डायलॉग है जिसमें शिवा कहता है, मैं अंधेरे की ताकत में नहीं, रोशनी की शक्ति में यकीन करता हूँ। ये तो वही हो गया ना, मुझे इश्क नहीं प्यार चाहिए। ताकत और शक्ति में क्या अंतर है जी। प्रीतम का म्यूजिक सही है। बैकग्राउंड म्यूजिक एक्शन सीक्वेंस में बढ़िया समा बांधता है। सिनेमेटोग्राफी मस्त है। एडिटिंग भी बढ़िया है। एक जगह पर जितनी बार गोली चलती है उतनी बार स्क्रीन पर हल्की सी आग के साथ स्क्रीन बैकआउट हो जाती है। बढ़िया एक्सपेरिमेंट है। शिवा के रूप में रणबीर कपूर ने ठीक से काम किया है। उन्होंने कोशिश की है कि ओवर एक्टिंग ना करे, उसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब भी रहे हैं। ईशा के रोल में आलिया कहीं कहीं पर ओवर एक्टिंग का शिकार हो गई हैं। गुरु जी के रोल में अमिताभ बच्चन ने बढ़िया काम किया है। उनकी आवाज़ इस फिल्म की जान है। शाहरुख खान भी जितनी देर स्क्रीन पर रहते हैं बांधे रखते हैं। नागार्जुन ने भी ठीक काम किया है। मौनी राय ने बेहतरीन काम किया है। उनको जुनून के रोल के बाद और फिल्में मिलेंगी। कुल मिलाकर फिल्म लिखाई के मामले में कमज़ोर है, टेक्निकल पार्ट मजबूत है। हाँ, इतना ज़रूर कहेंगे थिएटर एक्सपीरियंस वाली फिल्म है। बॉलीवुड को वेक अप सिड और ये जवानी है दीवानी जैसी कामयाब फिल्में देने वाले निर्देशक आयन मुखर्जी का 10 साल का सपना bhramastra आखिरकार साकार होकर अपनी मंजिल यानी सिनेमा स्क्रीन तक पहुँच गया है। आयन अपनी इस महत्वाकांक्षी माइथोलॉजिकल फैंटेसी एडवेंचर को 8 साल से गढ़ रहे थे। फिल्म की रिलीज से ठीक पहले उन्होंने बताया कि करीब दो दिन पहले तक वह इसे परफेक्ट बनाने यानी फाइनल टच देने में जुटे हुए थे। अब इतने साल की मेहनत के बाद अपने इस bhramastra पार्ट वन शिवा को आयान कितना धरातल बना पाए हैं, इस पर चर्चा तो बनती है, लेकिन उससे पहले उनकी इस मायने में तारीफ होनी चाहिए कि उन्होंने हिंदुस्तानी पौराणिक कथाओं को आधार बनाकर वीएफएक्स का शानदार विजुअल ट्रीट देने की कोशिश की है। bhramastra से फैंस, सिने प्रेमियों को, यहाँ तक कि बॉक्स ऑफिस को भी बहुत सी उम्मीदें हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि यह दर्शकों के लिए एक विजुअल ट्रीट की तरह है। यह आमतौर पर फैंटेसी फिल्मों से अब तक दूर ही रहे बॉलीवुड में निश्चित तौर पर एक नई पहल है। हालांकि कहीं ना कहीं विजुअल इफेक्ट पर ज़्यादा जोर देने के चक्कर में आयान फिल्म की कहानी को थोड़ा इग्नोर जरूर कर गए हैं। फिल्म की कहानी ऋषि मुनियों को वरदान के रूप में मिले अस्त्रों के देवता bhramastra की है, जिसकी रक्षा उसके रक्षकों यानी bhramastra की जिम्मेदारी है। इस bhramastra के तीन टुकड़े हैं जो bhramastra के अलग-अलग सदस्यों के पास सुरक्षित हैं। bhramastra के इन सदस्यों में वैज्ञानिक मोहन भार्गव यानी शाहरुख खान, कलाकार अनीस यानी नागार्जुन से लेकर मस्त मौला डीजे शिवा यानी रणबीर कपूर तक शामिल हैं। bhramastra का यह पहला भाग शिवा के सफर पर आधारित है, जिसे इस जर्नी में प्यार ईशा यानी आलिया भट्ट और गुरुजी यानी अमिताभ बच्चन के जरिए अपनी ताकत का अंदाजा होता है। दूसरी ओर अंधेरे के देवता को मानने वाली जुनून यानी मैनी राय bhramastra के तीनों टुकड़ों को किसी भी कीमत पर हासिल करना चाहती हैं। अब जुनून अपने मकसद में कामयाब हो पाती है या शिवा अपनी ताकत से उसे रोक लेता है, यही इस फिल्म का सार है। bhramastra फिल्म की कहानी आयन मुखर्जी ने ही लिखी है। कहानी में कहने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन स्क्रीन प्ले में जिस तरह से इसे पिरोया गया है वह कई बार कॉम्प्लिकेटेड यानी जटिल लगती है। फिल्म में bhramastra को पाने की लड़ाई तो दिखाई गई है, लेकिन bhramastra का उदय कैसे हुआ, इसके पीछे क्या उद्देश्य है, यह और ऐसे ही यह और ऐसे ही कई सवालों की गहराई से पड़ताल किए बिना ही फिल्म आगे बढ़ती है। फिल्म में bhramastra के अंशों की रक्षा करने वाले bhramastra अपने सुपर पावर से सिर्फ bhramastra को बचाने में जुटे रहते हैं। दुनिया, समाज, लोगों के प्रति उनका क्या योगदान है, उस पर कोई जोर नहीं दिया गया। कहानी में मुख्य किरदारों के अलावा आम जनता नजर ही नहीं आती। फिल्म में शिवा और ईशा की प्रेम कहानी भी एक अहम हिस्सा है, लेकिन ये प्रेम कहानी उतनी आकर्षक नहीं बन पाई। रणबीर और आलिया के बीच की केमिस्ट्री भी ज़्यादा प्रभावित नहीं करती। फिल्म की सबसे बड़ी कमज़ोर कड़ी साबित होती है हुसैन दलाल। फिल्म की सबसे बड़ी कमज़ोर कड़ी साबित होते हैं हुसैन दलाल। इन्होंने फिल्म के लिए डायलॉग्स लिखे हैं। फिल्म जितनी बड़ी, भव्य और आकर्षक है, इसके डायलॉग उतने ही साधारण हैं। पर फिल्म की तेज रफ्तार, शानदार वीएफएक्स, बढ़िया एक्शन सीन, प्रीतम के पहले हिट गाने हो चुके केसरिया, देवा देवा और इश्क का भूत जैसे गाने, बैकग्राउंड स्कोर, ये सब मिलाकर बहुत हद तक स्क्रीन प्ले की कमियों को दूर कर देते हैं। फिल्म बड़े पर्दे पर एक सिनेमाई अनुभव तो जगाती है। फिल्म में एक्टिंग की बात करें तो रणबीर कपूर ने अपने किरदार पूरी ईमानदारी से जिया है। यही बात नेगेटिव भूमिका निभाने वाले मैनी राय पर लागू होती है। हालांकि आलिया भट्ट अपनी प्रतिभा और कस से न्याय नहीं कर पाई। वह डायलॉग को सिर्फ बोलती हुई लगती हैं, ना कि महसूस करती हुई। अमिताभ बच्चन ने गुरु जी के अपने किरदार में परफेक्शन के साथ काम किया है। शाहरुख खान का कैमियो सरप्राइज पैकेज है, जबकि नंदी अस्त्र के रूप में नागार्जुन का राइटर डायरेक्शन आयन मुखर्जी पूरा इस्तेमाल नहीं कर पाए हैं।
कुल मिलाकर bhramastra पार्ट वन शिवा एक विजुअल ट्रीट की तरह है। सिनेमाई पर्दे पर एक शानदार विजुअल का अनुभव महसूस करना चाहते हैं, रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की रियल लाइफ जोड़ी को रियल लाइफ में साथ देखना चाहते हैं तो यह फिल्म आप जरूर देख सकते हैं। निर्देशक आयान मुखर्जी नौ सालों की मेहनत के बाद रणबीर कपूर और आलिया भट्ट स्टारर अपनी फिल्म bhramastra का निर्माण किया है। एक ऐसी फिल्म जिस पर भारी भरकम बजट लगा है, जो भारतीय दर्शकों को अस्त्र वस्त्र की दुनिया में ले जाती है। इस फिल्म की रिलीज से पहले ही बायकॉट bhramastra का काफ़ी शोरगुल हुआ है। वहीं दूसरी तरफ कई लोग ऐसे भी हैं जो इस फिल्म को सफल होने की दुआई कर रहे हैं, क्योंकि bhramastra की सफलता बेजान पड़े बॉलीवुड में जान फूंकने का काम करने वाली है। लेकिन क्या यह फिल्म ऐसा कर पाई? क्या bhramastra हिंदी सिनेमा के इस साल के बेहद बुरे अनुभव को पलट पाएगी? तो इसका जवाब है नहीं। आइए बताता हूँ ऐसा क्यों। किसी भी फिल्म की पहली और सबसे अहम ज़रूरत है कहानी, और सबसे पहले उसी पर बात भी होनी चाहिए। इस फिल्म की कहानी शिवा यानी रणबीर कपूर नाम के लड़के की है, जिसे सपने में कुछ बेहद अजीब चीज़ें दिखती हैं और वो इससे हैरान है। शिवा एक डीजे है और दशहरे पर हुए एक कंसर्ट में उसे एक लड़की दिखती है, जिसे देखकर वह दीवाना हो जाता है। शिवा को आग जला नहीं सकती और ये बात वो बचपन से जानता है। दरअसल ये शिवा bhramastra का एक सदस्य है और वह bhramastra को सुरक्षित रखना शिवा की जिम्मेदारी है। इस काम में उसकी गर्लफ्रेंड ईशा यानी आलिया भट्ट उसका पूरा साथ देती है। ऊपर जो कहानी मैंने आपको बताई वो bhramastra ट्रायोलॉजी यानी तीनों फिल्मों की सीरीज की पहली फिल्म की कहानी है। आपने कभी चिप्स का पैकेट खरीदा है? सोचिए उसका पैकेट दुनिया के सबसे खूबसूरत और शाइनिंग पेपर से बनाया गया हो, उसके साथ एक कोल्ड ड्रिंक भी फ्री में दी जाए। साथ ही दुकानदार इस चिप्स के पैकेट का टीवी पर ऐड देकर खूब प्रमोशन भी कर चुका हो और इतने हंगामे के बाद पूरी उम्मीद से जब आप वो पैकेट खरीद लाएं और घर आकर खोले तो उसमें बस हवा ही निकले, तो आपको कैसा लगेगा? बस bhramastra देखने के बाद वैसे ही फीलिंग आती है। एक फिल्म जिसके विजुअल्स कमाल के हैं, जिसमें शानदार एक्शन है, बीजीएम यानी बैकग्राउंड म्यूजिक खूब एक्साइटमेंट पैदा करता है, लेकिन किसी फिल्म की जो बैकग्राउंड म्यूजिक खूब एक्साइटमेंट पैदा करता है, लेकिन किसी भी फिल्म की जो सबसे अहम चीज़ है यानी कहानी, बस उसी में सारा कंप्रोमाइज़ किया गया है। अनाथ लड़का, उसका अनाथ बच्चों से प्यार, लंदन से आई खूबसूरत हसीना, ये सब कहानी के वो प्लाट हैं जिन्हें आपने हजारों बार अलग-अलग तरीके से देखा है। कोरोना काल में ओटीटी की वजह से दर्शक दुनिया भर के सिनेमा से रूबरू हुए। ऐसे में हम लाखों का बजट लगाकर दर्शकों को सालों पुरानी इतनी बोरिंग कहानी दिखाकर कैसे अच्छे रिजल्ट की उम्मीद कर सकते हैं। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट पहली बार पर्दे पर नजर आ रहे हैं। ऐसे में इन दोनों की स्क्रीन पर केमिस्ट्री देखने को दर्शक काफ़ी एक्साइटेड होंगे। पर दिक्कत यह है कि फिल्म के सबसे हल्के सीन ही इन दोनों के बीच के सीन हैं। अमिताभ बच्चन की एंट्री इंटरवल के बाद है और वह उतने ही असरदार हैं जितने होनी चाहिए। मौनी राय की यह डेब्यू फिल्म है और वो अपने किरदार में असरदार रही हैं। मौनी एक खौफनाक विलन बनी हैं और आप उनसे इस खौफ की उम्मीद कर सकते हैं। हालांकि उन्हें देखकर आपको बॉलीवुड की एक विलन जरूर याद आएगी, कौन सी वो खुद तय करिएगा। फिल्म शुरू होने के 15-20 मिनट तक आप कनेक्ट कहानी से जुड़ने की कोशिश करते रहते हैं। फिल्म की शुरुआत सालों बाद पर्दे पर नजर आ रहे शाहरुख खान से होती है, लेकिन ये पूरा सीक्वेंस ही कंफ्यूजिंग है।
शाहरुख का एक भी डायलॉग आपको सीटी मारने या ताली बजाने वाला नहीं लगता है। यह फ़िल्म नौ साल से बन रही है और निर्देशक आयन मुखर्जी ने कई बार इस बात का ज़िक्र भी किया है कि उन्होंने इस फ़िल्म पर काफ़ी मेहनत भी की है, पर लगता है कि उनकी सारी मेहनत तकनीक पर निकली और कहानी को वह नौ साल में अपडेट करना भूल ही गए। फ़िल्म का हर सीन प्रिडिक्टेबल है, कहीं भी आपको एडवेंचर या थ्रिलर महसूस नहीं होता। बस चारों तरफ़ आग ही आग, रंग बिरंगी रोशनी बस, गाने जो फ़िल्म के बिना सुनने में अच्छे लगते हैं, वह कहानी में हर बार रिकॉर्ड्स बनते नज़र आते हैं। bhramastra एक बड़े पर्दे के एक्सपीरियंस वाली हाई बजट फ़िल्म है, जिसमें खूब तामझाम है, बस आत्मा नहीं है। इस फ़िल्म को अगर आप देखना चाहते हैं तो पर्दे पर ही देखिएगा, लेकिन अब ये आपको तय करना है कि आप कैसे पर्दे पर देखना चाहते हैं। मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स का जवाब अब आयन मुखर्जी ने अस्त्रवर्ष रचकर bhramastra के ज़रिए देने की कोशिश की है। आयन के पास हॉलीवुड फ़िल्मों जितना बजट तो नहीं है, लेकिन बॉलीवुड में 410 करोड़ रुपए में फ़िल्म तीन भाग बनाने का मौका सभी को नहीं मिलता। आयान के प्रयास की सराहना की जा सकती है कि उन्होंने बॉलीवुड की तर्ज पर फ़िल्म बनाई है, कि उन्होंने बॉलीवुड की तर्ज पर फ़िल्म बनाई है। bhramastra अस्त्रों का अस्त्र है, इससे बड़ा कोई अस्त्र नहीं है और इसका वार कभी खाली नहीं जाता है। इस अस्त्र के इर्द गिर्द कहानी बुनी गई है। शिवा यानी रणबीर कपूर अनाथ है, पिता का उसे पता नहीं है और माँ तब चल बसी जब वह एक साल का था। आग उसे जलाती नहीं है क्यों, ये बात उसे भी नहीं पता है। उसे अजीब सपने भी दिखाई देते हैं। ईशा ने आलिया भट्ट को वह पहली बार देखते ही दिल दे बैठता है। एक वैज्ञानिक यानी शाहरुख खान की हत्या हो जाती है और यह घटना शिवा अपने सपने में देख लेता है। जुनून यानी मौनी राय और उसके साथी एक आर्टिस्ट यानी नागार्जुन की हत्या करना चाहते हैं और शिवा उसे बचाने के लिए वाराणसी जाता है। शिवा को ब्रह्मांश और bhramastra संबंधी कुछ बातें पता चलती हैं। अपने पिता और माँ के बारे में गुरुजी यानी अमिताभ बच्चन से कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती हैं। जुनून क्यों हत्या करना चाहती है, bhramastra से शिवा का क्या संबंध है, इसके जवाब फ़िल्म खत्म होने पर मिलते हैं। चूँकि यह फ़िल्म तीन भाग में है, इसलिए कई बातों को दूसरे और तीसरे भाग के लिए छोड़ा गया है। फ़िल्म की कहानी आयन मुखर्जी ने लिखी है। साफ नजर आता है कि उन्होंने एमसीयू फ़िल्मों से प्रेरणा ली है। कुछ किरदार और कुछ दृश्य भी आपको एमसीयू की याद दिलाएँगे। आयान ने किरदारों को पौराणिक और धार्मिक टच देते हुए कहानी को भारतीय बनाने की कोशिश की है और देसी सुपर हीरो का किरदार रचा है। कहानी बहुत अनोखी नहीं है। bhramastra के तीन टुकड़े हैं और इन तीन टुकड़ों को जुनून ढूंढ रही है। इस तरह की कहानियाँ कई हॉलीवुड मूवी में दिखाई जा चुकी हैं। फ़िल्म का स्क्रीन प्ले बहता हुआ नहीं है। फ़िल्म में जब वीएफएक्स इफेक्ट आते हैं तो यह हाईवे पर दौड़ती है, लेकिन जब रियल लाइफ सीन आते हैं तो कच्चे रास्ते पर उतर जाती है। शिवा और ईशा की मुलाकात और ईशा का शिवा को दिल दे बैठने वाली सीक्वेंस औसत दर्जे के हैं और समझ ही नहीं आता कि आखिर ईशा क्यों अचानक शिवा को चाहने लगती है।
ईशा के बारे में ज़्यादा जानकारी भी नहीं दी गई है और इनके रोमांटिक सीन कुछ ज़्यादा ही लंबे खींचे गए हैं। दूसरी ओर मौनी राय वाले सीन उम्दा बन पड़े हैं और शाहरुख खान मौनी की टक्कर भी देखने लायक है। शिवा को जब पता चलता है कि उसके पास अग्नि की ताकत है, वो सीक्वेंस भी अच्छे बन पड़े हैं। पहला हाफ़ बेहतर है। निर्देशक ने कहानी को दुर्गा पूजा, दशहरा और दीपावली वाले समय में सेट किया है। बैकड्रॉप में मनते त्यौहार के कारण हर फ्रेम बहुत खूबसूरत लगती है। इंटरवल भी इस खास जगह लाकर किया गया है। इंटरवल के बाद फ़िल्म में बोरिंग लम्हे हावी हो जाते हैं। शिवा का गुरु जी के आश्रम में जाना वाला सीक्वेंस बहुत ही लंबा खींचा गया है। यहाँ पर अमिताभ और रणबीर कपूर के सीन उबाऊ और लंबे हैं। क्लाइमैक्स में आयन मुखर्जी ने फ़िल्म वीएफएक्स के तकनीशियों के हवाले कर दी है और खुद दर्शक बन गए हैं। स्क्रीन प्ले की कमियाँ रह रहकर सतह पर आती रहती हैं। फ़िल्म की शुरुआत में शिवा के संवादों में टपोरीपन रहता है, जो बाद में एकदम गायब हो जाता है। ईशा के बारे में बहुत ही कम जानकारी दी गई है। सुपर शक्तियों से लैस कैरेक्टर्स बंदूक क्यों निकाल लेते हैं? bhramastra के टुकड़े बहुत ही साधारण लगते हैं। इनमें कुछ तो इफ़ेक्ट दिए जाने थे। निर्देशक के रूप में आयन ने फ़िल्म की गति को तेज रखा है और ड्रामे को विजुअल्स इफेक्ट से सजा कर पेश किया है। कहानी को इस तरह से पेश किया है कि दर्शकों को समझने में ज़्यादा परेशानी ना हो। बेहतर होता कि वे लेखक के रूप में कुछ अलग सोचते, क्योंकि कुछ किरदार और दृश्य हॉलीवुड मूवीज़ से उठा लिए गए हैं। फ़िल्म में एंटरटेनिंग दृश्यों की भी कमी है। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की जोड़ी बेहतरीन लगी है। दोनों ही कलाकारों ने उम्दा अभिनय किया है। अमिताभ बच्चन के सीन दमदार नहीं हैं। उनका लुक कुछ इस तरह का है कि वे बेहद थके लगे हैं। मौनी राय की अदाकारी ज़बरदस्त है। जब भी वे स्क्रीन पर आती हैं, छा जाती हैं। शाहरुख खान कैमियो में प्रभाव छोड़ते हैं। नागार्जुन फीके रहे हैं। डिम्पल कपाड़िया ने इस रोल के लिए हाँ क्यों कहा, समझ से परे है। फ़िल्म के दो हिट गीत केसरिया और देवा देवा बिग स्क्रीन पर देखने लायक हैं। इन्हें बहुत अच्छे से शूट किया गया है और निर्देशक ने फ़िल्म में बार बार इनका अच्छा उपयोग किया है। बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। टेक्निकल टीम का काम वर्ल्ड क्लास का है। कंप्यूटर ग्राफिक्स, वीएफएक्स और थ्री इफेक्ट्स कमाल के हैं। यदि आप फ़िल्म देखने के इच्छुक हैं तो इसे थ्री इफेक्ट्स में ही देखें। सिनेमेटोग्राफी कमाल की है। bhramastra का पहला पार्ट शिवा रिलीज़ हुआ है और दूसरा पार्ट देवा नाम से आएगा। पहला पार्ट बहुत ही प्रभावित नहीं करता है। उम्मीद की जानी चाहिए कि राइटिंग डिपार्टमेंट दूसरे भाग में कमियों को दूर करेगा। जब भी कोई प्रयोग करते हैं तो ऐसा ही होता है, या तो मूवी बहुत पसंद आएगी या फिर झटके से खारिज कर दी जाएगी। बहिष्कार ब्रिगेड और कोरोना व ओटीटी के शौक के चलते थिएटर से दर्शकों का मोह भंग, ये दोनों ही बड़ी वजह हैं कि bhramastra के लिए ये रिस्क और भी बढ़ गया है। मूवी देखकर बस एक ही बात शर्तिया कही जा सकती है कि ये उन बच्चों और किशोरों को तो पक्का पसंद आने वाली है जो एवेंजर्स या हैरी पॉटर जैसी मूवी के शौकीन हैं।
अगर आपने 2006 में आई विवेक ओबेरॉय और सनी देओल की मूवी नक्शा देखी हो तो आपको कहानी कुछ कुछ उसी लाइन पर लगेगी। नक्शा में दोनों हीरो महाभारत कालीन योद्धा कर्ण के कवच और कुंडल ढूंढते निकलते हैं। वही bhramastra में शिवा ने रणबीर कपूर का पिता देव bhramastra के पीछे पड़ा है। हालाँकि वह खुद किसी मूर्ति में कैद है, लेकिन उसकी शिष्या अंधेरे की रानी जुनून यानी मौनी राय तीन टुकड़ों में बटे bhramastra के टुकड़े ढूंढ रही है। bhramastra में है कई बड़े सितारे। bhramastra को बचाने में काम में जुटी है साइंटिस्ट की सीक्रेट सोसाइटी bhramastra, जिसके मुखिया हैं रघु गिरदेव यानी अमिताभ बच्चन, जिनमें से दो टुकड़े हैं। साइंटिस्ट मोहना भार्गव यानी शाहरुख खान, आर्टिस्ट अनीस यानी नागार्जुन के पास, और तीसरा है उसके पास जिसको पता ही नहीं है। एक आम डीजे शिवा यानी रणबीर कपूर, अनाथ शिवा को यह पता है कि अग्नि उससे जलाती नहीं, उसे जुनून का मोहन भार्गव पर अत्याचार भी दिखता है। तो वो अपनी प्रेमिका ईशा ने आलिया भट्ट के साथ अनीस को बचाने वाराणसी निकलता है। फिर उसे बचाकर तीनों उनके गुरुजी के bhramastra आश्रम से निकलते हैं। फिर कैसे शाहरुख खान और नागार्जुन दोनों को मौनी राय मौत की नींद सुलाती है, कैसे शिवा के अग्नि अस्त्र की ताकत वापस आती है, कैसे शिवा के माँ बाप का रिश्ता bhramastra से निकलता है और कैसे तीनों टुकड़े आपस में मिलने के बावजूद bhramastra धरती का विनाश नहीं करता, ये मूवी में दिखाया गया है। चूँकि मूवी तीन हिस्सों में है, सो एक ही हिस्से के आधार पर मूवी की कहानी को एकदम से खारिज नहीं किया जा सकता, लेकिन बाहुबली के मुकाबले कमज़ोर है। इतना तय है म्यूजिक और गानों पर लाख मेहनत के बावजूद तो बाहुबली के स्तर पर नहीं पहुँचे हैं। इसकी खासियत भी स्पेशल इफेक्ट है, लेकिन वो एवेंजर फिल्मों की तरह के ज़्यादा लगते हैं, ना कि बाहुबली जैसे। इमोशन के स्तर पर भी मूवी बाहुबली के मुकाबले कमतर है। हालाँकि कोशिश पूरी हुई है कि रणबीर आलिया की मोहब्बत को काफ़ी इमोशनल रखा जाए, लेकिन दर्शकों को यह पचता नहीं है कि एक मुलाकात में कोई इतना इमोशनल कैसे हो जाए। दर्शकों को यह भी शायद ही हजम हो कि मौनी राय जैसी विलन के आगे अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, नागार्जुन, रणबीर कपूर सब फेल हो जाएं। हालाँकि डायरेक्टर अपनी एक मंशा में तो कामयाब होता दिख रहा है। विदेशी एवेंजर्स वाली मूवी को आगे हिंदी की मूवीज़ के स्पेशल इफेक्ट का मजाक उड़ाने वाले बच्चे इसको पसंद करेंगे। शायद तभी आयन ने विलन्स के नाम जुनून, जोश आदि रखे हैं, जबकि ऐसे नाम आपको कम से कम हिंदू माइथोलॉजी या हिंदू इतिहास में ही मिलेंगे। बावजूद इसके मूवी 10 साल से बन रही है। इतने सारे सितारे जोड़े गए हैं, एक अनुमान है कि 400 करोड़ की लागत आई है, सो हर फ्रेम में आपको मेहनत तो दिखेगी। सभी बड़े सितारों ने जमकर मेहनत की है। मौनी राय और सौरभ गुर्जर जैसे लाखों लोगों के बीच अपना हुनर दिखाने का मौका मिला है। भले ही मूवी ने एडवांस बुकिंग में 14 करोड़ कमा लिए हों, लेकिन उसके लिए लागत निकालना आसान काम, वो भी थिएटर से दूरी के दौर में। लेकिन ये भी सही है कि इस मूवी पर बहुतों का दांव या उम्मीदें लगी हैं। शादी के फौरन बाद आलिया रणबीर की जोड़ी का आना किसी दौर में बड़ा फायदेमंद होता, लेकिन दोनों को फूड शो में बीफ को लेकर दिया गया बयान कतई रास नहीं आया है। ऐसे में लगता है कि इस मूवी को बस बच्चे ही बचा सकते हैं। जब किसी फिल्म की रिलीज से पहले उसके वीएफएक्स के ही ज़्यादा चर्चे हो तो आपकी उम्मीदें बढ़ जाती हैं। bhramastra के साथ ऐसा ही हुआ। हर जगह फिल्म से जुड़े लोगों ने बोला कि इसे बनाने में बहुत साल लगे, ग्राफिक्स पर बहुत काम हुआ। ऐसे ग्राफिक्स देखे नहीं होंगे, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? इस फ़िल्म के ग्राफिक्स फ़िल्म की जान है। आपको कुछ ऐसा दिखता है जो पर्दे पर पहले कभी नहीं दिखा, लेकिन ऐसा बीच बीच में होता है। कई बार तो इतनी आग दिखती है कि लगता है, भाई फ़िल्म ही फूक दोगे क्या? लेकिन फिर कुछ ऐसा नज़र आता है कि आप चौंक जाते हैं। फ़िल्म को बनाने में जितनी मेहनत की गई है, वो कहीं ना कहीं नज़र आती है। ये कहानी है रणबीर कपूर यानी शिवा की, जिसे आग जलाती नहीं है। उसे सपने में कुछ अजीब सी चीज़ें दिखती हैं और फिर पता चलता है कि bhramastra है जो तीन हिस्से में बटा है और उसे उनको जोड़ना है और ना जाने क्या करना है और वो क्या करता है, सच में यही कहानी है जो समझ नहीं आती। आपको कई बार पता नहीं चलता कि ये कौन सा अस्त्र कहाँ से आया और कहाँ चला गया और कई बार आपको बोरियत अस्त्र भी आकर लगता है, कंफ्यूजन अस्त्र भी मिलता है। एक सीन में आलिया रणबीर से कहती है कि कौन हो तुम, फिर रणबीर कहते हैं क्या हो तुम। आपको भी इस फ़िल्म के दौरान कई बार ऐसा लगता है कि फ़िल्म की कहानी और स्क्रीन प्ले पर और मेहनत करने की ज़रूरत थी। रणबीर कपूर ठीक लगे हैं, इससे बेहतर वो पहले भी काम कर चुके हैं। आलिया भट्ट अच्छी लगी हैं, उनकी एक्टिंग भी कमाल की है। अमिताभ बच्चन सबसे ज़्यादा इम्प्रेस करते हैं। अमिताभ बच्चन का हेयर स्टाइल बहुत कूल लगता है। नागार्जुन अच्छे लगे हैं। मौनी राय ने विलन का काम अच्छे से किया है। अमिताभ बच्चन और रणबीर कपूर के आगे भी वह मजबूती से टिकी हैं। फ़िल्म का फ़र्स्ट हाफ़ ठीक है, लेकिन सेकंड हाफ़ खिंचा हुआ लगता है। फ़िल्म को छोटा किया जा सकता था और अगर ऐसा होता तो फ़िल्म बेहतर लगती। फ़िल्म ग्रैंड है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन फ़िल्म आपको पूरी तरह से बाँध नहीं पाती। फ़िल्म में कुछ नया करने की कोशिश की गई है और इसके लिए आयन मुखर्जी की तारीफ़ होनी चाहिए, क्योंकि हम अक्सर कहते हैं कि बॉलीवुड वाले कुछ नया क्यों नहीं करते। यहाँ कुछ नया तो किया है, लेकिन इसे और बेहतर तरीके से करने की ज़रूरत थी। यह फ़िल्म अपने ग्राफिक्स की वजह से बच्चों को काफ़ी पसंद आ सकती है और वीएफएक्स के शौकीन को भा सकती है। कुल मिलाकर अगर कुछ शानदार विजुअल्स और वीएफएक्स देखना चाहते हैं और रणबीर, आलिया और अमिताभ बच्चन के फ़ैन हैं तो आप ये फ़िल्म देख सकते हैं। मार्वल स्टूडियोज का या सिनेमा कहे या हैरी पॉटर सीरीज व Lord of the Rings series की फ़िल्में, इन सब के असर से बीते दो ढाई दशकों में जवान हुई दर्शकों की ऐसी पूरी एक पीढ़ी तैयार हो चुकी है जिसने दादी नानी से सुनी अपनी देसी कहानियों को ऐसे ही भव्य तरीके से पर्दे पर दिखाए जाने की हिंदी फ़िल्म निर्माताओं से आस लगा रखी है। ताज्जुब की बात यह है कि फ़िल्में बनाने की तकनीक से इतना उन्नत होने के बाद भी किसी हिंदी फिल्मकार का ध्यान अब इस तरफ़ गया ही नहीं है। भारतीय दंत कथाओं में पौराणिक कथाओं की तमाम कहानियाँ मुख्य कहानियों की क्षेपक कथाओं के रूप में आती हैं। ऐसी एक क्षेपक कथा सरीखी आयन मुखर्जी की 11 साल पहले सोची गई थी। फ़िल्म bhramastra तीन हिस्सों में बनना प्रस्तावित है। इस कहानी का पहला हिस्सा आयान ने फ़िल्म bhramastra पार्ट वन शिवा के रूप में बनाया है। इसकी अगली कड़ी फ़िल्म bhramastra पार्ट टू देवा की घोषणा भी फ़िल्म के क्लाइमैक्स में की है और जिस मोड़ पर आकर यह कहानी रुकती है वहाँ इसके दूसरे भाग को देखने की दिलचस्पी दर्शकों में बनती रहती है। हिंदू धर्म की पौराणिक कथाओं में bhramastra एक अस्त्र है जो चलाए जाने के बाद कभी चूकता नहीं है।
यहाँ त्रेता युग की महागाथा कहती रामचरित मानस पढ़ने वालों को याद आएगा दोहा, ब्रह्म अस्त्र तेहि सांधा कपिमन कीन विचार, जो ना ब्रह्म सर मानव महिमा मिटे अपार। फिर द्वापर में हुए महाभारत के युद्ध में भी इसका प्रयोग हुआ है। ये एक ऐसा अस्त्र है जो अचूक है, इसका प्रयोग बार बार हो सकता है और जब भी इसका प्रयोग होता है तो यह खाली नहीं लौटता। कुछ खुद इसके सामने नामस्तक होकर पास में बन जाते हैं और कुछ को निशाने से हटाकर bhramastra की दिशा भी बदल दी जाती है। आयन मुखर्जी का bhramastra फिल्मी है। इसकी कथा वर्तमान, अतीत और भविष्य में चलती है। कहानी का सिरा आयन सनातन काल से पकड़ते हैं और bhramastra की उत्पत्ति से लेकर इसके रखवालों का गुप्त समुदाय बनाते हुए वर्तमान में वहां आते हैं, जहां धर्म और विज्ञान का मोल होता है। वैज्ञानिक मोहन के रूप में अंधेरे की रानी मोहन से कुछ रहस्य पता करती है और इसकी खोज के बीच से निकालती है शिवा और ईशा की प्रेम कहानी। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट हिंदी सिनेमा के हाल के दिनों में सबसे चर्चित प्रेमी युगलों में से एक रहे हैं। दोनों के बीच प्रेम की जो लो इस फिल्म की शूटिंग के दौरान जगी, इसकी झलक इस फिल्म में मिलती है। अगर आपने अमिताभ बच्चन, रेखा, धर्मेंद्र, हेमा मालिनी की फिल्में देखी हैं तो आपको कैमरे के सामने दोनों के चेहरे पर एक अलग नूर दिखता है। ये तेज प्रेम का है। रणबीर कपूर और आलिया के चेहरे पर भी ये नूर इस फिल्म में नजर आता है। और संयोग एक ये भी है कि फिल्म के क्लाइमैक्स में प्रेम की शक्ति को किसी भी लौकिक या अलौकिक शक्ति से बड़ा बताने की व्याख्या भी है। प्रेम की इसी शक्ति को bhramastra पार्ट टू देवा आगे बढ़ाने वाली है। bhramastra पार्ट वन शिवा हिंदी सिनेमा का वह मौका है जिसको अगर बहिष्कारों और घोर निंदकों से बचाया जा सका तो यह वर्तमान मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स सरीखा एक अस्त व्यस्त हिंदी सिनेमा में रह सकती है। फिल्म पूरी तरह से खरी नहीं है, लेकिन अगर मनोरंजन के हिसाब से देखें तो पृथ्वीराज या शमशेरा की तरह खोटी भी नहीं है। bhramastra पार्ट वन शिवा एक तरह से देखा जाए तो सनातन संस्कृतियों और परंपराओं से भागती युवा पीढ़ी को वापस उनकी धुरी की तरफ लाने की अच्छी कोशिश है। आमतौर पर जब फिल्मों में पैर छूने की प्रक्रिया घुटनों से नीचे खिसकने में हाफ जाती है, यहाँ कहानी का नायक कम से कम दो बार अपने वरिष्ठों के चरण बाकायदा पैर के अंगूठों तक जाकर छूता है। फिल्म की उत्सव धर्मिता का एक अलग रंग है। दशहरा से दिवाली के बीच के रंगों, प्रकाशों और उत्साहों की झलक फिल्म में दिखती है। फिल्म अपना एक अलग संसार भी मौजूद संसार के बीच से धीरे धीरे रचने की कोशिश करती है। कहानी दिल्ली से वाराणसी होते हुए हिमाचल प्रदेश जाती है और इस दौरान कार पर हुए एक हमले की पूरी सीक्वेंस काफ़ी रोमांचकारी है। फिल्म में अमिताभ बच्चन का इस्तेमाल उनके आभा मंडल के लिए किया गया है, जबकि मौनी राय अपने षड्यंत्रों और हिंसक इरादों में असर छोड़ने में सफल रही हैं। एक फिल्म करते समय प्यार कर बैठे रणबीर कपूर और आलिया भट्ट को पहली बार पर्दे पर देखना असल जिंदगी के प्रेमियों को खूब भाने ही वाला है। फिल्म शाहरुख खान के प्रशंसकों के भी दिल को छू जाती है। अपनी दूरबीन से तारे निहारते वैज्ञानिक मोहन के घर में bhramastra के पहले हिस्से की खोज में हुए हमले का पूरा सीक्वेंस दर्शक को बांध कर रखता है। वन राष्ट्र से नंदी अस्त्र तक सामने की यात्रा में गद भी आती है। वन राष्ट्र से नंदी अस्त्र तक आने की यात्रा में गद भी आती है और रोमांच भी। bhramastra पार्ट वन शिवा धीमी पड़नी वहाँ से शुरू होती है जहाँ कहानी में एक ऐसा आश्रम आता है जिसके बाहर भी आश्रम लिखा होता है। ऐसी गलतियाँ फ़िल्म में ढेर सारी हैं, जिसमें दर्शकों को कुछ स्पष्ट सी बातें या तो नेपथ्य में चलती आवाज़ या फिर पर्दे पर कुछ ना कुछ दिखाकर बताने की कोशिश की जाती है, जिसकी फ़िल्म में ज़रूरत है नहीं। सिनेमा में बहुत बताना भी बहुत अच्छा नहीं होता। निर्देशक के तौर पर आयन मुखर्जी ने एक ऐसी फ़िल्म बनाने की कोशिश की है, जिसे हिंदी सिनेमा के दिग्गज भी इस दौर में बनाने की हिम्मत नहीं कर पाए। मूल पौराणिक कथाओं पर फ़िल्में खूब बनी हैं, लेकिन पौराणिक परिदृश्यों में काल्पनिक कथाएँ गढ़ने के एक अलग ही प्रयोग है। आयन मुखर्जी हिंदी में अपना नाम आयन मुखर्जी लिखते हैं। अंग्रेज़ी में लिखे अपने नाम की वर्तनी के हिसाब से फ़िल्म देखकर यह भी पता चलता है कि पौराणिक कथाओं, कॉमिक्स की दुनिया भी उनकी अंग्रेज़ी की तरह रही है। फतांसी सिनेमा के संदर्भ बिंदु भी वह अंग्रेज़ी फ़िल्मों से ही लेते रहे हैं। फ़िल्म में उनकी कोशिश से कहानी में उनका विश्वास और एक सुदास्य कार्य को पूरा करके फ़िल्म को पर्दे पर पहुँचाने का उनका हौसला काबिल तारीफ़ है। लेकिन अगर उन्हें इस फ़िल्म की दूसरी कड़ी बनानी है तो उन्हें अपनी टीम के कील कांटे दुरुस्त करने होंगे। अपनी शक्ति का भान होने पर शिवा का गाना तांडव स्तोत्र से कम नहीं होना चाहिए था और ऐसा हिंदी गीत लिखने की कम से कम अमिताभ भट्टाचार्य से सामर्थ्य नहीं है। वह भी धीरे धीरे जावेद अख्तर हो चले हैं। उर्दू के कुल जमा 120 शब्दों में उनके सारे गाने हैं। फ़िल्म के संवाद भी कहानी के वज़न को बढ़ाने में मदद नहीं करते हैं। bhramastra पार्ट वन शिवा की कमज़ोर कड़ियाँ इसके संवाद के अलावा इसका संपादन भी है। फ़िल्म के शुरुआती हिस्से में रणबीर कपूर और उनके दोस्तों के बीच होने वाली बातचीत बहुत मुंबईया है। ऐसी हिंदी अब हिंदी भाषी दर्शकों को भी अच्छी नहीं लगती। फ़िल्म में शिवा की पृष्ठभूमि से फ़िल्म का भविष्य तय किया गया है, लेकिन ईशा कौन है, उसका पृष्ठभूमि क्या है, इसके बारे में बस इतना पता चलता है कि वह अमीर है और उसका अमीर होना बनावटी नहीं है। फ़िल्म का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है, लेकिन फ़िल्म का गीत संगीत फ़िल्म के कथ्य के हिसाब से काफ़ी कमज़ोर है। Film Brahmastra part one Shiva उन दर्शकों को खास पसंद आ सकती है जो मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स जैसा कुछ हिंदी में देखने की ख्वाहिश अरसे लिए बैठे हैं। 2014 में अनाउंस हुआ कि आयन मुखर्जी अपना शाहकार बनाने की तैयारी में लग रहे हैं। आयन मुखर्जी एक ऐसा नाम है जो काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स के साथ जुड़ रहा है। मसलन और स्वदेश के असिस्टेंट डायरेक्टर और बेकअप सिड के डायरेक्टर थे। ये दो नाम अपने आप में बहुत मज़बूत हैं और आयान के सीवी की रीढ़ बनते हैं। ऐसे में जब आपको इतने बड़े लेवल की एक फ़िल्म का सपना दिखाया जाए तो हर बीतते दिन के साथ इंतज़ार की तीव्रता बढ़ती जाती है। ये इंतज़ार एक बुखार सा बढ़ता है, जो शरीर को लगातार तपाता ही रहता है। लेकिन फिर आप उसे बड़े से अंधेरे से भरे हाल में गद्दीदार कुर्सी पर बैठते हैं और तीन घंटे बाद अपने नए पाए उस ताप से बस कुछ भस्म कर देना चाहते हैं। bhramastra भी ऐसी ही गत की है। कहानी क्या है? एक लड़का है शिव, उसे पता नहीं है कि वो हीरो है, लेकिन वो है दशहरा और दीपावली के बीच हुई कुछ घटनाओं के चलते उसे खुद पर शक होता है। उसे लगता है कि उसके साथ कुछ लोचा है। आगे आगे कहानी क्लियर होती है और मालूम चलता है कि भाई के पास कुछ शक्तियाँ हैं जो उसे योद्धा बना सकती हैं। युद्ध किसके खिलाफ होगा? युद्ध होगा एक बलशाली नेगेटिव कैरेक्टर के खिलाफ, जिसके नौकर दुनिया में घूम घूम bhramastra को हासिल करने की जुगत भिड़ा रहे हैं। bhramastra तीन हिस्सों में बटा हुआ है और उन नौकरों को उसे एक जगह लाकर जोड़ना है। इसी हिस्सों में बटे bhramastra को हासिल करने और उसकी रक्षा करने की कहानी है bhramastra की यह पहली किस्त। bhramastra के पहले चैप्टर में शिव मुख्य कैरेक्टर है। शिव का रोल रणवीर ने किया है। उनके साथ आलिया भट्ट हैं जो ईशा का रोल कर रही हैं। गुरु रघु के रूप में अमिताभ बच्चन हैं। शाहरुख खान और नागार्जुन के छोटे छोटे रोल हैं लेकिन अहम रोल हैं। शाहरुख खान का नाम और काम का स्वदेश से बड़ा कनेक्शन भी है। इसके अलावा मौनी राय और सौरभ गुर्जर पूरी फिल्म में दिखते हैं। दोनों एंटी हीरो कैरेक्टर हैं और आप पूरी फिल्म में किसी भी समय पर इनका पक्ष नहीं लेते देखेंगे। इसके अलावा तीन जगहों पर डिम्पल कपाड़िया भी दिखाई गई हैं। मामला ठीक नहीं है। पहले दस मिनट में समा बंधा, उसके बाद फिल्म की कहानी वो टेढ़ी डंडी वाला रॉकेट बन गई जो जिसके छप्पर में जा घुसे। भगवान भी ना बता पाए पहले दस मिनट में क्या हुआ। ये इसलिए नहीं बताया जा रहा क्योंकि स्पॉइलर की श्रेणी में आ आ जाएगा। सोचिए कि आप एक थाली लेकर बैठे हैं जिसमें बढ़िया मुलायम पकौड़ी वाली कड़ी और चावल रखा है और उस पर तबीयत से देसी घी छोड़ा गया है। आप दनादन उसे समेटने में लगे हैं, लेकिन हर दो या तीन कौर के बाद कोई बार बार आकर आपके सामने से थाली हटा रहा है और कोल्ड काफ़ी रखे दे रहा है। आपको आगे कड़ी चावल खाने के लिए कोल्ड काफ़ी पीना ज़रूरी है। bhramastra की असल सुपर हीरो वाली कहानी वही कड़ी चावल है जिसकी थाली बार बार खींची जा रही है और आपको मजबूरन शिवा ईश की लव स्टोरी रूपी कोल्ड काफ़ी सिकुड़नी पड़ रही है। फिल्म की शुरुआत थ्रिलिंग है और आप एक अच्छी फास्ट पेस वाली सुपर हीरो कहानी की अपेक्षा करने लग जाते हैं, लेकिन फिर प्रेम कथा शुरू होती है और डांस होने लगता है। ऐसा डांस जिसमें भूटान की जनसंख्या जितनी जनता हीरो के पीछे नाचती दिखती है। हीरो को हीरो के रूप में स्थापित करने के क्रम में इतनी ज़्यादा मेहनत कर दी गई है कि दशहरा के पंडाल की साज सज्जा, भीड़, म्यूजिक और एम्बियंस देखकर कोल्ड प्ले, एड शीरन वगैरह शर्मिंदा हो जाएं। और ये समस्या पूरी फिल्म में रही है। कहानी ऐसे हाईवे पर चलते दिखती है जिस पर 10 किलोमीटर बाद टोल नाका आ जाता है और आपके पास दाम चुकाने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं होता। ये दाम आप भयानक क्रिज, डायलॉग्स, अटपटी बातें, गैर जरूरी सिचुएशन और गाने झेलकर चुकाते हैं। कहना गलत ना होगा कि फिल्म में असल काम की चीज़ महज 30 से 35 प्रतिशत है, बाकी सब आप भूल जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिल्म अंत में समझाती है कि प्रेम से बड़ी ताकत इस दुनिया में और कोई है ही नहीं, लेकिन वहाँ तक पहुँचने के क्रम में जिस टॉर्चर से गुजरना पड़ता है वो अमानवीय है। शिवा और ईश की प्रेम कथा सहज नहीं है, बल्कि हम पर थोपी गई है।
और इसके लिए आयन मुखर्जी के सबसे ज़्यादा नंबर काटे जाने चाहिए। फ़िल्म के संवाद हुसैन दलाल ने लिखे हैं। बेहद दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि डायलॉग ओझल हैं। फिर वो चाहे सुबह का लाइट एक ऐसी रोशनी है जो कहना हो या ईशा का अलग अलग मौके पर कौन हो तुम पूछना हो, आप पाएँगे कि बगैर कोई एक्स्ट्रा कोशिश किए कई मौक़ों पर आपका हाथ खुद ब खुद माथा पीट लेता है। अव्वल तो रणबीर और आलिया को जिस तरह से मिलते हुए उनकी दोस्ती बढ़ते हुए दिखाया गया है, अपचनीय है। दूसरा, उस सिचुएशन के साथ तुम अमीर हो, मैं गरीब और भरोसा करना आता है और मेरे बिना तुम ठीक से रह लोगे, टाइप डायलॉग कतई नहीं जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे कोई खिलाड़ी खड़ाऊँ पहनकर फुटबॉल खेलने उतर गया हो और कई जगहों पर विलन और हीरो के बीच की बातचीत बेहद बचकानी लगने लगती है। जैसा कि बताया गया है कि फ़िल्म के गाने कहानी पर ब्रेक लगाते हैं। कुछ फिल्मकार हैं जो उस बीमारी से निकल रहे हैं, जहाँ हीरो हीरोइन को गाने में अनिवार्य रूप से नाचना होता ही है। उन्होंने गाने रखे हैं, लेकिन कहानी उन्हें सीढ़ी बनाकर आगे बढ़ाती है। लेकिन धर्मा और यशराज बैनर जैसे अभी भी पुरातन पद्धति को छाती से चिपकाए हुए हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि जब आयरन मैन की गोद में लेटा स्पाइडर मैन मर रहा हो तो पीछे उदित नारायण की आवाज़ में मुसाफिर जाने वाले नहीं फिर आने वाले बजने लगे? नहीं ना, लेकिन bhramastra में जब दुनिया नष्ट हो रही थी, अरिजीत सिंह की आवाज़ में केसरिया का एक वर्जन चल रहा होता है। लेकिन हाँ, गाने में इतर बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा है, जिसके पीछे अंग्रेजी कंपोजर साइमन फ्रैंकलिन का हाथ है। जहाँ जहाँ मौका बन पाया, रोमांच पैदा करने में बैकग्राउंड म्यूजिक ने अच्छा काम किया है। इन सब के सिवा विजुअल इफेक्ट का काम अच्छा है। हिंदी फिल्मों में इक्का दुक्का फिल्मों को छोड़ दे तो जिनमें ग्राफिक्स की गुंजाइश ना के बराबर रही, अब तक का सबसे अच्छा ग्राफिक्स देखने को मिलता है। इसके विजुअल इफेक्ट पर डी एन ई जी नाम की कंपनी ने काम किया है, जिसने फिल्म ड्यून को ऑस्कर भी दिलाया था। bhramastra अस्त्र वस्त्र की पहली किस्त है, लेकिन इसने निराश किया। फिल्म में कुछ भी ऐसा नहीं है जो जनता ने पहले देखा ना हो। ऐसे कैरेक्टर्स, ऐसी कहानियाँ, ऐसी परिस्थितियाँ, ऐसे एक्शन सीक्वेंस आदि ओटीटी पर खपने वाली जनता सालों से देखते आ रही है। bhramastra में जो देखने को मिलता है वो आप पहले ही हैरी पॉटर, मार्वल और डीसी सीरीज में देख चुके हैं। इस पर बात करने पर जाएं तो लंबी लिस्ट बन सकती है। नए के नाम पर बस हिंदी पौराणिक नाम आ गए हैं, यानी नए पैकेज में वही पुरानी चीज़ पैक कर दी गई है। ट्रीट वाला हिस्सा बेहद कमज़ोर है। ट्रीटमेंट वाला हिस्सा बेहद कमज़ोर है, लेकिन शोरूम को जगमग बनाए रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की मोस्ट वांटेड फिल्म bhramastra बड़े पर्दे पर रिलीज हो चुकी है। इस मल्टी स्टारर मूवी का दर्शकों को बेसब्री से इंतजार था। माना जा रहा है कि साल 2022 में बॉलीवुड में जिस तरह से एक के बाद एक फिल्में पिट रही हैं, bhramastra इस सूखे को ख़त्म कर सकता है। इस मूवी को बनाने में जहां 10 साल के करीब वक्त लगा है, वहीं इस पर 410 करोड़ रुपए खर्चा हुए हैं। फिल्म का क्रेज ऐसा है कि पहले ही दिन करीब 3.5 लाख टिकटों की एडवांस बुकिंग हो गई है। यह ट्रेंड अभी बना हुआ है। फ़िलहाल वही अब bhramastra को लेकर रिव्यू भी सामने आने लगे हैं। फ़िल्म समीक्षकों की इस पर मिली जुली प्रतिक्रिया है। बॉलीवुड से जुड़ी वेबसाइट पिंक विला ने इस मूवी को पाँच में से चार स्टार दिए हैं। रिव्यू में कहा गया कि bhramastra महत्वाकांक्षा का एक क्लासिकल उदाहरण है। अयान मुखर्जी निर्देशित यह फ़िल्म आकांक्षा और कल्पना को इस संयोजन को बड़े पर्दे पर जीवंत करती है। कुल मिलाकर फ़िल्म देखना एक सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है। ज़्यादातर समय दर्शक फ़िल्म के एक एलिमेंट को दूसरे पर पसंद करते हैं। बॉलीवुड बेस्ड ही अन्य वेबसाइट कोई मोई ने भी इसे पाँच में से चार स्टार दिए हैं। रिव्यू में कहा गया कि अयान मुखर्जी ने कहानी की तुलना में पटकथा पर अधिक ध्यान केंद्रित किया है, क्योंकि हर फ्रेम पर एक पेंटिंग है। फ़िल्म निर्माताओं ने हर सीन में भव्यता को बनाए रखना सुनिश्चित किया है। फ़िल्म में बहुत कुछ है, जिसका अंदाज़ा दर्शक लगा सकते हैं, फिर भी इसे देखने में मज़ा आएगा। इसकी वजह यह है कि आप यह नहीं जान सकते कि इसे आपके सामने किस तरह से पेश किया जाने वाला है। इस फ़िल्म की कहानी है शिवा यानी रणबीर कपूर नाम के लड़के की, जिसके सपने में कुछ बेहद अजीब चीज़ें दिखती हैं। सोशल मीडिया पर अलग अलग चल रहे रिव्यू और अलग अलग समीक्षकों के रिव्यू हालाँकि कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। इनमें से फ़िल्म को एक स्टार से ढाई स्टार दिए गए हैं। मीडिया रिव्यू देखें तो फ़िल्म अपनी लागत निकाल सकती है। वैसे कुछ रिव्यू इस फ़िल्म को बकवास भी बता रहे हैं। फ़िल्म के लिए पहले दिन की एडवांस बुकिंग को लेकर तगड़ी रिपोर्ट आ रही है। बॉलीवुड से जुड़ी कुछ वेबसाइट के अनुसार पहले दिन के लिए अब तक 3.5 लाख के करीब टिकट बिक चुके हैं। पहले दिन यह बॉक्स ऑफ़िस पर 25 से 28 करोड़ की कमाई कर सकती है। एडवांस बुकिंग का ट्रेंड मज़बूत है। वैसे भी करीब 400 करोड़ के बजट में बनी इस फ़िल्म को लेकर ट्रेंड पंडितों में हलचल मची हुई है। इस साल अब तक बॉलीवुड में बनी करीब 25 फ़िल्में पर्दे पर रिलीज़ हुई हैं। इनमें से 21 तो फ्लॉप की कैटेगरी में हैं। लाल सिंह चड्ढा, पृथ्वीराज, रक्षाबंधन और शमशेरा जैसी हाइप वाली फ़िल्में भी इस साल बुरी तरह से फ्लॉप हुई। यहाँ तक कि संजय लीला भंसाली की फ़िल्म गंगूबाई भी एवरेज फ़िल्मों में ही शामिल हो पाई। हिट फ़िल्मों में कश्मीर फाइल्स और भूल भुलैया जैसी फ़िल्में रही हैं। वहीं दक्षिण भारत की हिंदी में डब की गई फ़िल्में सभी हिट हुई हैं। तमाम बाधाओं से गुजरते हुए अयान मुखर्जी द्वारा लिखित और निर्देशित film bhramastra part one Shiva सिनेमाघरों में रिलीज़ हो गई है। करीब दस साल से इस फ़िल्म पर काम कर रहे अयान ने इसे तीन हिस्सों में बनाने की बात कही है। इसका पहला पार्ट नाम के अनुरूप शिवा की कहानी है। अयान ने अपने इंटरव्यू में कहा था कि यह फ़िल्म भारतीय पौराणिक कहानियों से प्रेरित है, जिसे आधुनिक दुनिया में आधुनिक किरदारों के साथ सेट किया गया है। यह प्राचीन शास्त्रों में वर्णित अस्त्रों की काल्पनिक कहानी पर आधारित है। कहानी यूँ है कि हिमालय में घोर तपस्या करने वाले ऋषि मुनियों को वरदान स्वरूप ब्रह्मा शक्ति अर्जित होती है। जब यह धरती से टकराई तो बाकी अस्त्रों का जन्म हुआ। यह अस्त्र हैं अग्नि अस्त्र, जल अस्त्र, वानर अस्त्र। इसमें महाअस्त्र bhramastra होता है। उसकी रक्षा करने वाले bhramastra कहलाए। कहानी का आरंभ में मुंबई में असुर सरीखी जुनून यानी मैनी राय और उसके दो साथी प्रतिष्ठित वैज्ञानिक मोहन भार्गव यानी शाहरुख खान को प्रताड़ित कर रहे हैं। दरअसल वो मोहन से तीन हिस्सों में टूट चुके bhramastra का एक हिस्सा लेने आए हैं। असल में मोहन वानर अस्त्र है, यानी वानर की तरह कूद फांद कर सकता है। उधर दिल्ली में अस्त्रों की दुनिया से अनजान अनाथ शिवा यानी रणबीर कपूर सपने में इस घटना को घटित होते देख रहा है। उसे एहसास नहीं है कि वह खुद में अग्नि अस्त्र है। दशहरे आयोजन के दौरान वह पहली नज़र में ही लंदन से आई ईशा यानी आलिया भट्ट को अपना दिल दे बैठता है। घटनाक्रम मोड़ लेते हैं। वह ईशा को बताता है कि मोहन ने आत्महत्या नहीं की, उनकी हत्या हुई है। यह सब उसने देखा है। अब जुनून और उसके साथियों की नज़र वाराणसी के आर्टिस्ट अनीश शेट्टी यानी नागार्जुन अक्किनेनी पर है। शिवा उन्हें बचाने के लिए वाराणसी जाता है। ईशा भी उसके साथ आती है। वहां जाकर उन्हें पता चलता है कि शेट्टी नंदी अस्त्र है। क्या जुनून bhramastra के तीनों हिस्सों को हासिल कर पाएगी? उन अस्त्रों को हासिल करने के पीछे असल वजह क्या है? इन पहलुओं के इर्द गिर्द कहानी आगे बढ़ती है। बेकअप सिड और ये जवानी है दीवानी फिल्म के बाद से आयान अपने महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट bhramastra पर काम कर रहे हैं। उन्होंने पौराणिक कथाओं के साथ आधुनिकता को जोड़कर bhramastra की दुनिया गढ़ी है। हालांकि उन पर हॉलीवुड की सुपर पावर आधारित फिल्मों का प्रभाव फिल्म में साफ झलकता है। यही वजह है कि फिल्म का एक्शन कहीं कहीं बॉलीवुड फिल्म एवेंजर्स की याद दिलाता है। इसमें किरदारों के पास सुपर पावर होती है और एक दूसरे की रक्षा के लिए उन शक्तियों का इस्तेमाल करते हैं। अस्त्रों की ताकतों को दर्शाने के लिए फिल्म में विजुअल इफेक्ट का नाम काफ़ी उपयोग किया जाता है। हालांकि वह बहुत प्रभावी नहीं बन पाए हैं। फिल्म का अहम पहलू शिवा और ईशा की प्रेम कहानी है। प्रेम कहानी में रूठना, मनाना, हंसी ठिठोली, छेड़खानी, एक दूसरे को पाने की तड़प होती है। पिछले कुछ समय से हिंदी फिल्मों में प्रेम कहानी होती है, लेकिन प्रेम आगन नहीं होती। यहाँ भी ईशा और शिवा की प्रेम कहानी है, लेकिन स्क्रीन पर देखते हुए रोमांस और प्रेम की अनुभूति नहीं होती। इसकी वजह कमज़ोर स्क्रीन प्ले है। संवाद भी बहुत प्रभावी नहीं बन पाए हैं। शुरुआत में कहानी धीमी गति से आगे बढ़ती है, फिर शेट्टी का प्रसंग आने के बाद उसमें गति आती है। हालांकि शेट्टी के किरदार को विस्तार देने की ज़रूरत थी। फिल्म की चेजिंग सीन रोमांचक हैं। फिल्म में जुनून के साथ रिवॉल्वर लेकर चलते हैं, यह बात भी हजम नहीं होती। आयान ने भारतीय सिनेमा में पहली बार अस्त्र वस्त्र यानी अस्त्रों की दुनिया बनाने की बात कही है, लेकिन फिल्म में कोई सिग्नेचर ट्यून नहीं बनाया है जो bhramastra की पहचान बने। फिल्म का क्लाइमैक्स भी बहुत प्रभावी नहीं बन पाया है। यह फिल्म बाहुबली के क्लाइमैक्स की तरह कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा की तरह दूसरे पार्ट के लिए कोई जिज्ञासा छोड़ने में कामयाब नहीं रहती है। असल ज़िंदगी में पति पत्नी रणबीर कपूर और आलिया भट्ट ने इस फिल्म के साथ अपनी असल प्रेम कहानी की शुरुआत होने की बात कही थी। हालांकि स्क्रीन पर उनकी केमिस्ट्री रंग नहीं जमा पाई। फिल्म में शिवा का अपनी शक्तियों को जागृत करने वाला सीन लंबा हो गया है। मेहमान भूमिका में शाहरुख खान जचते हैं। गुरुजी के किरदार में अमिताभ बच्चन को समुचित स्क्रीन टाइम मिलता है, लेकिन उनके किरदार में अधूरापन है।
मेहमान भूमिका में आई डिम्पल कपाड़िया का किरदार भी अविकसित है। ऐसा शायद इसलिए भी है कि तीन हिस्सों में बनने के कारण इसके किरदारों को अगले पार्ट में विस्तार मिले। मौनी राय का किरदार मार्वल फ़िल्म के किरदार स्कारलेट विच जैसा लगता है, बस यहाँ पर उसे काले कपड़े पहनाकर लाल रंग की आँखें दे दी गई हैं। खलनायिका के इस किरदार के लिए सशक्त कलाकार की ज़रूरत थी। मैनू चढ़ गया, डांस का भूत और केसरिया गाना पहले ही काफ़ी पसंद किया जा रहा है। ऋषियों ने अस्त्र प्राप्त किए, उन अस्त्रों की पीढ़ी दर पीढ़ी रक्षा होती आई। वन राष्ट्र, नंदी अस्त्र, अग्नि अस्त्र समेत सभी अस्त्रों का महाअस्त्र bhramastra, इसके तीन टुकड़े हो चुके हैं, जिसके अलग अलग रक्षक हैं। पर अब कोई भी उन टुकड़ों को पाकर शक्तिशाली bhramastra को फिर से जोड़ना चाहता है, पर वो टुकड़े जुड़ गए तो इस दुनिया के टुकड़े टुकड़े हो जाएँगे। दुनिया कैसे बचेगी, कौन बचाएगा, यही है bhramastra का पहला पार्ट शिवा। अमिताभ बच्चन की भारी आवाज़ से फ़िल्म खुलती है, उसके साथ चल रहे एनिमेशन के ज़रिए अपना मयार सेट कर देती है। फिर आता है शाहरुख खान का जाबड़ कैमियो, आपकी उम्मीद फ़िल्म से बढ़ जाती है, गजब माहौल बनता है। फ़िल्म हमारे अरमानों को चने से झाड़ पर चढ़ाती है, फिर एकदम से वक्त बदल देती है, जज्बात बदल देती है, गाना बजने लगता है, लव स्टोरी चलने लगती है, अरमान धाराशायी हो जाते हैं। इसके बाद बीच बीच में एक आध ग्रिपिंग सीक्वेंस आते हैं। इंटरवल के पहले फ़िल्म बहुत बोझिल हो जाती है, ज़बरदस्ती खींची हुई फ़िल्म लगने लगती है। हिंदी मसाला फ़िल्मों के वही पुराने क्लीशेस हैं। हिंदी मसाला फ़िल्मों के वही पुराने क्लीशेज हैं, वही लव स्टोरियाँ, बिना मतलब के गाने, पूरा स्वाद खराब हो जाता है। इंटरवल के बाद ऐसा लगता है कि कोई दूसरी ही फ़िल्म शुरू हो गई है। एक बार जो धुआंधार एक्शन शुरू होता है, फ़िल्म के क्लाइमैक्स तक रुकने का नाम ही नहीं लेता। सेकंड हाफ़ पहले से बहुत बेहतर है। हालाँकि एक फ़िल्म के दो हिस्सों में बांटकर नहीं देखना चाहिए, पर फ़िल्म बनी ही ऐसी है। मेकर्स ने फ़र्स्ट हाफ़ बिल्डअप में निकाल दिया है। फ़िल्म को कम से कम आधे घंटे छोटी किया जा सकता था। bhramastra की रिलीज़ से पहले इसके वीएफएक्स पर खूब चर्चा हुई थी। फ़िल्म इस पर खरी भी उतरती है। वीएफएक्स को पूरे नंबर मिलते हैं। क्या बवाल वीएफएक्स है। हर अस्त्र का अलग रंग, हर अस्त्र का अलग रूप, एनिमेशन भी शानदार हैं। इवन एंड क्रेडिट्स का एनिमेशन भी बढ़िया है। ज़्यादातर फ़िल्मों में हम देखते हैं कि ब्लैक स्क्रीन पर टेक्स्ट डालकर क्रेडिट बना दिए जाते हैं, पर यहाँ उन पर भी अलग से मेहनत की गई है। यानी विजुअल इफेक्ट के हर एक हिस्से पर खास ध्यान दिया गया है। छोटी छोटी डिटेलिंग पर काम किया गया है। डायरेक्टर अयान मुखर्जी ने जो प्रॉमिस किया था वह पूरा किया है। स्टोरी के लिहाज से फ़िल्म कमज़ोर है। एक सपाट कहानी है, उसमें बॉलीवुडिया टच डालने के लिए स्क्रीन प्ले के कई सारे पेज ढीले छूट गए हैं। चूँकि स्क्रीन प्ले खुद आयान ने लिखा है, उन्हें चाहिए था कि इसे और ज़्यादा रिफाइन करते। उन्होंने शायद फ़िल्म के टेक्निकल आस्पेक्ट पर ज़्यादा ध्यान दिया है, कहानी को उतना समय नहीं दिया। यह समय दिया है तो स्क्रीन प्ले को उतना बढ़िया ढंग से ढाल नहीं पाए। हुसैन दलाल ने डायलॉग लिखे हैं। वो इससे पहले ये जवानी है दीवानी, टू स्टूडेंट और कारवा सरीखी फ़िल्मों के डायलॉग लिख चुके हैं। उनके लिखे संवाद ही bhramastra का सबसे वीक पॉइंट है। बहुत प्रीची लगते हैं।
जब आपने इंडियन माइथोलॉजी का मॉडर्नाइजेशन किया है तो डायलॉग इतने संस्कृतनिष्ठ और उर्दूदा रखने की क्या ज़रूरत थी? बेमतलब के कठिन शब्दों की कोई खास ज़रूरत नहीं थी। नॉर्मल भाषा होती तो ज़्यादा अच्छा होता। ऐसा लगता है किसी अवेंजर मूवी का हिंदी डब्ड वर्जन देख रहे हों। साथ ही कई संवादों का तो कोई मतलब ही नहीं है। एक जगह ईशा शिवा से कहती है, मुझे तुमसे प्यार है, तो शिवा कहता है, बोल दो फिर। तब ईशा कहती है, आई लव you. मतलब जब हिंदी में बोल दिया तो अंग्रेजी में बोलना दोबारा ज़रूरी था क्या? ऐसे ही एक डायलॉग है जिसमें शिवा कहता है, मैं अंधेरे की ताकत में नहीं, रोशनी की शक्ति में यकीन करता हूँ। ये तो वही हो गया ना, मुझे इश्क नहीं प्यार चाहिए। ताकत और शक्ति में क्या अंतर है जी। प्रीतम का म्यूजिक सही है। बैकग्राउंड म्यूजिक एक्शन सीक्वेंस में बढ़िया समा बांधता है। सिनेमेटोग्राफी मस्त है। एडिटिंग भी बढ़िया है। एक जगह पर जितनी बार गोली चलती है उतनी बार स्क्रीन पर हल्की सी आग के साथ स्क्रीन बैकआउट हो जाती है। बढ़िया एक्सपेरिमेंट है। शिवा के रूप में रणबीर कपूर ने ठीक से काम किया है। उन्होंने कोशिश की है कि ओवर एक्टिंग ना करे, उसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब भी रहे हैं। ईशा के रोल में आलिया कहीं कहीं पर ओवर एक्टिंग का शिकार हो गई हैं। गुरु जी के रोल में अमिताभ बच्चन ने बढ़िया काम किया है। उनकी आवाज़ इस फिल्म की जान है। शाहरुख खान भी जितनी देर स्क्रीन पर रहते हैं बांधे रखते हैं। नागार्जुन ने भी ठीक काम किया है। मौनी राय ने बेहतरीन काम किया है। उनको जुनून के रोल के बाद और फिल्में मिलेंगी। कुल मिलाकर फिल्म लिखाई के मामले में कमज़ोर है, टेक्निकल पार्ट मजबूत है। हाँ, इतना ज़रूर कहेंगे थिएटर एक्सपीरियंस वाली फिल्म है। बॉलीवुड को वेक अप सिड और ए जवानी है दीवानी जैसी कामयाब फिल्में देने वाले निर्देशक आयन मुखर्जी का 10 साल का सपना bhramastra आखिरकार साकार होकर अपनी मंजिल यानी सिनेमा स्क्रीन तक पहुँच गया है। आयन अपनी इस महत्वाकांक्षी माइथोलॉजिकल फैंटेसी एडवेंचर को आठ साल से गढ़ रहे थे। फिल्म की रिलीज से ठीक पहले उन्होंने बताया कि करीब दो दिन पहले तक वह इसे परफेक्ट बनाने यानी फाइनल टच देने में जुटे हुए थे। अब इतने साल की मेहनत के बाद अपने इस bhramastra पार्ट वन शिवा को आयान कितना धरातल बना पाए हैं, इस पर चर्चा तो बनती है, लेकिन उससे पहले उनकी इस मायने में तारीफ होनी चाहिए कि उन्होंने हिंदुस्तानी पौराणिक कथाओं को आधार बनाकर वीएफएक्स का शानदार विजुअल ट्रीट देने की कोशिश की है। bhramastra से फैंस, सिने प्रेमियों को, यहाँ तक कि बॉक्स ऑफिस को भी बहुत सी उम्मीदें हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि यह दर्शकों के लिए एक विजुअल ट्रीट की तरह है। यह आमतौर पर फैंटेसी फिल्मों से अब तक दूर ही रहे बॉलीवुड में निश्चित तौर पर एक नई पहल है। हालाँकि कहीं ना कहीं विजुअल इफेक्ट पर ज़्यादा जोर देने के चक्कर में आयान फिल्म की कहानी को थोड़ा इग्नोर जरूर कर गए हैं। फिल्म की कहानी ऋषि मुनियों को वरदान के रूप में मिले अस्त्रों के देवता bhramastra की है, जिसकी रक्षा उसके रक्षकों यानी bhramastra की जिम्मेदारी है। इस bhramastra के तीन टुकड़े हैं जो bhramastra के अलग-अलग सदस्यों के पास सुरक्षित हैं। bhramastra के इन सदस्यों में वैज्ञानिक मोहन भार्गव यानी शाहरुख खान, कलाकार अनीस यानी नागार्जुन से लेकर मस्त मौला डीजे शिवा यानी रणबीर कपूर तक शामिल हैं। bhramastra का यह पहला भाग शिवा के सफर पर आधारित है, जिससे इस जर्नी में प्यार ईशा यानी आलिया भट्ट और गुरुजी यानी अमिताभ बच्चन के जरिए अपनी ताकत का अंदाजा होता है।
दूसरी ओर अंधेरे के देवता को मानने वाली जुनून यानी मैनी राय bhramastra के तीनों टुकड़ों को किसी भी कीमत पर हासिल करना चाहती हैं। अब जुनून अपने मकसद में कामयाब हो पाती है या शिवा अपनी ताकत से उसे रोक लेता है, यही इस फिल्म का सार है। bhramastra फिल्म की कहानी आयन मुखर्जी ने ही लिखी है। कहानी में कहने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन स्क्रीन प्ले में जिस तरह से इसे पुराया गया है वह कई बार कॉम्प्लिकेटेड यानी जटिल लगती है। फिल्म में bhramastra को पाने की लड़ाई तो दिखाई गई है, लेकिन bhramastra का उदय कैसे हुआ, इसके पीछे क्या उद्देश्य है, या और ऐसे ही या और ऐसे ही कई सवालों की गहराई से पड़ताल किए बिना ही फिल्म आगे बढ़ती है। फिल्म में bhramastra के अंशों की रक्षा करने वाले bhramastra अपने सुपर पावर से सिर्फ bhramastra को बचाने में जुटे रहते हैं। दुनिया, समाज, लोगों के प्रति उनका क्या योगदान है, उस पर कोई जोर नहीं दिया गया। कहानी में मुख्य किरदारों के अलावा आम जनता नजर ही नहीं आती। फिल्म में शिवा और ईशा की प्रेम कहानी भी एक अहम हिस्सा है, लेकिन ये प्रेम कहानी उतनी आकर्षक नहीं बन पाई। रणबीर और आलिया के बीच की केमिस्ट्री भी ज़्यादा प्रभावित नहीं करती। फिल्म की सबसे बड़ी कमज़ोर कड़ी साबित होती है हुसैन दलाल। फिल्म की सबसे बड़ी कमज़ोर कड़ी साबित होते हैं हुसैन दलाल। इन्होंने फिल्म के लिए डायलॉग्स लिखे हैं। फिल्म जितनी बड़ी, भव्य और आकर्षक है, इसके डायलॉग उतने ही साधारण हैं। पर फिल्म की तेज रफ्तार, शानदार वीएफएक्स, बढ़िया एक्शन सीन, प्रीतम के पहले हिट गाने हो चुके केसरिया, देवा देवा और इश्क का भूत जैसे गाने, बैकग्राउंड स्कोर, ये सब मिलाकर बहुत हद तक स्क्रीन प्ले की कमियों को दूर कर देते हैं। फिल्म बड़े पर्दे पर एक सिनेमाई अनुभव तो जगाती है। फिल्म में एक्टिंग की बात करें तो रणबीर कपूर ने अपने किरदार पूरी ईमानदारी से जिया है। यही बात नेगेटिव भूमिका निभाने वाले मैनी राय पर लागू होती है। हालाँकि आलिया भट्ट अपनी प्रतिभा और कस से न्याय नहीं कर पाई। वह डायलॉग को सिर्फ बोलती हुई लगती हैं, ना कि महसूस करती हुई। अमिताभ बच्चन ने गुरु जी के अपने किरदार में परफेक्शन के साथ काम किया है। शाहरुख खान का कैमियो सरप्राइज पैकेज है, जबकि नंदी अस्त्र के रूप में नागार्जुन का राइटर डायरेक्शन आयन मुखर्जी पूरा इस्तेमाल नहीं कर पाए हैं। कुल मिलाकर bhramastra पार्ट वन शिवा एक विजुअल ट्रीट की तरह है। सिनेमाई पर्दे पर एक शानदार विजुअल का अनुभव महसूस करना चाहते हैं, रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की रियल लाइफ जोड़ी को रियल लाइफ में साथ देखना चाहते हैं तो यह फिल्म आप जरूर देख सकते हैं। निर्देशक आयान मुखर्जी नौ सालों की मेहनत के बाद रणबीर कपूर और आलिया भट्ट स्टारर अपनी फिल्म bhramastra का निर्माण किया है। एक ऐसी फिल्म जिस पर भारी भरकम बजट लगा है, जो भारतीय दर्शकों को अस्त्र वस्त्र की दुनिया में ले जाती है। इस फिल्म की रिलीज से पहले ही बायकॉट bhramastra का काफ़ी शोरगुल हुआ है। वहीं दूसरी तरफ कई लोग ऐसे भी हैं जो इस फिल्म को सफल होने की दुआई कर रहे हैं, क्योंकि bhramastra की सफलता बेजान पड़े बॉलीवुड में जान फूंकने का काम करने वाली है। लेकिन क्या यह फिल्म ऐसा कर पाई? क्या bhramastra हिंदी सिनेमा के इस साल के बेहद बुरे अनुभव को पलट पाएगी? तो इसका जवाब है नहीं। आइए बताता हूँ ऐसा क्यों। किसी भी फिल्म की पहली और सबसे अहम ज़रूरत है कहानी, और सबसे पहले उसी पर बात भी होनी चाहिए। इस फिल्म की कहानी शिवा यानी रणबीर कपूर नाम के लड़के की है, जिसे सपने में कुछ बेहद अजीब चीज़ें दिखती हैं और वो इससे हैरान है। शिवा एक डीजे है और दशहरे पर हुए एक कंसर्ट में उसे एक लड़की दिखती है।
जिसे देखकर वह दीवाना हो जाता है। शिवा को आग जला नहीं सकती और ये बात वो बचपन से जानता है। दरअसल ये शिवा bhramastra का एक सदस्य है और वह bhramastra को सुरक्षित रखना शिवा की ज़िम्मेदारी है। इस काम में उसकी गर्लफ्रेंड ईशा यानी आलिया भट्ट उसका पूरा साथ देती है। ऊपर जो कहानी मैंने आपको बताई वो bhramastra ट्रायोलॉजी यानी तीनों फ़िल्मों की सीरीज़ की पहली फ़िल्म की कहानी है। आपने कभी चिप्स का पैकेट खरीदा है? सोचिए उसका पैकेट दुनिया के सबसे खूबसूरत और शाइनिंग पेपर से बनाया गया हो। उसके साथ एक कोल्ड ड्रिंक भी फ्री में दी जाए। साथ ही दुकानदार इस चिप्स के पैकेट का टीवी पर ऐड देकर खूब प्रमोशन भी कर चुका हो। और इतने हंगामे के बाद पूरी उम्मीद से जब आप वो पैकेट खरीद लाएँ और घर आकर खोले तो उसमें बस हवा ही निकले तो आपको कैसा लगेगा? बस bhramastra देखने के बाद वैसे ही फीलिंग आती है। एक फ़िल्म जिसके विजुअल्स कमाल के हैं, इसमें शानदार एक्शन है, बीजीएम यानी बैकग्राउंड म्यूजिक खूब एक्साइटमेंट पैदा करता है, लेकिन किसी फ़िल्म की जो बैकग्राउंड म्यूजिक खूब एक्साइटमेंट पैदा करता है, लेकिन किसी भी फ़िल्म की जो सबसे अहम चीज़ है यानी कहानी, बस उसी में सारा कंप्रोमाइज़ किया गया है। अनाथ लड़का, उसका अनाथ बच्चों से प्यार, लंदन से आई खूबसूरत हसीना, ये सब कहानी के वो प्लाट हैं जिन्हें आपने हज़ारों बार अलग अलग तरीके से देखा है। कोरोना काल में ओटीटी की वजह से दर्शक दुनिया भर के सिनेमा से रूबरू हुए। ऐसे में हम लाखों का बजट लगाकर दर्शकों को सालों पुरानी इतनी बोरिंग कहानी दिखाकर कैसे अच्छे रिजल्ट की उम्मीद कर सकते हैं। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट पहली बार पर्दे पर नजर आ रहे हैं। ऐसे में इन दोनों की स्क्रीन पर केमिस्ट्री देखने को दर्शक काफ़ी एक्साइटेड होंगे। पर दिक्कत यह है कि फिल्म के सबसे हल्के सीन ही इन दोनों के बीच के सीन हैं। अमिताभ बच्चन की एंट्री इंटरवल के बाद है और वह उतने ही असरदार हैं जितने होनी चाहिए। मौनी राय की यह डेब्यू फ़िल्म है और वो अपने किरदार में असरदार रही हैं। मौनी एक खौफनाक विलन बनी हैं और आप उनसे इस खौफ की उम्मीद कर सकते हैं। हालाँकि उन्हें देखकर आपको बॉलीवुड की एक विलन जरूर याद आएगी, कौन सी वो खुद तय करिएगा। फ़िल्म शुरू होने के 15-20 मिनट तक आप कनेक्ट कहानी से जुड़ने की कोशिश करते रहते हैं। फ़िल्म की शुरुआत सालों बाद पर्दे पर नजर आ रहे शाहरुख खान से होती है, लेकिन ये पूरा सीक्वेंस ही कंफ्यूजिंग है। शाहरुख का एक भी डायलॉग आपको सीटी मारने या ताली बजाने वाला नहीं लगता है। यह फ़िल्म नौ साल से बन रही है और निर्देशक आयन मुखर्जी ने कई बार इस बात का जिक्र भी किया है कि उन्होंने इस फ़िल्म पर काफ़ी मेहनत भी की है, पर लगता है कि उनकी सारी मेहनत तकनीक पर निकली और कहानी को वह नौ साल में अपडेट करना भूल ही गए। फ़िल्म का हर सीन प्रिडिक्टेबल है, कहीं भी आपको एडवेंचर या थ्रिलर महसूस नहीं होता। बस चारों तरफ आग ही आग, रंग बिरंगी रोशनी, बस गाने जो फ़िल्म के बिना सुनने में अच्छे लगते हैं, वह कहानी में हर बार रिकॉर्ड्स बनते नजर आते हैं। bhramastra एक बड़े पर्दे के एक्सपीरियंस वाली हाई बजट फ़िल्म है जिसमें खूब तामझाम है, बस आत्मा नहीं है। इस फ़िल्म को अगर आप देखना चाहते हैं तो पर्दे पर ही देखिएगा, लेकिन अब ये आपको तय करना है कि आप कैसे पर्दे पर देखना चाहते हैं। मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स का जवाब अब आयन मुखर्जी ने अस्त्रवर्ष रचकर bhramastra के जरिए देने की कोशिश की है। आयन के पास हॉलीवुड फिल्मों जितना बजट तो नहीं है, लेकिन बॉलीवुड में 410 करोड़ रुपए में फ़िल्म तीन भाग बनाने का मौका सभी को नहीं मिलता।
आयान के प्रयास की सराहना की जा सकती है कि उन्होंने बॉलीवुड की तर्ज पर फ़िल्म बनाई है, कि उन्होंने बॉलीवुड की तर्ज पर फ़िल्म बनाई है। bhramastra अस्त्रों का अस्त्र है, इससे बड़ा कोई अस्त्र नहीं है और इसका वार कभी खाली नहीं जाता है। इस अस्त्र के इर्द गिर्द कहानी बुनी गई है। शिवा यानी रणबीर कपूर अनाथ है, पिता का उसे पता नहीं है और माँ तब चल बसी जब वह एक साल का था। आग उसे जलाती नहीं है क्यों, ये बात उसे भी नहीं पता है। उसे अजीब सपने भी दिखाई देते हैं। ईशा ने आलिया भट्ट को वह पहली बार देखते ही दिल दे बैठता है। एक वैज्ञानिक यानी शाहरुख खान की हत्या हो जाती है और यह घटना शिवा अपने सपने में देख लेता है। जुनून यानी मौनी राय और उसके साथी एक आर्टिस्ट यानी नागार्जुन की हत्या करना चाहते हैं और शिवा उसे बचाने के लिए वाराणसी जाता है। शिवा को ब्रह्मांश और bhramastra संबंधी कुछ बातें पता चलती हैं। अपने पिता और माँ के बारे में गुरुजी यानी अमिताभ बच्चन से कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती हैं। जुनून क्यों हत्या करना चाहती है, bhramastra से शिवा का क्या संबंध है, इसके जवाब फ़िल्म खत्म होने पर मिलते हैं। चूँकि यह फ़िल्म तीन भाग में है, इसलिए कई बातों को दूसरे और तीसरे भाग के लिए छोड़ा गया है। फ़िल्म की कहानी आयन मुखर्जी ने लिखी है। साफ नजर आता है कि उन्होंने एमसीयू फ़िल्मों से प्रेरणा ली है। कुछ किरदार और कुछ दृश्य भी आपको एमसीयू की याद दिलाएँगे। आयान ने किरदारों को पौराणिक और धार्मिक टच देते हुए कहानी को भारतीय बनाने की कोशिश की है और देसी सुपर हीरो का किरदार रचा है। कहानी बहुत अनोखी नहीं है। bhramastra के तीन टुकड़े हैं और इन तीन टुकड़ों को जुनून ढूंढ रही है। इस तरह की कहानियां कई हॉलीवुड मूवी में दिखाई जा चुकी हैं। फ़िल्म का स्क्रीन प्ले बहता हुआ नहीं है। फ़िल्म में जब वीएफएक्स इफेक्ट आते हैं तो यह हाईवे पर दौड़ती है, लेकिन जब रियल लाइफ सीन आते हैं तो कच्चे रास्ते पर उतर जाती है। शिवा और ईशा की मुलाकात और ईशा का शिवा को दिल दे बैठने वाली सीक्वेंस औसत दर्जे के हैं और समझ ही नहीं आता कि आखिर ईशा क्यों अचानक शिवा को चाहने लगती है। ईशा के बारे में ज़्यादा जानकारी भी नहीं दी गई है और इनके रोमांटिक सीन कुछ ज़्यादा ही लंबे खींचे गए हैं। दूसरी ओर मौनी राय वाले सीन उम्दा बन पड़े हैं और शाहरुख खान मौनी की टक्कर भी देखने लायक है। शिवा को जब पता चलता है कि उसके पास अग्नि की ताकत है, वो सीक्वेंस भी अच्छे बन पड़े हैं। पहला हाफ बेहतर है। निर्देशक ने कहानी को दुर्गा पूजा, दशहरा और दीपावली वाले समय में सेट किया है। बैकड्रॉप में मनते त्यौहार के कारण हर फ्रेम बहुत खूबसूरत लगती है। इंटरवल भी इस खास जगह लाकर किया गया है। इंटरवल के बाद फ़िल्म में बोरिंग लम्हे हावी हो जाते हैं। शिवा का गुरु जी के आश्रम में जाना वाला सीक्वेंस बहुत ही लंबा खींचा गया है। यहाँ पर अमिताभ और रणबीर कपूर के सीन उबाऊ और लंबे हैं। क्लाइमैक्स में आयन मुखर्जी ने फ़िल्म वीएफएक्स के तकनीशियों के हवाले कर दी है और खुद दर्शक बन गए हैं। स्क्रीन प्ले की कमियाँ रह रहकर सतह पर आती रहती हैं। फ़िल्म की शुरुआत में शिवा के संवादों में टपोरीपन रहता है, जो बाद में एकदम गायब हो जाता है। ईशा के बारे में बहुत ही कम जानकारी दी गई है। सुपर शक्तियों से लैस कैरेक्टर्स बंदूक क्यों निकाल लेते हैं? bhramastra के टुकड़े बहुत ही साधारण लगते हैं। इनमें कुछ तो इफेक्ट दिए जाने थे। निर्देशक के रूप में आयन ने फ़िल्म की गति को तेज रखा है और ड्रामे को विजुअल्स इफेक्ट से सजा कर पेश किया है। कहानी को इस तरह से पेश किया है कि दर्शकों को समझने में ज़्यादा परेशानी ना हो। बेहतर होता कि वे लेखक के रूप में कुछ अलग सोचते, क्योंकि कुछ किरदार और दृश्य हॉलीवुड मूवीज से उठा लिए गए हैं। फ़िल्म में एंटरटेनिंग दृश्यों की भी कमी है। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की जोड़ी बेहतरीन लगी है। दोनों ही कलाकारों ने उम्दा अभिनय किया है। अमिताभ बच्चन के सीन दमदार नहीं हैं। उनका लुक कुछ इस तरह का है कि वे बेहद थके लगे हैं। मौनी राय की अदाकारी ज़बरदस्त है। जब भी वे स्क्रीन पर आती हैं, छा जाती हैं। शाहरुख खान कैमियो में प्रभाव छोड़ते हैं। नागार्जुन फीके रहे हैं। डिम्पल कपाड़िया ने इस रोल के लिए हाँ क्यों कहा, समझ से परे है। फ़िल्म के दो हिट गीत केसरिया और देवा देवा बिग स्क्रीन पर देखने लायक हैं। इन्हें बहुत अच्छे से शूट किया गया है और निर्देशक ने फ़िल्म में बार बार इनका अच्छा उपयोग किया है। बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। टेक्निकल टीम का काम वर्ल्ड क्लास का है। कंप्यूटर ग्राफिक्स, वीएफएक्स और थ्री इफेक्ट्स कमाल के हैं। यदि आप फ़िल्म देखने के इच्छुक हैं तो इसे थ्री इफेक्ट्स में ही देखें। सिनेमेटोग्राफी कमाल की है। bhramastra का पहला पार्ट शिवा रिलीज़ हुआ है और दूसरा पार्ट देवा नाम से आएगा। पहला पार्ट बहुत ही प्रभावित नहीं करता है। उम्मीद की जानी चाहिए कि राइटिंग डिपार्टमेंट दूसरे भाग में कमियों को दूर करेगा। जब भी कोई प्रयोग करते हैं तो ऐसा ही होता है, या तो मूवी बहुत पसंद आएगी या फिर झटके से खारिज कर दी जाएगी। बहिष्कार ब्रिगेड और कोरोना व ओटीटी के शौक के चलते थिएटर से दर्शकों का मोह भंग, ये दोनों ही बड़ी वजह हैं कि bhramastra के लिए ये रिस्क और भी बढ़ गया है। मूवी देखकर बस एक ही बात शर्तिया कही जा सकती है कि ये उन बच्चों और किशोरों को तो पक्का पसंद आने वाली है जो एवेंजर्स या हैरी पॉटर जैसी मूवी के शौकीन हैं। अगर आपने 2006 में आई विवेक ओबेरॉय और सनी देओल की मूवी नक्शा देखी हो तो आपको कहानी कुछ कुछ उसी लाइन पर लगेगी। नक्शा में दोनों हीरो महाभारत कालीन योद्धा कर्ण के कवच और कुंडल ढूंढते निकलते हैं। वही bhramastra में शिवा ने रणबीर कपूर का पिता देव bhramastra के पीछे पड़ा है। हालाँकि वह खुद किसी मूर्ति में कैद है, लेकिन उसकी शिष्या अंधेरे की रानी जुनून यानी मौनी राय तीन टुकड़ों में बटे bhramastra के टुकड़े ढूंढ रही है। bhramastra में है कई बड़े सितारे। bhramastra को बचाने में काम में जुटी है साइंटिस्ट की सीक्रेट सोसाइटी bhramastra, जिसके मुखिया हैं रघु गिरदेव यानी अमिताभ बच्चन, जिनमें से दो टुकड़े हैं। साइंटिस्ट मोहना भार्गव यानी शाहरुख खान, आर्टिस्ट अनीस यानी नागार्जुन के पास, और तीसरा है उसके पास जिसको पता ही नहीं है। एक आम डीजे शिवा यानी रणबीर कपूर, अनाथ शिवा को यह पता है कि अग्नि उससे जलाती नहीं, उसे जुनून का मोहन भार्गव पर अत्याचार भी दिखता है। तो वो अपनी प्रेमिका ईशा ने आलिया भट्ट के साथ अनीस को बचाने वाराणसी निकलता है। फिर उसे बचाकर तीनों उनके गुरुजी के bhramastra आश्रम से निकलते हैं। फिर कैसे शाहरुख खान और नागार्जुन दोनों को मौनी राय मौत की नींद सुलाती है, कैसे शिवा के अग्नि अस्त्र की ताकत वापस आती है, कैसे शिवा के माँ बाप का रिश्ता bhramastra से निकलता है और कैसे तीनों टुकड़े आपस में मिलने के बावजूद bhramastra धरती का विनाश नहीं करता, ये मूवी में दिखाया गया है। चूँकि मूवी तीन हिस्सों में है, सो एक ही हिस्से के आधार पर मूवी की कहानी को एकदम से खारिज नहीं किया जा सकता, लेकिन बाहुबली के मुकाबले कमज़ोर है। इतना तय है म्यूजिक और गानों पर लाख मेहनत के बावजूद तो बाहुबली के स्तर पर नहीं पहुँचे हैं। इसकी खासियत भी स्पेशल इफेक्ट है, लेकिन वो एवेंजर फिल्मों की तरह के ज़्यादा लगते हैं, ना कि बाहुबली जैसे।
इमोशन के स्तर पर भी मूवी बाहुबली के मुकाबले कमतर है। हालाँकि कोशिश पूरी हुई है कि रणबीर आलिया की मोहब्बत को काफ़ी इमोशनल रखा जाए, लेकिन दर्शकों को यह पचता नहीं है कि एक मुलाकात में कोई इतना इमोशनल कैसे हो जाए। दर्शकों को यह भी शायद ही हजम हो कि मौनी राय जैसी विलन के आगे अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, नागार्जुन, रणबीर कपूर सब फेल हो जाएँ। हालाँकि डायरेक्टर अपनी एक मंशा में तो कामयाब होता दिख रहा है। विदेशी एवेंजर्स वाली मूवी को आगे हिंदी की मूवीज़ के स्पेशल इफेक्ट का मजाक उड़ाने वाले बच्चे इसको पसंद करेंगे। शायद तभी आयन ने विलन्स के नाम जुनून, जोश आदि रखे हैं, जबकि ऐसे नाम आपको कम से कम हिंदू माइथोलॉजी या हिंदू इतिहास में ही मिलेंगे। बावजूद इसके मूवी दस साल से बन रही है। इतने सारे सितारे जोड़े गए हैं, एक अनुमान है कि 400 करोड़ की लागत आई है, सो हर फ्रेम में आपको मेहनत तो दिखेगी। सभी बड़े सितारों ने जमकर मेहनत की है। मौनी राय और सौरभ गुर्जर जैसे लाखों लोगों के बीच अपना हुनर दिखाने का मौका मिला है। भले ही मूवी ने एडवांस बुकिंग में चौदह करोड़ कमा लिए हों, लेकिन उसके लिए लागत निकालना आसान काम, वो भी थिएटर से दूरी के दौर में। लेकिन ये भी सही है कि इस मूवी पर बहुतों का दांव या उम्मीदें लगी हैं। शादी के फौरन बाद आलिया रणबीर की जोड़ी का आना किसी दौर में बड़ा फायदेमंद होता, लेकिन दोनों को फूड शो में बीफ को लेकर दिया गया बयान कतई रास नहीं आया है। ऐसे में लगता है कि इस मूवी को बस बच्चे ही बचा सकते हैं। जब किसी फिल्म की रिलीज से पहले उसके वीएफएक्स के ही ज़्यादा चर्चे हो तो आपकी उम्मीदें बढ़ जाती हैं। bhramastra के साथ ऐसा ही हुआ। हर जगह फिल्म से जुड़े लोगों ने बोला कि इसे बनाने में बहुत साल लगे, ग्राफिक्स पर बहुत काम हुआ। ऐसे ग्राफिक्स देखे नहीं होंगे, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? इस फिल्म के ग्राफिक्स फिल्म की जान है। आपको कुछ ऐसा दिखता है जो पर्दे पर पहले कभी नहीं दिखा, लेकिन ऐसा बीच बीच में होता है। कई बार तो इतनी आग दिखती है कि लगता है भाई फिल्म ही फूंक दोगे क्या, लेकिन फिर कुछ ऐसा नजर आता है कि आप चौंक जाते हैं। फिल्म को बनाने में जितनी मेहनत की गई है वो कहीं ना कहीं नजर आती है। ये कहानी है रणबीर कपूर यानी शिवा की, जिसे आग जलाती नहीं है। उसे सपने में कुछ अजीब सी चीज़ें दिखती हैं और फिर पता चलता है कि bhramastra है जो तीन हिस्से में बटा है और उसे उनको जोड़ना है और ना जाने क्या करना है और वो क्या करता है। सच में यही कहानी है जो समझ नहीं आती। आपको कई बार पता नहीं चलता कि ये कौन सा अस्त्र कहाँ से आया और कहाँ चला गया, और कई बार आपको बोरियत अस्त्र भी आकर लगता है, कन्फ्यूजन अस्त्र भी मिलता है। एक सीन में आलिया रणबीर से कहती है कि कौन हो तुम, फिर रणबीर कहते हैं क्या हो तुम। आपको भी इस फिल्म के दौरान कई बार ऐसा लगता है कि फिल्म की कहानी और स्क्रीन प्ले पर और मेहनत करने की ज़रूरत थी। रणबीर कपूर ठीक लगे हैं, इससे बेहतर वो पहले भी काम कर चुके हैं। आलिया भट्ट अच्छी लगी हैं, उनकी एक्टिंग भी कमाल की है। अमिताभ बच्चन सबसे ज़्यादा इम्प्रेस करते हैं। अमिताभ बच्चन का हेयर स्टाइल बहुत कूल लगता है। नागार्जुन अच्छे लगे हैं। मौनी राय ने विलन का काम अच्छे से किया है। अमिताभ बच्चन और रणबीर कपूर के आगे भी वह मजबूती से टिकी हैं। फिल्म का फर्स्ट हाफ ठीक है, लेकिन सेकंड हाफ खिंचा हुआ लगता है। फिल्म को छोटा किया जा सकता था और अगर ऐसा होता तो फिल्म बेहतर लगती। फिल्म ग्रैंड है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन फिल्म आपको पूरी तरह से बांध नहीं पाती। फिल्म में कुछ नया करने की कोशिश की गई है और इसके लिए आयन मुखर्जी की तारीफ होनी चाहिए, क्योंकि हम अक्सर कहते हैं कि बॉलीवुड वाले कुछ नया क्यों नहीं करते, यहाँ कुछ नया तो किया है, लेकिन इसे और बेहतर तरीके से करने की ज़रूरत थी। यह फ़िल्म अपने ग्राफिक्स की वजह से बच्चों को काफ़ी पसंद आ सकती है और वीएफएक्स के शौकीन को भा सकती है। कुल मिलाकर अगर कुछ शानदार विजुअल्स और वीएफएक्स देखना चाहते हैं और रणबीर, आलिया और अमिताभ बच्चन के फ़ैन हैं तो आप ये फ़िल्म देख सकते हैं। मार्वल स्टूडियोज का या सिनेमा कहे या हैरी पॉटर सीरीज़ व Lord of the Rings series की फ़िल्में, इन सब के असर से बीते दो ढाई दशकों में जवान हुई दर्शकों की ऐसी पूरी एक पीढ़ी तैयार हो चुकी है, जिसने दादी नानी से सुनी अपनी देसी कहानियों को ऐसे ही भव्य तरीके से पर्दे पर दिखाए जाने की हिंदी फ़िल्म निर्माताओं से आस लगा रखी है। ताज्जुब की बात यह है कि फ़िल्में बनाने की तकनीक से इतना उन्नत होने के बाद भी किसी हिंदी फिल्मकार का ध्यान अब इस तरफ़ गया ही नहीं है। भारतीय दंत कथाओं में पौराणिक कथाओं की तमाम कहानियाँ मुख्य कहानियों की क्षेपक कथाओं के रूप में आती हैं। ऐसी एक क्षेपक कथा सरीखी अयान मुखर्जी की 11 साल पहले सोची गई थी। फ़िल्म bhramastra तीन हिस्सों में बनना प्रस्तावित है। इस कहानी का पहला हिस्सा आयान ने फ़िल्म bhramastra पार्ट वन शिवा के रूप में बनाया है। इसकी अगली कड़ी फ़िल्म bhramastra पार्ट टू देवा की घोषणा भी फ़िल्म के क्लाइमैक्स में की है और जिस मोड़ पर आकर यह कहानी रुकती है, वहाँ इसके दूसरे भाग को देखने की दिलचस्पी दर्शकों में बनती रहती है। हिंदू धर्म की पौराणिक कथाओं में bhramastra एक अस्त्र है, जो चलाए जाने के बाद कभी चूकता नहीं है। यहाँ त्रेता युग की महागाथा कहती रामचरितमानस पढ़ने वालों को याद आएगा दोहा, ब्रह्म अस्त्र तेहि सांधा कपिमन कीन विचार, जो ना ब्रह्म सर मानव महिमा मिटे अपार। फिर द्वापर में हुए महाभारत के युद्ध में भी इसका प्रयोग हुआ है। ये एक ऐसा अस्त्र है जो अचूक है, इसका प्रयोग बार बार हो सकता है और जब भी इसका प्रयोग होता है तो यह खाली नहीं लौटता। कुछ खुद इसके सामने नामस्तक होकर पास में बन जाते हैं और कुछ को निशाने से हटाकर bhramastra की दिशा भी बदल दी जाती है। अयान मुखर्जी का bhramastra फिल्मी है। इसकी कथा वर्तमान, अतीत और भविष्य में चलती है। कहानी का सिरा आयान सनातन काल से पकड़ते हैं और bhramastra की उत्पत्ति से लेकर इसके रखवालों का गुप्त समुदाय बनाते हुए वर्तमान में वहां आते हैं, जहां धर्म और विज्ञान का मोल होता है। वैज्ञानिक मोहन के रूप में अंधेरे की रानी मोहन से कुछ रहस्य पता करती है और इसकी खोज के बीच से निकालती है शिवा और ईशा की प्रेम कहानी। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट हिंदी सिनेमा के हाल के दिनों में सबसे चर्चित प्रेमी युगलों में से एक रहे हैं। दोनों के बीच प्रेम की जो लोग इस फ़िल्म की शूटिंग के दौरान जगी, इसकी झलक इस फ़िल्म में मिलती है। अगर आपने अमिताभ बच्चन, रेखा, धर्मेंद्र, हेमा मालिनी की फ़िल्में देखी हैं तो आपको कैमरे के सामने दोनों के चेहरे पर एक अलग नूर दिखता है। ये तेज प्रेम का है। रणबीर कपूर और आलिया के चेहरे पर भी ये नूर इस फ़िल्म में नजर आता है। और संयोग एक ये भी है कि फ़िल्म के क्लाइमैक्स में प्रेम की शक्ति को किसी भी लौकिक या अलौकिक शक्ति से बड़ा बताने की व्याख्या भी है।
प्रेम की इसी शक्ति को bhramastra पार्ट टू देवा आगे बढ़ाने वाली है। Brahmastra part one Shiva Hindi cinema का वह मौका है जिसको अगर बहिष्कारों और घोर निंदकों से बचाया जा सका तो यह वर्तमान मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स सरीखा एक अस्त्र वस्त्र हिंदी सिनेमा में रह सकती है। फिल्म पूरी तरह से खरी नहीं है, लेकिन अगर मनोरंजन के हिसाब से देखें तो पृथ्वीराज या शमशेरा की तरह खोटी भी नहीं है। bhramastra पार्ट वन शिवा एक तरह से देखा जाए तो सनातन संस्कृतियों और परंपराओं से भागती युवा पीढ़ी को वापस उनकी धुरी की तरफ लाने की अच्छी कोशिश है। आमतौर पर जब फिल्मों में पैर छूने की प्रक्रिया घुटनों से नीचे खिसकने में हाफ जाती है, यहाँ कहानी का नायक कम से कम दो बार अपने वरिष्ठों के चरण बाकायदा पैर के अंगूठों तक जाकर छूता है। फिल्म की उत्सव धर्मिता का एक अलग रंग है। दशहरा से दिवाली के बीच के रंगों, प्रकाशों और उत्साहों की झलक फिल्म में दिखती है। फिल्म अपना एक अलग संसार भी मौजूद संसार के बीच से धीरे धीरे रचने की कोशिश करती है। कहानी दिल्ली से वाराणसी होते हुए हिमाचल प्रदेश जाती है और इस दौरान कार पर हुए एक हमले की पूरी सीक्वेंस काफ़ी रोमांचकारी है। फिल्म में अमिताभ बच्चन का इस्तेमाल उनके आभा मंडल के लिए किया गया है, जबकि मौनी राय अपने षड्यंत्रों और हिंसक इरादों में असर छोड़ने में सफल रही हैं। एक फिल्म करते समय प्यार कर बैठे रणबीर कपूर और आलिया भट्ट को पहली बार पर्दे पर देखना असल जिंदगी के प्रेमियों को खूब भाने ही वाला है। फिल्म शाहरुख खान के प्रशंसकों के भी दिल को छू जाती है। अपनी दूरबीन से तारे निहारते वैज्ञानिक मोहन के घर में bhramastra के पहले हिस्से की खोज में हुए हमले का पूरा सीक्वेंस दर्शक को बांध कर रखता है। वन राष्ट्र से नंदी अस्त्र तक सामने की यात्रा में गद भी आती है। वन राष्ट्र से नंदी अस्त्र तक आने की यात्रा में गति भी आती है और रोमांच भी। bhramastra पार्ट वन शिवा धीमी पड़नी वहाँ से शुरू होती है, जहाँ कहानी में एक ऐसा आश्रम आता है जिसके बाहर भी आश्रम लिखा होता है। ऐसी गलतियाँ फिल्म में ढेर सारी हैं, जिसमें दर्शकों को कुछ स्पष्ट सी बातें या तो नेपथ्य में चलती आवाज़ या फिर पर्दे पर कुछ ना कुछ दिखाकर बताने की कोशिश की जाती है, जिसकी फिल्म में ज़रूरत है नहीं। सिनेमा में बहुत बताना भी बहुत अच्छा नहीं होता। निर्देशक के तौर पर आयन मुखर्जी ने एक ऐसी फिल्म बनाने की कोशिश की है जिसे हिंदी सिनेमा के दिग्गज भी इस दौर में बनाने की हिम्मत नहीं कर पाए। मूल पौराणिक कथाओं पर फिल्में खूब बनी हैं, लेकिन पौराणिक परिदृश्यों में काल्पनिक कथाएं गढ़ने के एक अलग ही प्रयोग है। आयन मुखर्जी हिंदी में अपना नाम आयन मुखर्जी लिखते हैं। अंग्रेजी में लिखे अपने नाम की वर्तनी के हिसाब से फिल्म देखकर यह भी पता चलता है कि पौराणिक कथाओं, कॉमिक्स की दुनिया भी उनकी अंग्रेजी की तरह रही है। फतांसी सिनेमा के संदर्भ बिंदु भी वह अंग्रेजी फिल्मों से ही लेते रहे हैं। फिल्म में उनकी कोशिश से कहानी में उनका विश्वास और एक सुदास्य कार्य को पूरा करके फिल्म को पर्दे पर पहुंचाने का उनका हौसला काबिल तारीफ है। लेकिन अगर उन्हें इस फिल्म की दूसरी कड़ी बनानी है तो उन्हें अपनी टीम के कील कांटे दुरुस्त करने होंगे। अपनी शक्ति का भान होने पर शिवा का गाना तांडव स्तोत्र से कम नहीं होना चाहिए था और ऐसा हिंदी गीत लिखने की कम से कम अमिताभ भट्टाचार्य से सामर्थ्य नहीं है। वह भी धीरे धीरे जावेद अख्तर हो चले हैं। उर्दू के कुल जमा 120 शब्दों में उनके सारे गाने हैं। फिल्म के संवाद भी कहानी के वजन को बढ़ाने में मदद नहीं करते हैं।
Bhramastra पार्ट वन शिवा की कमज़ोर कड़ियाँ इसके संवाद के अलावा इसका संपादन भी है। फ़िल्म के शुरुआती हिस्से में रणबीर कपूर और उनके दोस्तों के बीच होने वाली बातचीत बहुत मुंबईया है। ऐसी हिंदी अब हिंदी भाषी दर्शकों को भी अच्छी नहीं लगती। फ़िल्म में शिवा की पृष्ठभूमि से फ़िल्म का भविष्य तय किया गया है, लेकिन ईशा कौन है, उसका पृष्ठभूमि क्या है, इसके बारे में बस इतना पता चलता है कि वह अमीर है और उसका अमीर होना बनावटी नहीं है। फ़िल्म का बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है, लेकिन फ़िल्म का गीत संगीत फ़िल्म के कथ्य के हिसाब से काफ़ी कमज़ोर है। Film Brahmastra part one Shiva उन दर्शकों को खास पसंद आ सकती है जो मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स जैसा कुछ हिंदी में देखने की ख्वाहिश अरसे लिए बैठे हैं। 2014 में अनाउंस हुआ कि आयन मुखर्जी अपना शाहकार बनाने की तैयारी में लग रहे हैं। आयन मुखर्जी एक ऐसा नाम है जो काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स के साथ जुड़ रहा है। मसलन और स्वदेश के असिस्टेंट डायरेक्टर और बेकअप सिड के डायरेक्टर थे। ये दो नाम अपने आप में बहुत मज़बूत हैं और आयान के सीबी की रीढ़ बनते हैं। ऐसे में जब आपको इतने बड़े लेवल की एक फ़िल्म का सपना दिखाया जाए तो हर बीतते दिन के साथ इंतज़ार की तीव्रता बढ़ती जाती है। ये इंतज़ार एक बुखार सा बढ़ता है, जो शरीर को लगातार तपाता ही रहता है। लेकिन फिर आप उसे बड़े से अंधेरे से भरे हाल में गद्दीदार कुर्सी पर बैठते हैं और तीन घंटे बाद अपने नए पाए उस ताप से बस कुछ भस्म कर देना चाहते हैं। bhramastra भी ऐसी ही गत की है। कहानी क्या है? एक लड़का है शिव, उसे पता नहीं है कि वो हीरो है, लेकिन वो है दशहरा और दीपावली के बीच हुई कुछ घटनाओं के चलते उसे खुद पर शक होता है। उसे लगता है कि उसके साथ कुछ लोचा है। आगे आगे कहानी क्लियर होती है और मालूम चलता है कि भाई के पास कुछ शक्तियाँ हैं जो उसे योद्धा बना सकती हैं। युद्ध किसके खिलाफ होगा? युद्ध होगा एक बलशाली नेगेटिव कैरेक्टर के खिलाफ, जिसके नौकर दुनिया में घूम घूम bhramastra को हासिल करने की जुगत भिड़ा रहे हैं। bhramastra तीन हिस्सों में बटा हुआ है और उन नौकरों को उसे एक जगह लाकर जोड़ना है। इसी हिस्सों में बटे bhramastra को हासिल करने और उसकी रक्षा करने की कहानी है bhramastra की यह पहली किस्त। bhramastra के पहले चैप्टर में शिव मुख्य कैरेक्टर है। शिव का रोल रणवीर ने किया है। उनके साथ आलिया भट्ट हैं जो ईशा का रोल कर रही हैं। गुरु रघु के रूप में अमिताभ बच्चन हैं। शाहरुख खान और नागार्जुन के छोटे छोटे रोल हैं लेकिन अहम रोल हैं। शाहरुख खान का नाम और काम का स्वदेश से बड़ा कनेक्शन भी है। इसके अलावा मौनी राय और सौरभ गुर्जर पूरी फ़िल्म में दिखते हैं। दोनों एंटी हीरो कैरेक्टर हैं और आप पूरी फ़िल्म में किसी भी समय पर इनका पक्ष नहीं लेते देखेंगे। इसके अलावा तीन जगहों पर डिम्पल कपाड़िया भी दिखाई गई हैं। मामला ठीक नहीं है। पहले दस मिनट में समा बंधा, उसके बाद फ़िल्म की कहानी वो टेढ़ी डंडी वाला रॉकेट बन गई, जो जिसके छप्पर में जा घुसे। भगवान भी ना बता पाए पहले दस मिनट में क्या हुआ। ये इसलिए नहीं बताया जा रहा क्योंकि स्पॉइलर की श्रेणी में आ आ जाएगा। सोचिए कि आप एक थाली लेकर बैठे हैं, जिसमें बढ़िया मुलायम पकौड़ी वाली कड़ी और चावल रखा है और उस पर तबीयत से देसी घी छोड़ा गया है। आप दनादन उसे समेटने में लगे हैं, लेकिन हर दो या तीन कौर के बाद कोई बार बार आकर आपके सामने से थाली हटा रहा है और कोल्ड काफ़ी रखे दे रहा है।
आपको आगे कड़ी चावल खाने के लिए कोल्ड कॉफ़ी पीना ज़रूरी है। bhramastra की असल सुपर हीरो वाली कहानी वही कड़ी चावल है, जिसकी थाली बार बार खींची जा रही है और आपको मजबूरन शिवा ईश की लव स्टोरी रूपी कोल्ड कॉफ़ी सिकुड़नी पड़ रही है। फिल्म की शुरुआत थ्रिलिंग है और आप एक अच्छी फास्ट पेस वाली सुपर हीरो कहानी की अपेक्षा करने लग जाते हैं, लेकिन फिर प्रेम कथा शुरू होती है और डांस होने लगता है। ऐसा डांस जिसमें भूटान की जनसंख्या जितनी जनता हीरो के पीछे नाचती दिखती है। हीरो को हीरो के रूप में स्थापित करने के क्रम में इतनी ज़्यादा मेहनत कर दी गई है कि दशहरा के पंडाल की साज सज्जा, भीड़, म्यूजिक और एम्बियंस देखकर कोल्ड प्ले, एड शीरन वगैरह शर्मिंदा हो जाएं। और ये समस्या पूरी फिल्म में रही है। कहानी ऐसे हाईवे पर चलते दिखती है जिस पर 10 किलोमीटर बाद टोल नाका आ जाता है और आपके पास दाम चुकाने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं होता। ये दाम आप भयानक क्रिज, डायलॉग्स, अटपटी बातें, गैर जरूरी सिचुएशन और गाने झेलकर चुकाते हैं। कहना गलत ना होगा कि फिल्म में असल काम की चीज़ महज 30 से 35 प्रतिशत है, बाकी सब आप भूल जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिल्म अंत में समझाती है कि प्रेम से बड़ी ताकत इस दुनिया में और कोई है ही नहीं, लेकिन वहाँ तक पहुँचने के क्रम में जिस टॉर्चर से गुजरना पड़ता है वो अमानवीय है। शिवा और ईश की प्रेम कथा सहज नहीं है, बल्कि हम पर थोपी गई है और इसके लिए आयन मुखर्जी के सबसे ज़्यादा नंबर काटे जाने चाहिए। फिल्म के संवाद हुसैन दलाल ने लिखे हैं। बेहद दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि डायलॉग ओझल हैं। फिर वो चाहे शिवा का लाइट एक ऐसी रोशनी है जो कहना हो या ईशा का अलग अलग मौके पर कौन हो तुम पूछना हो, आप पाएंगे कि बगैर कोई एक्स्ट्रा कोशिश किए कई मौक़ों पर आपका हाथ खुद ब खुद माथा पीट लेता है। अव्वल तो रणबीर और आलिया को जिस तरह से मिलते हुए उनकी दोस्ती बढ़ते हुए दिखाया गया है, अपचनीय है। दूसरा, उस सिचुएशन के साथ तुम अमीर हो, मैं गरीब और भरोसा करना आता है और मेरे बिना तुम ठीक से रह लोगे, टाइप डायलॉग कतई नहीं जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे कोई खिलाड़ी खड़ाऊँ पहनकर फुटबॉल खेलने उतर गया हो और कई जगहों पर विलन और हीरो के बीच की बातचीत बेहद बचकानी लगने लगती है। जैसा कि बताया गया है कि फिल्म के गाने कहानी पर ब्रेक लगाते हैं। कुछ फिल्मकार हैं जो उस बीमारी से निकल रहे हैं जहां हीरो हीरोइन को गाने में अनिवार्य रूप से नाचना होता ही है। उन्होंने गाने रखे हैं, लेकिन कहानी उन्हें सीढ़ी बनाकर आगे बढ़ाती है। लेकिन धर्मा और यशराज बैनर जैसे अभी भी पुरातन पद्धति को छाती से चिपकाए हुए हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि जब आयरन मैन की गोद में लेटा स्पाइडर मैन मर रहा हो तो पीछे उदित नारायण की आवाज़ में मुसाफिर जाने वाले नहीं फिर आने वाले बजने लगे? नहीं ना। लेकिन bhramastra में जब दुनिया नष्ट हो रही थी, अरिजीत सिंह की आवाज़ में केसरिया का एक वर्जन चल रहा होता है। लेकिन हाँ, गाने में इतर बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा है, जिसके पीछे अंग्रेजी कंपोजर साइमन फ्रैंकलैंड का हाथ है। जहाँ जहाँ मौका बन पाया, रोमांच पैदा करने में बैकग्राउंड म्यूजिक ने अच्छा काम किया है।
इन सब के सिवा विजुअल इफेक्ट का काम अच्छा है। हिंदी फिल्मों में इक्का दुक्का फिल्मों को छोड़ दे तो जिनमें ग्राफिक्स की गुंजाइश ना के बराबर रही, अब तक का सबसे अच्छा ग्राफिक्स देखने को मिलता है। इसके विजुअल इफेक्ट पर डी एन ई जी नाम की कंपनी ने काम किया है, जिसने फिल्म ड्यून को ऑस्कर भी दिलाया था। bhramastra अस्त्र वस्त्र की पहली किस्त है, लेकिन इसने निराश किया। फिल्म में कुछ भी ऐसा नहीं है जो जनता ने पहले देखा ना हो। ऐसे कैरेक्टर्स, ऐसी कहानियाँ, ऐसी परिस्थितियाँ, ऐसे एक्शन सीक्वेंस आदि ओटीटी पर खपने वाली जनता सालों से देखते आ रही है। bhramastra में जो देखने को मिलता है वो आप पहले ही हैरी पॉटर, मार्वल और डीसी सीरीज में देख चुके हैं। इस पर बात करने पर जाएं तो लंबी लिस्ट बन सकती है। नए के नाम पर बस हिंदी पौराणिक नाम आ गए हैं, यानी नए पैकेज में वही पुरानी चीज़ पैक कर दी गई है। ट्रीट वाला हिस्सा बेहद कमज़ोर है। ट्रीटमेंट वाला हिस्सा बेहद कमज़ोर है, लेकिन शोरूम को जगमग बनाए रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की मोस्ट वांटेड फिल्म bhramastra बड़े पर्दे पर रिलीज हो चुकी है। इस मल्टी स्टारर मूवी का दर्शकों को बेसब्री से इंतजार था। माना जा रहा है कि साल 2022 में बॉलीवुड में जिस तरह से एक के बाद एक फिल्में पिट रही हैं, bhramastra इस सूखे को ख़त्म कर सकता है। इस मूवी को बनाने में जहां 10 साल के करीब वक्त लगा है, वहीं इस पर 410 करोड़ रुपए खर्चा हुए हैं। फिल्म का क्रेज ऐसा है कि पहले ही दिन करीब 3.5 लाख टिकटों की एडवांस बुकिंग हो गई है। यह ट्रेंड अभी बना हुआ है। फिलहाल वही अब bhramastra को लेकर रिव्यू भी सामने आने लगे हैं। फिल्म समीक्षकों की इस पर मिली-जुली प्रतिक्रिया है। बॉलीवुड से जुड़ी वेबसाइट पिंक विला ने इस मूवी को 5 में से 4 स्टार दिए हैं। रिव्यू में कहा गया कि bhramastra महत्वाकांक्षा का एक क्लासिकल उदाहरण है। अयान मुखर्जी निर्देशित यह फिल्म आकांक्षा और कल्पना को इस संयोजन को बड़े पर्दे पर जीवंत करती है। कुल मिलाकर फिल्म देखना एक सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है। ज़्यादातर समय दर्शक फिल्म के एक एलिमेंट को दूसरे पर पसंद करते हैं। बॉलीवुड बेस्ड ही अन्य वेबसाइट कोई मोई ने भी इसे 5 में से 4 स्टार दिए हैं। रिव्यू में कहा गया कि अयान मुखर्जी ने कहानी की तुलना में पटकथा पर अधिक ध्यान केंद्रित किया है, क्योंकि हर फ्रेम पर एक पेंटिंग है। फिल्म निर्माताओं ने हर सीन में भव्यता को बनाए रखना सुनिश्चित किया है। फिल्म में बहुत कुछ है जिसका अंदाज़ा दर्शक लगा सकते हैं, फिर भी इसे देखने में मजा आएगा। इसकी वजह यह है कि आप यह नहीं जान सकते कि इसे आपके सामने किस तरह से पेश किया जाने वाला है। इस फिल्म की कहानी है शिवा यानी रणबीर कपूर नाम के लड़के की, जिसके सपने में कुछ बेहद अजीब चीज़ें दिखती हैं। सोशल मीडिया पर अलग-अलग चल रहे रिव्यू और अलग-अलग समीक्षकों के रिव्यू हालांकि कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। इनमें से फिल्म को 1 स्टार से 2.5 स्टार दिए गए हैं। मीडिया रिव्यू देखें तो फिल्म अपनी लागत निकाल सकती है। वैसे कुछ रिव्यू इस फिल्म को बकवास भी बता रहे हैं। फिल्म के लिए पहले दिन की एडवांस बुकिंग को लेकर तगड़ी रिपोर्ट आ रही है। बॉलीवुड से जुड़ी कुछ वेबसाइट के अनुसार पहले दिन के लिए अब तक 3.5 लाख के करीब टिकट बिक चुके हैं। पहले दिन यह बॉक्स ऑफिस पर 25 से 28 करोड़ की कमाई कर सकती है।
एडवांस बुकिंग का ट्रेंड मज़बूत है। वैसे भी करीब 400 करोड़ के बजट में बनी इस फ़िल्म को लेकर ट्रेंड पंडितों में हलचल मची हुई है। इस साल अब तक बॉलीवुड में बनी करीब 25 फ़िल्में पर्दे पर रिलीज़ हुई हैं। इनमें से 21 तो फ्लॉप की कैटेगरी में हैं। लाल सिंह चड्ढा, पृथ्वीराज, रक्षाबंधन और शमशेरा जैसी हाइप वाली फ़िल्में भी इस साल बुरी तरह से फ्लॉप हुई। यहाँ तक कि संजय लीला भंसाली की फ़िल्म गंगूबाई भी एवरेज फ़िल्मों में ही शामिल हो पाई। हिट फ़िल्मों में कश्मीर फाइल्स और भूल भुलैया जैसी फ़िल्में रही हैं। वहीं दक्षिण भारत की हिंदी में डब की गई फ़िल्में सभी हिट हुई हैं। तमाम बाधाओं से गुजरते हुए आन मुखर्जी द्वारा लिखित और निर्देशित film Brahmastra part one Shiva सिनेमाघरों में रिलीज़ हो गई है। करीब दस साल से इस फ़िल्म पर काम कर रहे आयान ने इसे तीन हिस्सों में बनाने की बात कही है। इसका पहला पार्ट नाम के अनुरूप शिवा की कहानी है। आयान ने अपने इंटरव्यू में कहा था कि यह फ़िल्म भारतीय पौराणिक कहानियों से प्रेरित है, जिसे आधुनिक दुनिया में आधुनिक किरदारों के साथ सेट किया गया है। यह प्राचीन शास्त्रों में वर्णित अस्त्रों की काल्पनिक कहानी पर आधारित है। कहानी यूँ है कि हिमालय में घोर तपस्या करने वाले ऋषि मुनियों को वरदान स्वरूप।